सो गाइस, Share Market का नाम जो है वो आपने ज़रूर सुना होगा और आपने सोचा भी होगा, काश यार मैं भी जाता हूँ, अकाउंट बनाता हूँ, Share Market में पैसे लगाता हूँ और बहुत सारे पैसे कमाता हूँ। लेकिन रुको रुको, आप नहीं जा पाए होंगे क्योंकि आपके पास नॉलेज नहीं था। तो ये वीडियो आप ही के लिए है। इस वीडियो में आपको सब कुछ मिलेगा। Share Market है क्या, एक्सचेंज क्या होता है, कहाँ पे हम पैसे लगाते हैं, पैसे कहाँ से वापस आते हैं, कहाँ पे हमको अकाउंट क्रिएट करना है, DEMAT Account क्या होता है, कौन से शेयर सही रहेंगे, शेयर से जो मैं पैसे कमाऊंगा उस पर इनकम टैक्स कितना लगेगा। तो बहुत कुछ इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा। वीडियो लंबा हो गया है, मेहनत बहुत सारी लगी है, लेकिन अगर आपने ये पूरा वीडियो देख लिया तो मेरी मेहनत सफल हो जाएगी। So hi guys, this is Siddhant and you are watching SidTalk. और गाइस, अब तो आप मेरे वीडियोस देख के पेटीएम कैश कमा सकते हैं। ज्यादा इंफॉर्मेशन के लिए ये वीडियो जरूर देखें। सो गाइस, हम ये वीडियो स्टार्ट करें इसके पहले तीन पॉइंट्स हैं आपके लिए जो आपको फॉलो करना है ये पूरा वीडियो देखते समय। पहला पॉइंट तो ये है कि कभी भी आपको ऐसा लगे मुझे समझ नहीं आ रहा तो आपको वीडियो स्किप नहीं करना है, देखते जाना है, देखते जाना है, देखते जाना है, क्योंकि पीछे की चीजें हो सकता है आगे जाके आपको पीछे की चीजें समझ आए, तो आपको वीडियो स्किप नहीं करना है, पूरा वीडियो आपको लगातार देखना है। अगर आपको चीजें समझ आ रही हैं, आपको पता है चीजें, तब भी वीडियो चलने रहने दो। तो पहला पॉइंट है कि वीडियो बिल्कुल भी स्किप ना करें, चाहे समझ आए या ना आए, वीडियो हमको पूरा देखना है। दूसरा पॉइंट ये है कि जल्दीबाजी में आधा वीडियो देख के भागने ना लगे कि हाँ यार ये तो बहुत पैसा मिल जाएगा, भागो भागो, अकाउंट क्रिएट कर लेते हैं, पैसे कमाते हैं। तो भैया ये समझ लो, Share Market जो है आप नहीं थे तब से चल रहा है, आप नहीं रहेंगे तब भी चलेगा। तो ये वीडियो देखने के बाद डिसाइड करेंगे तो बेहतर रहेगा कि आपको अकाउंट बनाना है कि नहीं बनाना है, क्योंकि बहुत सारी चीजें आप आधी देख के जाएंगे तो आधा नॉलेज जो है वो बहुत खतरनाक होता है। तो पूरा नॉलेज ले लो फिर चले जाना, जल्दी क्या है। आधा वीडियो देख के अपने अंदर जो पावर आ रही है कमाने की, वो कमाने की पावर थोड़ी देर के लिए रुक जाना, रोक देना और पूरा वीडियो देख लेना, उसके बाद जाना आगे। और जो तीसरा पॉइंट है वो ये है, तो चलो तीसरा पॉइंट आपको मैं वीडियो के किसी एक बीच में सेक्शन में बताऊंगा ताकि पता तो चले आप पहला पॉइंट भी फॉलो कर रहे हैं कि नहीं, वीडियो को बिना स्किप करे देखने वाला। सो गाइस, अब समझते हैं Share Market है क्या। अब देखो एक एग्जांपल समझते हैं। मैं मार्केट में जाता हूं, फल फ्रूट लेके आता हूं, तो मैं पैसा दूंगा, वो मुझे कुछ सामान देगा। इसी तरह मैं सब्जी खरीद रहा हूं तो मैं पैसा दूंगा, मुझे सब्जी मिलेंगी। लेकिन जो ये मैं चीज खरीद रहा हूं ये मेरे खुद के लिए खरीद रहा हूं, ये एसेंशियल सर्विसेज है, मुझे जीने के लिए चाहिए। लेकिन Stock Market में क्या होता है, आप पैसा दोगे तो आपको कंपनीज के शेयर मिलेंगे। शेयर इन द सेंस, कोई कंपनी है, उस कंपनी के अंदर आपको हिस्सेदारी मिलेगी, पार्टनरशिप मिलेगी। तो वो कंपनी वाला बोलता है मेरा एक शेयर इतने रुपए का है, तो वो शेयर का पैसा उसको दोगे तो वो उसकी कंपनी में आपको एक पार्टनरशिप देगा। लेकिन अभी जो पार्टनरशिप आपको मिल रही है ये एक तरह से बोल सकते हो वर्चुअल पार्टनरशिप है। ये नहीं कि कल को कंपनी के नीचे जाके चिल्लाने लग गए भैया मैं तो उसका पार्टनर हूं, मेरे को अंदर जाने दो।
तो शेयर्स जो हैं वो लाखों करोड़ों में रहते हैं, उसमें से कुछ पार्ट आप खरीदते हो, 100 share, 1000 share, एक share, तो ये अलग अलग प्राइसेस सेट हैं अलग अलग कंपनी के, तो वो पैसा उनको दोगे, वो कंपनी वाले आपको share दे देंगे। अब जो share आपने खरीदा, ये खरीदा क्यों है? क्योंकि आपका मेन मोटिव था कि मुझे पैसे इन्वेस्ट करने ताकि आगे जाके मैं उसको ज़्यादा कर सकूं और उसको यूज़ कर सकूं। तो यहाँ पे पूरा कॉन्सेप्ट Share Market का है पैसे कमाने का, जितना पैसा लगाऊंगा उससे ज़्यादा मुझे पैसा कमाना है। तो ये बात भी सही है कि Share Market में बहुत तेजी से पैसा कमा सकते हो, यानी कि एक दिन में आप 20 से 30% तक भी रिटर्न ले सकते हो। तो हो सकता है 20 से 30 हजार रुपए भी आप एक दिन में कमा लो, लेकिन भैया यहाँ पे पैसे गवाते भी बहुत जल्दी हैं, हो सकता है 1 लाख पूरे ही आप साफ कर दो, पूरा आपका लॉस हो जाए। तो बहुत सारी चीजों पे ये डिपेंड करता है। सो गाइस बेसिक वीडियो मैंने एक बनाया हुआ है Stock Market पे, आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, ये वीडियो पहले देख लीजिए, उसके बाद यहाँ पे आइए। अगर आपको Stock Market की ए बी सी डी भी नहीं पता तो वहां पे बहुत सारी बेसिक्स क्लियर हो जाएंगी, तो आपको फंडे स्टार्ट होंगे अब आगे जो जाके वीडियो में आने वाले हैं। तो भैया अब यहाँ पे एक चीज समझते हैं कि जो मैं पैसा देता हूं वो जाता कहां तक है और जो मैंने पैसे दिए, जो मुझे शेयर्स मिलेंगे वो आएंगे कहां से। तो पहले तो अपन बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेते हैं। सो गाइस यहाँ पे तो अलग अलग सिचुएशन है। पहली सिचुएशन में कोई कंपनी आईपीओ लेके आई, वो वाली पूरी कंडीशन है। दूसरे में एक बार आईपीओ आ गया उसके बाद जो share हम खरीद रहे हैं उसमें क्या होता है। यहाँ पे आईपीओ का मतलब होता है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, यानी कि मेरी कंपनी पहली बार अगर Stock Market में आती है, लोगों के पास पब्लिकली बोल रहे हैं कि भाई मेरी कंपनी के share खरीदो और मुझे पैसे दो, उसको बोलते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। अब मान लो रिलायंस मेरी कंपनी है, मुझे कुछ पैसे चाहिए, अब मैं चाह रहा हूं कि मैं डायरेक्ट लोगों के पास जाऊं और लोगों को बोलूं कि मेरी कंपनी के share खरीद लो और मुझे पैसे दे दो। तो मान लो मेरी कंपनी में मैंने 1000 share निकाले और मैंने बोल दिया 1000 share की कॉस्ट जो है वो 1000 रुपये एक share की है। तो ऐसे अगर मैं 1000 share लोगों में बेच दूंगा तो मेरे पास 10 लाख रुपए इकट्ठा हो जाएंगे। तो रिलायंस सबसे पहले जाएगा SEBI के पास, अपनी सारी डिटेल सबमिट करेगा, SEBI अप्रूवल देगा। तो SEBI का फुल फॉर्म है security and exchange board of India. तो ये सबकी निगरानी करता है, कंपनी की, एक्सचेंज की, लोगों की, सब कुछ यहाँ पे सबको सही से चल रहा है कि नहीं। तो पहले तो जो कंपनी है वो SEBI के पास जाके अपना अप्रूवल लेगी। अब मुझे share बेचना है, मैंने भैया डिसाइड कर लिया 1000 share मुझे लोगों में बेचना है, तो क्या मैं ग्राउंड में स्टॉल लगा के चिल्लाऊंगा share ले लो share ले लो? नहीं। तो यहाँ पे क्या एक पूरा रेगुलेशन है। तो यहाँ पे एक्सचेंज का कॉन्सेप्ट आता है। एक्सचेंज मतलब एक्सचेंज को मैं पहले share दूंगा, अब ये एक्सचेंज की जिम्मेदारी है कि भैया जिसको बेचना है उसको बेचे, उससे सारा पैसा ले और फिर मुझे कंपनी तक ला के दे। तो यहाँ पे एक्सचेंज है हमारे इंडिया में दो, NSE और BSE। NSE मतलब होता है National Stock Exchange, BSE मतलब होता है Bombay Stock Exchange. तो एक तरह से बोल सकते हो दो दुकानें हैं बड़ी बड़ी जो इंडिया में सिर्फ दो ही हैं। तो वो कंपनी पहले दोनों के पास जाएगी, दोनों के पास अपना डेटा शेयर करेगी और बोलेगी कि भैया मुझे 1000 share बेचना है, एक हज़ार के भाव से। पहली बार मैं आया हूं तो मैं खुद डिसाइड कर सकता हूं सारे डॉक्यूमेंटेशन के बाद कि मुझे कितने में एक शेयर बेचना है। तो भैया अब मैं एक्सचेंज के पास जाऊंगा। अब एक्सचेंज क्या करेगा, एक्सचेंज के नीचे होते हैं DP, जिसे बोला जाता है Depository Participant. अब एक्सचेंज भी डायरेक्टली ग्राउंड में स्टॉल लगा के नहीं बैठेगा, दुकान में सबको नहीं आने देगा। तो एक्सचेंज क्या करेगा, अपने नीचे कंपनियों को अप्रूवल देगा कि भैया मेरे अंडर रजिस्टर्ड हो जाओ, अपनी कंपनी रजिस्ट्रेशन कर लो। फिर वो कंपनी लोगों के पास जाएगी बोलने कि आप हमारी वेबसाइट यूज़ करो, हमारी मोबाइल ऐप यूज़ करो, हमारा प्लेटफॉर्म यूज़ करो और वो शेयर हमारे प्लेटफॉर्म से आप खरीद लो। तो जो एक्सचेंज है, NSE है, BSE है, ये डायरेक्टली लोगों के पास नहीं जाते। इनके पास अगर आपको खरीदना है, बेचना है कोई भी स्टॉक, तो किसी ना किसी कंपनी के थ्रू ही आपको लेना पड़ेगा और वो कंपनी अपना पूरा रजिस्ट्रेशन करा के रखती है। तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट आ जाता है कंपनियों में DEMAT Account और वो ट्रेडिंग अकाउंट खोलने वाला। तो ट्रेडिंग अकाउंट मतलब हो गया कि अब आप Angel Broking में चले जाओ, ये एक कंपनी है, Zerodha में चले जाओ, ये भी एक कंपनी है जो कि रजिस्टर्ड है NSE और BSE में। ऐसी पंद्रह हज़ार से ज़्यादा कंपनी रजिस्टर्ड है। पता नहीं आपने कितनों के नाम सुने होंगे, नहीं सुने होंगे, लेकिन सबको अप्रूवल मिला हुआ है। तो अब ये कंपनी क्या करेगी, ये अपने लेवल पे बोलेगी मेरी ये वेबसाइट है, मेरी ये मोबाइल ऐप है, आपको खरीदना है तो मैं आपको पूरा पैनल बना के दे रहा हूं, आप क्लिक करो, पैसे डालो, खरीदो, आपको बेचना है तो मेरे पैनल से बेचो। तो ये कंपनियां लोगों के पास जाएगी और लोगों का रजिस्ट्रेशन अपनी कंपनी में करेगी और वो कंपनी के अंदर उनका सॉफ्टवेयर यूज करके वो पूरा सॉफ्टवेयर कनेक्टेड रहेगा NSE से BSE से। अब मान लो किसी यूजर ने एक अकाउंट खोल लिया Angel Broking में, दूसरे यूजर ने खोल लिया Zerodha में, दोनों अलग अलग कंपनी है, लेकिन दोनों कंपनी की एक्सेस कहीं ना कहीं NSE के पास है, BSE के पास है, क्योंकि शेयर जो है वो इनके पास ही है। तो ये कंपनी भी इसके अंदर कनेक्ट कर देगी। तो यहाँ पे लीज लाइन कनेक्शन देते हैं NSE BSE वाले, एक तरह से अंदर एक सिक्योर कनेक्शन दे देते हैं इन कंपनियों को जो उसमें रजिस्ट्रेशन करती है। फिर वो कंपनी उस पूरे कनेक्शन को यूज करके सामने यूजर तक वो कनेक्शन दे देती है। अब भैया मैं एक यूजर हूं, मैंने बोला हाँ चलो रिलायंस आईपीओ लेके आया, एक हज़ार का शेयर खरीदेंगे। तो मैंने बोला चलो Angel Broking में अपन खरीद लेते हैं, क्योंकि जो पैसा है वो सब Angel Broking में जाएगा। फिर Angel Broking वो पूरा पैसा इकट्ठा करके एक बार में NSE को दे देगा, फिर NSE जो है वो पैसा रिलायंस तक पहुंचा देगा और वहां से वो शेयर लेके हमारे पास तक शेयर आ जाएंगे। अब मान लो Angel Broking में एक यूजर है, इसने एक हज़ार का एक शेयर खरीदा, तो एक हज़ार रुपए इसने दिए Angel Broking को, Angel Broking ने वो पैसे दिए NSE को, NSE ने वो पैसे दिए रिलायंस को। तो रिलायंस के पास पैसे आ गए, तो रिलायंस ने एक शेयर इशू कर दिया, वो इशू करके गया NSE के पास, NSE ने भेजा भैया Angel Broking वाले के पास। अब Angel Broking लोगों तक कैसे पहुंचाएगा, अब ये तो बोल नहीं सकता कि मेरे अंडर अकाउंट है तो मैंने आपको एक शेयर दे दिया। तो यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट आता है DEMAT Account का। अब देखो हम रेंट एग्रीमेंट बनवाते हैं, अगर कोई हम रेंटिंग कर रहे हैं, हम कुछ जमीन खरीदते हैं, तो हमारे पास एक तरह से एग्रीमेंट आता है कि कल को कोई बोले तुम्हारी है कि नहीं है, तो मैं एक लीगल प्रूफ दिखा सकूं, कोर्ट में केस कर सकूं कि भैया ये मेरे पास थी।
तो इसी तरीके से जो share है, पहले ये फिजिकल फॉर्म में आता था, प्रिंटेड होके कोरियर करके आपके घर आता था बाकायदा कि भैया एक share आपका रिलायंस का है। लेकिन आजकल सब कुछ ऑटोमेटिक हो गया है, ऑनलाइन हो गया है। तो यहाँ पे जैसे आपका बैंक अकाउंट खुलता है, ऐसे एक DMAT Account खुलता है। और ये DMAT Account जो है ये ना Angel Broking खोल रहा है, ना Zerodha खोल रहा है, ना ये एक्सचेंज खोल रहा है। तो यहाँ पे गवर्नमेंट के अंडर में SEBI का रेगुलेशन है इसके अंदर, ये DMAT Account भी SEBI के अंदर ही सारी चीज़ों में आता है। तो यहाँ पे CSDL करके सेंट्रल डिपॉजिटरी है, उसके अंदर ही अकाउंट खुलता है। तो ये गवर्नमेंट के अंडर है। कल को अगर Angel Broking Zerodha बंद भी हो गई तब भी आपका जो DMAT Account खुला हुआ है उसके अंदर वो share पड़ा रहेगा। तो जब भी आप अकाउंट खोलेंगे Angel Broking में, Zerodha में, तो ये लोग क्या करते हैं, इनका तो अकाउंट खोलते ही हैं, उसके साथ आपका DMAT Account भी खोल देते हैं। तो DMAT Account खोलने की पावर भी जो है वो इन्हीं के हाथ में है, कंपनी के हाथ में। आप डायरेक्टली जाके DMAT Account खुलवा तो सकते हो, लेकिन कहीं ना कहीं उसको लिंक करना पड़ेगा, क्योंकि DMAT Account ना तो कोई ये वॉलेट होता है कि इसमें पैसे डाल के खरीद लूंगा बेच लूंगा, ये सिर्फ बोल सकते हो डेटाबेस है, इसके अंदर जो भी स्टॉक खरीदोगे वो आके यहाँ पे रिकॉर्डेड में रहेगा कि भैया आपने एक स्टॉक रिलायंस का खरीदा तो आपको टेबल में दिखा देगा आपके DMAT Account में एक स्टॉक है। अब इसको बेचना है तो आपको वापस से DP के पास जाना पड़ेगा, क्योंकि बेचना उसको एक्सचेंज में है, लेकिन एक्सचेंज डायरेक्ट कोई एक्सेस नहीं देता किसी यूजर को। तो यूजर को अगर कोई स्टॉक बेचना है, खरीदना है, तो उसको DP के पास जाना है। तो कोई ना कोई एक कंपनी में आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो जब भी इन कंपनी में आप अकाउंट खोलेंगे तो ये आपको दो अकाउंट खोल के देंगे, एक DMAT Account खोल के देंगे, एक ट्रेडिंग अकाउंट खोल के देंगे। तो ट्रेडिंग मतलब इनका प्लेटफॉर्म यूज करने का अकाउंट, डीमैट मतलब जब मैं share खरीदूंगा वो जाके यहां पे स्टोर हो जाएंगे। तो अब सिंपल सादा एग्जांपल वापस से समझो, एक share मैंने रिलायंस से खरीदा, हजार रुपए मैंने Angel Broking को दिए, Angel Broking ने NSE को दिए, NSE ने रिलायंस को दिए, तो रिलायंस ने वहां से एक share इशू करा। तो ये share रिलायंस के भी कहीं ना कहीं किसी जगह स्टोर्ड होंगे DMAT Account में, तो वो share रिलायंस के DMAT Account से निकल के कहीं ना कहीं एक्सचेंज के पास आएंगे, एक्सचेंज के पास आने के बाद वो Angel Broking के पास आएंगे। तो अब ये Angel Broking वो जो share आपने खरीदा रिलायंस का वो आपके DMAT Account में डाल देगा। तो आपको यहाँ पे दो मेल आएंगे, एक मेल आएगा Angel Broking की तरफ से कि भैया आपने हमारा प्लेटफॉर्म यूज़ करा, धन्यवाद, हमने इतना ब्रोकरेज काटा, हमने ये काटा वो काटा, और आपने एक share खरीदा, वो एक share ये खरीदा, वो आपके DMAT Account में जाके स्टोर हो गया। अब DMAT Account एक अलग एजेंसी है जो कि गवर्नमेंट के अंदर आती है। तो कल को ये चीज़ें बंद भी हो गई ट्रेडिंग अकाउंट वाली, तब भी आपके सारे share जो हैं वो कहीं ना कहीं स्टोर्ड रहेंगे। आगे वीडियो में मैंने आपको सब कुछ बताया, इनके अकाउंट कैसे दिखेंगे, लॉगिन कैसे करेंगे, और DMAT Account में हम अलग से लॉगिन कैसे कर सकते हैं देखने के लिए कि हमारे जो स्टॉक्स हैं वो स्टोर्ड हैं। तो आराम से चलने दीजिए, अभी थ्योरी समझिए, practical भी आगे आपको मिलेगा। तो घुमा फिरा के बोले तो भैया रिलायंस को चाहिए थे पैसे, तो इनने बोला कि चलो अपन लिस्ट हो जाते हैं, अपन share बेचेंगे, तो रिलायंस आई बोलने कि 1000 share में 1000 रुपए के हिसाब से बेचूंगा तो 10 लाख रुपए में इकट्ठे कर लूंगा। ये मैं एग्जांपल बता रहा हूं कि 1000 share ही हैं, इनके 10-15 करोड़ से ज्यादा share होंगे और एक share का भाव भी उनका 1000 के ऊपर है। तो ये एक तरह से एग्जाम्पल है कि 10 लाख रुपए मुझे चाहिए थे तो मैं आया, SEBI का रेगुलेटरी है, यहाँ पे SEBI सबकी निगरानी कर रहा है, एक्सचेंज की, DEMAT Account की, इन कंपनियों की और आपकी भी। आप मतलब सब घूम फिर के सब कुछ एक तरह से सब कुछ सही तरीके से चल रहा है, कोई कुछ भी गलत करता है सीधे फाइन लगाता है SEBI, और SEBI जो है वो गवर्नमेंट के अंडर आता है। तो ये पूरा यहाँ पे जो है वो देख रेख कर रहा है SEBI की कुछ भी गलती ना कर दे कोई कंपनी, एक्सचेंज, ऊपर वाली कंपनी, नीचे वाले यूजर। तो यहाँ पे मैंने भैया रिलायंस ने बोला 1000 share दूंगा, मैंने दिए, इनने अपने Angel Broking इसके अंदर यूजर्स हैं उनके थ्रू वो सारे share रिलायंस ने बेच के लोगों को बेच दिए। अब लोगों के पास आ गए share, रिलायंस ने अपने 10 लाख रुपए इकट्ठे कर लिए। अब उसको रिलायंस को कभी भी वो पैसे वापस ही नहीं करना है। अब भैया वापस कैसे नहीं करना है, मैं तो share बेचूंगा। तो भैया जब आप share बेचोगे तो वो रिलायंस के पास नहीं जाने वाला। यहाँ पे यही तो अच्छी चीज़ है, आप चाहो तो आपकी खुद की कंपनी का आईपीओ ला सकते हो, कंपनी बड़ी करो, अच्छा खासा करो और खुद का आईपीओ लॉन्च कर दो, तो लोग आपकी कंपनी में पैसा देंगे, पैसा लगाएंगे। आप लिस्ट करा दो आपकी कंपनी अपने एक्सचेंजेस में SEBI से अप्रूवल लेके, उसके बाद लोग आपकी कंपनी में पैसा लगाएंगे, तो पहली बार आईपीओ के बाद आपकी ही कंपनी में वो पैसा आ जाएगा, आप इकट्ठा कर लो। और इस पूरे सिनेरियो में कभी भी मुझे पैसा वापस करना ही नहीं है। अब ये करना क्यों नहीं है भाई, तो ये समझते हैं सेकंड सिनेरियो में। सो भैया यहाँ पे सेकंड सिनेरियो ऐसा है कि आईपीओ का मतलब होता है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, यानी कि पहली बार मैं आ रहा हूं भैया मार्केट में share बेचने, तो पहली बार में मैंने बेच दिए, सब लोगों ने एक एक बार के खरीद लिए, कंपनी के पास पैसे आ गए, कंपनी अपनी बाहर हो गई। अब इस पूरे सिनेरियो में कंपनी बाहर रहेगी, कंपनी ने पैसे इकट्ठे कर लिए, अब उस पैसे का कंपनी को क्या करना है वो कंपनी अपना समझते रहेगी। अब कंपनी अपनी बाहर हो गई, तो अब मान लो 1000 share में से फर्स्ट यूजर को एक share मिल गया, दूसरे यूजर को एक और share मिल गया। तो अब मान लो ये share आपके DEMAT Account में है लोगों के, अब इसको share बेचना है, तो अब ये वापस बेचेगा, तो बेचेगा कैसे, ये वापस से Angel Broking की ऐप पे जाएगा, वेबसाइट पे जाएगा, अपना एक ऑर्डर लगाएगा, मुझे भैया एक share बेचना है। तो ये चेक करेंगे कि भैया DEMAT Account में इसके पास share है भी कि नहीं, बेचने आ गया। तो ये चेक करेंगे DEMAT Account में, तो ये लिंक्ड रहेंगे सब ऊपर से नीचे तक, तो इनके पास भी एक्सेस है, इनके पास भी एक्सेस है, इनके पास भी एक्सेस है। तो अब यूजर गया सेल करने, तो DEMAT Account में जो भी भाव चल रहा होगा share का, वो share इसके पास होगा। तो Angel Broking वो, वो जो ऑर्डर है वो लगा दी NSE में। अब NSE जो है वो बाकी ब्रोकर से भी कनेक्टेड है और उस हर ब्रोकर के नीचे कोई ना कोई बहुत सारे यूजर्स हैं, तो कोई ना कोई वापस से ऑर्डर लगाएगा खरीदने का। अब जो वो ऑर्डर लगाएगा खरीदने का, अब वो कंपनी नहीं देगी वो share, अब वो आपस में लोग खरीद रहे हैं, लोग बेच रहे हैं, कंपनी पूरे सिनेरियो के बाहर है। कंपनी के पास पैसे आ गए, कंपनी ऐश कर रही है पैसे का। अब जो भी share आप बेच रहे हो वो और कोई सा यूजर उसके नीचे खरीद रहा है, आप उसको दे रहे हो, और वो जो खरीद रहा है वो आप ही से दूसरे यूजर से खरीद रहा है। तो एक बार जब आईपीओ आता है तब आप कंपनी से share खरीदते हो।
एक बार सारे share बिक गए तो अब लोग आपस में ही share खरीदते रहेंगे और प्राइस आपस में ही अप डाउन होता रहेगा, जो भी डिमांड चलेगी, जो भी सप्लाई चलेगी। तो मेरे पास एक share है एक हज़ार रुपये का, आज उसका भाव है बारह सौ रुपये। तो मैंने वापस से एक ऑर्डर लगा दिया इनकी वेबसाइट पे, तो मेरा जो ऑर्डर है वो चला गया एक्सचेंज में। अब ये एक्सचेंज बहुत सारी कंपनियों के नीचे पंद्रह हज़ार कंपनी होती हैं और उस एक एक कंपनी के अंदर नीचे भी पता नहीं लाखों लोग रहते हैं, तो इतने लोग खरीदते रहते हैं, बेचते रहते हैं। तो मैंने ऑर्डर लगाया बारह सौ का, कोई बारह सौ में खरीदार होगा तो मेरे DMAT Account से share निकल के उसके DMAT Account में चले जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे कंपलसरी है। अगर आप इन कंपनियों में अकाउंट खोलोगे तो DMAT Account बाय डिफॉल्ट खुल के ही मिलेगा, क्योंकि अगर ये जो DP हैं इनने कोई अकाउंट नहीं खोला डीमैट, तो जो ट्रेडिंग कर रहे हो तो वो share रखेंगे कहाँ पे। तो ये कंपलसरी है कि आप अगर इनके अकाउंट आपने खोले हैं तो आपका DMAT Account खुलेगा ही खुलेगा। तो अब ये पूरे सिनेरियो में कंपनी से हमको कोई लेना देना नहीं है। अब हमारा सब कुछ काम एक्सचेंज कर रहा है और एक्सचेंज के अंदर हमारे सारे ऑर्डर लग रहे हैं और एक्सचेंज से ही दूसरे लोग उसके ऑर्डर खरीद रहे हैं। तो ये सब कुछ ऑटोमेटिक प्रोसेस है, कोई इसमें मैनुअल नहीं बैठा है कि अप्रूव कर रहा है, हाँ इसने बेचा, हाँ इसने ये किया, सब कुछ ऑटोमेटिक है। सुबह टाइमिंग है इसकी नौ पंद्रह से स्टार्ट होता है एक्सचेंज, साढ़े तीन बजे तक चलता है। तो नौ पंद्रह के बाद आप ऑर्डर लगाते चलो, ऑर्डर लगते चलेंगे। ऑर्डर लगाना कैसे है, लगेंगे कैसे, क्या होगा ऑर्डर लगने के बाद, ये सब आगे अभी practical मिलेगा आपको वीडियो में। अभी theory समझिए, सिंपल ओपन माइंडेड से चीज़ें समझिए, कॉन्सेप्ट समझिए। मैं यूज़र हूँ, मेरे पास एक रिलायंस का share है, मुझे बेचना है, बारह सौ का रेट चल रहा है। मैं एक यूज़र हूँ, मुझे खरीदना है बारह सौ के रेट से, तो मैंने ऑर्डर लगाया, ऑर्डर लगा एक्सचेंज में, यही ऑर्डर Zerodha के थ्रू आ गया होगा एक्सचेंज में और किसी का कि बारह सौ में खरीदना है। तो यहाँ से जो मेरा share है वो उठ के उसके DMAT Account में चले गए और उसने जो बारह सौ दिए वो घूम फिर के मेरे पास आ गए। और वो जो बारह सौ आए वो आपके Angel Broking के वॉलेट में आ गए। अब इस वॉलेट से या तो आप चाहो तो दूसरा share खरीद लो, अगर आपको वापस से आपके बैंक अकाउंट में पैसे निकालना है तो यहाँ पे ऑप्शन आता है जो कि हम आगे वीडियो में देखेंगे। आप क्लिक करो, अमाउंट लिखो, क्लिक कर दो, तो वो पैसा आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। इसीलिए बोला जाता है तीन चीज़ों की ज़रूरत है। पहला आपका बैंक अकाउंट जिससे पैसे डालोगे पैसे वापस आएंगे। दूसरा ट्रेडिंग अकाउंट जिसके थ्रू ये एक्सचेंज की एक्सेस मिलेगी आपको, डायरेक्ट एक्सेस नहीं मिलती है, इन कंपनी के थ्रू ही लेनी पड़ेगी। आप वैसे चाहो तो खुद भी DP बन सकते हो, आप भी एक कंपनी खोल सकते हो और उसको आप एक्सचेंज के अंदर लिस्ट करा सकते हो, उसके बारे में भी समझेंगे आगे वीडियो में। तो यहाँ पे एक ट्रेडिंग अकाउंट चाहिए ताकि इसके अंदर आप सारे एक्सचेंज में ऑर्डर लगा पाओ, बाय के, सेल के। और उसके साथ एक DMAT Account भी चाहिए ताकि जो चीज़ें खरीदोगे बेचोगे वो यहाँ पे आके स्टोर हो जाएगी और ये गवर्नमेंट की निगरानी में, इन कंपनी का इसमें कोई रोल नहीं है, ये सीधे गवर्नमेंट की साइड पे खुलते हैं अकाउंट, तो यहाँ से निकल के वहाँ से चले जाएंगे। तो तीनों चीज़ें आपस में लिंक्ड रहती है, DMAT Account, ट्रेडिंग अकाउंट और सेविंग अकाउंट। तो अब जो पैसा आपने जो बेचा share, उसका पैसा एक्सचेंज जो है वो कलेक्ट करेगा नीचे वाले यूजर से, वो पैसा आपको लाके दे देगा Angel Broking के थ्रू उनके अकाउंट में। फिर आप Angel Broking में ऑर्डर लगा के वो पैसा आपके मेन सेविंग अकाउंट में मंगा सकते हो। तो अब जो share आप खरीद रहे हो, बेच रहे हो, ये आपस में लोग ही खरीद रहे हैं, लोग ही बेच रहे हैं।
इसने लगाया ऑर्डर खरीदने का, इसने लगाया बेचने का, तो ये आपस में बस ये चलता रहता है, चलता रहता है, चलता रहता है। अब स्टॉक का प्राइस अप डाउन कैसे होता है? अब भैया मान लो एक लाख लोग खरीदने के लिए बैठे हैं और पचास हज़ार लोग बेचने के लिए बैठे हैं, तो अपने आप एल्गोरिथम चल रहा है, अपने आप सब कुछ ऑनलाइन है, सब कुछ कोडिंग से हो रहा है। तो जब बेचने वाले जो हैं वो पचास हज़ार हैं लेकिन खरीदने वाले एक लाख हैं, तो भैया डिमांड सप्लाई वाला सीन आ गया। डिमांड बिल्कुल ज़्यादा है और उसकी सप्लाई कम है, तो स्टॉक का प्राइस अप हो जाएगा, बढ़ जाएगा अपने आप। तो एक एक सेकंड में स्टॉक का प्राइस ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहता है, जो भी इसकी टाइम फ्रेम है। तो ये सब कुछ डिमांड एंड सप्लाई में, ज़्यादा लोग खरीद रहे हैं, कम लोग बेच रहे हैं तो वहाँ पे ऊपर नीचे हो जाएगा, कम लोग खरीद रहे हैं ज़्यादा लोग बेच रहे हैं तो वहाँ पे ऊपर नीचे हो जाएगा। इस हिसाब से स्टॉक का प्राइस ऊपर नीचे हो रहा है। इस पूरे सिनेरियो में रिलायंस को अभी कोई लेना देना ही नहीं है। स्टॉक मेरा भैया ऊपर जाए नीचे जाए, मेरे को तो पैसा चाहिए था, पैसा मेरे को मिल चुका। आपस में लोगों को जिसमें बेचना है जिसमें खरीदना है भाई करते रहे। तो अभी के सिनेरियो में रिलायंस यहाँ पे पूरा बाहर है, बट अभी वीडियो जब आगे जाएगा तो आपको पता चलेगा ये जो स्टॉक का प्राइस अप डाउन हो रहा है इसमें रिलायंस का सबसे बड़ा फायदा क्या होता है। मतलब इन शॉर्ट रिलायंस का फायदा नहीं है, रिलायंस के अंदर लोगों का फायदा है। तो देखा गाइस, पूरी हायरार्की में, पूरे ट्री में मैं किसको पैसे दूंगा, कहां से पैसे घूम के मेरे पास पैसे वापस आ जाएंगे। तो अब ये पूरे ट्री में अपन अब ये भी समझ लेते हैं, इतनी सारी एजेंसी, इतनी सारी कंपनी इन्वॉल्व है, तो इन लोग की कमाई क्या हो रही है। कमाई हो रही है तभी तो ये इतनी सारी सर्विसेज दे रहे हैं, इतने सारे ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं। तो देखो नीचे लेवल से बात करें यूजर की, तो जो यूजर है उसको तो भैया पैसा कमाना है, जितना पैसा मैं दूंगा मुझे तो भैया ज्यादा पैसा कमाना है। कोई भी Share Market में ये मोटिव लेके तो आता ही नहीं है कि मुझे पैसा गंवाना है, सबको कमाना ही है। तो अब मैं जिस भी DP से मेरा अकाउंट बनवाऊंगा तो वो ब्रोकरेज के नाम पे पैसे कमाएगा। तो ये Angel Broking हो गई, Zerodha हो गया, तो ये जो कंपनीज हो गई, ये कंपनी के मैं एक्सेस यूज कर रहा हूँ, वेबसाइट यूज कर रहा हूँ, तो ये लोग ब्रोकरेज लेते हैं। तो ये अलग अलग टाइप से ब्रोकरेज लेते हैं, वो अभी अपन आगे समझेंगे किस लेवल पे। तो इस पूरी ब्रोकरेज का पैसा जो है वो इन कंपनी का हो जाता है, ये कंपनी अपने लेवल पे कमा लेती है। इसके अलावा इसके ऊपर जाते हैं जो एक्सचेंज है, जो NSE है, BSE है, ये भी अपने लेवल पे टैक्सेस काटता है हर ट्रांजैक्शन की। तो ये टैक्सेस परसेंटेज में रहता है, जितने भी रुपए का आप ट्रांजैक्शन इनके एक्सचेंज से कराएंगे कुछ परसेंटेज वो अपने लेवल पे रख लेगा क्योंकि वो आपको सर्विसेज दे रहा है। उसके बाद जो SEBI है, SEBI भी फ्री में काम नहीं कर रहा है, आपके हर ट्रांजैक्शन पे थोड़े थोड़े पैसे काटता रहता है, तो वो पैसा इकट्ठा होकर SEBI के पास आ जाता है। इसी तरीके से हर एक इंसान यहाँ पे जो है वो पैसा कमाएगा ही कमाएगा हमारे अलावा, क्योंकि हमारा हो सकता है हम पैसा गवा भी सकते हैं, लेकिन ये जो कंपनी है, DP वाली कंपनी हो गई, एक्सचेंज हो गया, SEBI हो गया, गवर्नमेंट हो गई, इन सबको हर ट्रांजैक्शन पे थोड़े थोड़े परसेंटेज मिलते रहते हैं। तो हमारा लॉस हो या प्रॉफिट हो, लेकिन इन लोगों का हमेशा प्रॉफिट ही होगा। तो भैया घुमा फिरा के बोले तो अब समझते हैं कि जो मैं पैसे देने वाला हूं उसमें मुझे मिलेगा क्या क्या, क्या आलू मिलेगा, क्या भाजी मिलेगी या एप्पल मिलेगा। तो यहाँ पे अलग अलग सेगमेंट है जिसमें आप अलग अलग चीजों पे पैसे लगा सकते हैं पैसा कमाने के लिए। सबसे पहला सेगमेंट होता है इक्विटी। अब ये इक्विटी के अंदर भी दो अलग अलग सेगमेंट आते हैं, एक आता है डिलीवरी, एक आता है इंट्राडे। अब पहले तो ये समझो इक्विटी क्या होता है। इक्विटी वही शेयर पार्टनरशिप आपकी किसी कंपनी में, तो किसी कंपनी में जो आप पैसा लगा रहे हो वो उसके शेयर्स इशू कर रहा है, उसको हम इक्विटी बोलेंगे। और वो जो शेयर इशू कर रहा है वो दो टाइप के हो सकते हैं।
पहला तो ये, आपने पैसे दिए, उसने share दिए, आपने उसकी डिलीवरी ले ली, यानी कि वो share आपने अपने पास रख लिया। अब ये आपके ऊपर है, चाहो तो कल बेचो या चाहो तो 10 साल बाद बेचो, लेकिन सेम डे नहीं बेच सकते। तो अगर आपने पैसे दिए हैं इक्विटी डिलीवरी पे तो आपको share मिलेंगे, लेकिन आज छोड़ के फिर जब चाहो उसको बेच सकते हो। तो एक तरह से आपको उसकी डिलीवरी मिली, वो डिलीवरी आपके DMAT Account में जाके सेव हो जाएगी। तो वो जो भी आपने share खरीदे वो DMAT Account में सेव रहेंगे। लेकिन अब यहाँ पे एक और चीज होती है इंट्राडे। अब ये इंट्राडे क्या है? इंट्राडे यानी मुझे डिलीवरी नहीं चाहिए, मुझे आपके share चाहिए ही नहीं, मैं तो सुबह आऊंगा जब मार्केट खुलेगा, मैं पैसे लगाऊंगा और शाम को उसी दिन वो मैं share जो खरीदा वो मैं वापस बेच दूंगा। तो यहाँ पे मैंने पैसे तो दिए लेकिन कुछ खरीदा नहीं, पैसे देके रखे रहे 3 4 5 घंटे, जब लगा कि जितने का खरीदा था उससे ज्यादा हो गए तो वहीं के वहीं बेच दिया। तो मान लो 500 रुपए का share सुबह 9:15 पे खरीदा और 2 बजे वो 1000 रुपए का हो गया, तो मैंने 1000 में उसको बेच दिया। तो मेरे पास कुछ नहीं आया, मैंने एक ही दिन में पैसे लगाए और एक ही दिन में अगर लॉस होगा तो लॉस में बेचना पड़ेगा, प्रॉफिट होगा तो प्रॉफिट में मैं खुद बेच दूंगा। तो ये इंट्राडे का मतलब है कि आपको एक ही दिन में खरीदना है, एक ही दिन में बेचना है। अगर आप खरीद के नहीं बेचोगे तो अपने आप ही वो बिक जाएगा जब मार्केट क्लोज हो रहा होगा, उसको बोला जाता है स्क्वायर ऑफ। तो मतलब मान लो 10 बजे मैं आया, मैंने देखा रिलायंस का share 1000 रुपए का है, मैंने खरीद लिया। अब खरीद के मैं नहीं बेच रहा भाई, ये तो लॉस हो गया, 800 रुपए का आ गया, 700 रुपए का आ गया, मैं बेचूंगा तो 300 रुपए का लॉस है। लेकिन अगर इंट्राडे के अंदर आपने उसको खरीदा है तो जब आप खरीदते हो ना तो बताना पड़ता है आपको डिलीवरी में खरीदना है कि इंट्राडे में खरीदना है। तो ये खरीदते कैसे हैं, अभी आगे अपन practical देखेंगे। अभी कॉन्सेप्ट समझिए कि अगर मैंने इंट्राडे में खरीदा कोई share तो अगर मैं नहीं बेचूंगा तो अपने आप बिक जाएगा, और खुद से बेचने के पास मेरे पास पावर है कि मैं उसी दिन बेच सकता हूं। तो इंट्राडे में लॉस भी हो सकता है, प्रॉफिट भी हो सकता है, क्योंकि मेरे हाथ में चीजें नहीं है। तो भैया इंट्राडे का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये है कि मेरे नहीं चाहते हुए लॉस हो रहा है तब भी मुझे बेचना ही पड़ेगा, क्योंकि इंट्राडे का मतलब ही है पहले उसी दिन खरीदो उसी दिन बेचो। लेकिन अगर डिलीवरी लेता हूं तो मैं उस दिन नहीं बेच सकता, लेकिन अगले दिन बेच सकता हूं, क्योंकि मेरे पास डिलीवरी आ गई। अब मेरे, मेरे पास चॉइस रहेगी कि अगर आज इसका प्राइस बढ़ रहा है तो मैं कल बेच दूंगा, नहीं बढ़ रहा है लॉस में है तो मैं रखे रहने दूंगा, 10 15 20 दिन बाद तो बढ़ेगा। तो यहाँ पे डिलीवरी वाले पे ही हम पूरा फोकस रखेंगे पूरे वीडियो में, और मैं भी आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप डिलीवरी में ही काम करो, क्योंकि उसके पास मेरे पास सारे पावर्स आ जाते हैं। मैंने आज खरीदा, लॉस में है तो मैं नहीं बेचूंगा, जिस दिन प्रॉफिट होगा उस दिन बेच दूंगा। लेकिन इंट्राडे में आपके हाथ में कुछ नहीं है, वो बिक ही जाएगा अगर उसमें लॉस हो रहा होगा। तो पहला फंक्शन होता है आपका इक्विटी, जिसमें डिलीवरी आती है, जिसमें आप डिलीवरी लोगे तो डीमेट में जाके सेव हो जाएगी, फिर जब मन चाहे अगले दिन बेचो या तो वो 10 साल बाद बेचो। तो ये इन्वेस्टमेंट के नाम पे जो है वो लोग इक्विटी में डिलीवरी ही करते हैं। अपन लोगों ने पैसा दिया, शेयर्स मिल गए, रख लिया, 5 साल बाद वो कंपनी और बहुत बड़ी हो गई तो उसका share बहुत बढ़ जाएगा, तो 5 साल बाद मेरे रिटर्न्स मिल जाएंगे। तो जो मैं पैसा एफडी में करता एक साल के लिए, वो मैंने share में कर लिया एक साल के लिए। तो ये डिलीवरी में यही होता है, और ये आपके पास राइट्स है, जिस दिन चाहो उस दिन आप बेच सकते हो। लेकिन इंट्राडे में जब भी खरीदोगे तभी बेचा जाएगा। तो इंट्राडे को ट्रेडिंग बोला जाता है, खरीदना बेचना खरीदना बेचना। लेकिन इक्विटी डिलीवरी के अंदर उसको इन्वेस्टमेंट बोला जाता है। आपने पैसे को इन्वेस्ट किया ताकि फ्यूचर में यूज हो। और इंट्राडे में तो आप ट्रेडिंग कर रहे हो बस पैसे कमाने के लिए, सस्ते में खरीद के महंगे में बेचना है। अब यहाँ पे शेयर्स के अलावा भी बहुत सारी चीजें होती हैं भैया। एफ एन ओ यानी कि फ्यूचर एंड ऑप्शन, यहाँ पे तो आप मतलब एक तरह से सोचो इन्वेस्टमेंट के लिए सिर्फ वो इक्विटी डिलीवरी वाला फंक्शन है। इसके बाद जितनी चीजें आ रही हैं सब पैसे कमाने वाली चीजें, जिसमें मैं बिल्कुल आपको सजेस्ट नहीं करता इसमें घुसो, क्योंकि इसमें घुस गए तो लॉस होगा, दिमाग खराब होगा और आपकी जिंदगी खराब करोगे। आप सीधा सीधा खेलो, हमको पैसे लगाना है आज पांच साल के लिए, हमने डिलीवरी ले ली, पांच साल तक बैठे रहे, जिस दिन भी हमको बीस तीस परसेंट से ज्यादा मिल रहा होगा पैसे निकाल के खुश हो जाएंगे। लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें होती है। पहला इंट्राडे हो गया, दूसरा एफ एन ओ हो गया। इसमें क्या होता है, आप परसों एक तरह से बोल सकते हो सट्टा लगा रहे हो, एक तरह से मतलब आप एक पैसा लगा रहे हो कि परसों ये जो रिलायंस का शेयर है ये कितना बढ़ेगा, उसके ऊपर भी पैसा लगता है। इसमें कुछ डिलीवरी का कुछ सीन ही नहीं है, आप बस पैसा लगा रहे हो कि परसों ये जो शेयर है ये कितना बढ़ने वाला है, इसके ऊपर परसों पंद्रह दिन बाद दस दिन बाद ये शेयर्स कितने बढ़ेंगे उस पर पैसा लगता है। तो ये फ्यूचर एंड ऑप्शंस बोला जाता है, एफ एन ओ। इस पर हमको नहीं जाना है, बहुत गंदी चीज़ है, इसमें आप घुस गए तो आपका दिमाग भी खराब करोगे, आपको लालच भी आएगा और लॉस भी होगा। उसके अलावा और भी चीज़ें होती है, कमोडिटी होती है। कमोडिटी मतलब आप गोल्ड खरीद सकते हो, सिल्वर खरीद सकते हो, पेट्रोल खरीद सकते हो, क्रूड ऑयल हो गया, नेचुरल गैस हो गया, इन चीज़ों पर भी आप पैसा लगा सकते हो। तो इसकी आपको डिलीवरी नहीं मिलेगी, वर्चुअली आपको मिल जाएगा गोल्ड, वर्चुअली आपको आपने खरीद लिया नेचुरल गैस, अब कल को नेचुरल गैस के पैसे बढ़ेंगे तो आप बेच दो, मतलब एक तरह से वर्चुअली उसको खरीदा, वर्चुअली ही बेच दिया, यहाँ पे भी कोई डिलीवरी नहीं है, तो ये भी ट्रेडिंग है। तो कमोडिटी के अंदर ये सारी चीजें आती है, गोल्ड खरीद लो, सिल्वर खरीद लो, नेचुरल गैस, आप बहुत सारी चीजें खरीद सकते हो। इसके अलावा करेंसी मार्केट भी होता है। करेंसी में आप अलग अलग जो कंट्रीज है उनकी करेंसी खरीदते हो, उसमें भी डिलीवरी कुछ नहीं मिलेगी, बस आपने खरीद के रख लिया, जिस दिन बेचना होगा वो बिक जाएगी। तो आप डॉलर्स खरीद लो, सिंगापुर डॉलर खरीद लो, यूरोपियन चीजें खरीद लो, जो चाहो वो अलग अलग करेंसी भी खरीद सकते हो। तो इस तरह से पूरा चार्ट देखें तो इक्विटी, इक्विटी में डिलीवरी, इंट्राडे, उसके बाद आता है एफ एन ओ, उसके बाद आता है कमोडिटी, उसके बाद आता है हमारा करेंसी। तो इन चीजों में जो नीचे सारी चीजें सबको ट्रेडिंग के नजर से देखा जाता है, पैसे लगाना है पैसे निकालना है, पैसे लगाना है पैसे निकालना है। लेकिन डिलीवरी जो है वो अच्छी चीज है, उसमें आप पैसा लगा के इन्वेस्ट करके रख सकते हो, आपके ऊपर है, जब बेचना हो तब बेच दो। अब दो चीज आपने सुनी होगी, पहली होगी सेंसेक्स, दूसरी होगी निफ्टी। अब ये क्या भला है, ये कोई स्टॉक नहीं है, ये कोई कंपनी नहीं है कि आप इसको डायरेक्टली खरीद लो, ये एक तरह से इंडेक्स है। जैसे बुक के अंदर पहले इंडेक्स रहता है ना, वो बोला जाता है कि इस पेज पे ये है, इस पेज पे ये है। अब होता क्या, इतनी सारी कंपनी है रजिस्टर्ड, अब आप चाहो तो एक एक कंपनी के शेयर रोज देखो कि भाई रिलायंस बढ़ा नहीं कम हुआ, आईसीआईसीआई बैंक बढ़ा कम हुआ, एचडीएफसी बैंक बढ़ा कम हुआ, एक एक करके आप देख सकते हो, ये भी आप कर सकते हो। लेकिन अब मैं आया कि कल जो मार्केट था आज क्या मार्केट ऊपर है कि नीचे, तो इसमें क्या किया, जितनी टॉप फिफ्टी कंपनी है, टॉप हंड्रेड कंपनी है, उसको उठाया, उनका एवरेज निकाला, कल कितने रेट पे थे, आज कितने रेट पे हैं, और एक इंडेक्स बना दिया। तो मैं सेंसेक्स को देख के ये बोल सकता हूं कल अगर सेंसेक्स इतना था आज अगर दो परसेंट ऊपर है तो आज पूरा मार्केट दो परसेंट ऊपर है। तो ये इंडेक्स है, ये कोई कंपनी नहीं है, ये कोई इसके शेयर नहीं मिलते हैं, ये सिर्फ एक वैल्यू है जो कि आप कंपैरेटिवली देखते हो कि कल कितनी थी, आज कितनी है, आज बड़ी है तो मार्केट ऊपर है, आज कम है कल के मुकाबले तो मार्केट नीचे। तो ये एवरेज निकालते हैं टॉप फिफ्टी, टॉप थर्टी कंपनीज का और उसके बाद ये वैल्यू निकलती है। तो ये भी अप डाउन होती है क्योंकि वो कंपनी के शेयर भी अप डाउन हो रहा है। तो ये सारी चीजें जो है एक तरह से ये सिर्फ एक इंडेक्स है, ये देख के आप बस ये पता लगा सकते हो सारी कंपनी को मिला के आज मार्केट ऊपर गया कि आज मार्केट नीचे गया। तो घुमा फिरा के कुछ चीजें समझ आ रही होंगी, कुछ नहीं आ रही होंगी, लेकिन पहला पॉइंट था समझ आए या ना आए, वीडियो तो हमको पूरा देखना है क्योंकि आगे जाके पुरानी चीजें समझ आएंगी। तो यहाँ पे अभी तक सब थ्योरी चल रहा था, ये ज्यादा काम का नहीं था, लेकिन अब अपन समझते हैं प्रैक्टिकली सारी चीजें कि अकाउंट बनाना कहाँ पे है, कैसे खरीदना है, कैसे बेचना है, क्या क्या चीजें। तो सबसे पहला पॉइंट तो ये है, आपको आपका ट्रेडिंग अकाउंट खुलवाना है और उसके साथ DMAT Account लिंक करवाना है। अब देखो बाय डिफॉल्ट कहीं पे भी आप अकाउंट खुलवाओगे किसी भी DP कंपनी पे, तो यहाँ इस वीडियो में हम बात करेंगे Angel Broking की और Zerodha की। तो इन दोनों के अंदर हम समझेंगे अकाउंट क्रिएट कैसे करना है, उसके बाद इसमें ट्रेडिंग कैसे करना है, तो सारी चीजें अब आगे आप प्रैक्टिकली देखेंगे। तो सबसे पहले तो अपन ये समझ लेते हैं कि Angel Broking और Zerodha इन दोनों में डिफरेंसेस क्या हैं, ताकि हम उसके आगे जब अकाउंट बनाएं तो आपके मन में आप श्योर हो जाओ कि आपको इन दोनों में कहां पे अकाउंट खुलाना है। और ये दो इकलौती कंपनी नहीं है मार्केट में, पंद्रह हजार से ज्यादा कंपनियां हैं, तो जहां मन चाहे वहां खुला लो, लेकिन वही है कि आप इतना पैसा देने वाले हो तो ऐसी कंपनी में खुलाओ जो बिल्कुल ट्रस्टेड हो, ताकि आपका पैसा लेके ना भागें। तो चलिए गाइस फटाफट समझते हैं कि Angel Broking और Zerodha दोनों में क्या-क्या डिफरेंसेस हमको मिल जाते हैं। यहाँ पे Angel Broking की बात करें तो ये कंपनी 1987 से चल रही है, तो 30 साल के आसपास पुरानी कंपनी है। Zerodha की बात करें तो 2010 में Zerodha बनी है, इनकॉर्पोरेट हुई है। यहाँ पे Angel Broking जो है वो फुल सर्विस ब्रोकर है, तो उनके 11,000 से ज्यादा जो है वो ब्रांचेस हैं, तो उनके ब्रोकर आपको नीचे मार्केट में मिल सकते हैं किसी भी सिटी में, तो उनके थ्रू आप अकाउंट खुलाते हो तो उनको ब्रोकरेज का कुछ शेयर जाता है, परसेंटेज होता है। लेकिन यहाँ पे तो हम सब कुछ ऑनलाइन कर रहे हैं तो ब्रोकर वाला पूरा पार्ट यहाँ पे स्किप हो गया है। इसी तरह Zerodha जो है वो डिस्काउंट ब्रोकर है, तो ज़्यादातर इसकी सारी चीज़ें ऑनलाइन होती हैं, तो उनकी ज़्यादा ब्रांचेस नहीं है, तो 120 प्लस ब्रांचेस हैं और Angel Broking की 11,000 प्लस ब्रांचेस हैं। अब एक्सचेंजेस की बात करें तो जितने एक्सचेंज होते हैं ये लगभग सब में ही हैं और Zerodha भी सब में है, तो NSE, BSE, MCX और जो एक्सचेंज होते हैं तो Angel Broking और Zerodha दोनों ही कॉमन सारे एक्सचेंजेस में रजिस्टर्ड हैं। अब भैया हमको अकाउंट खुलाना है, तो अकाउंट ओपनिंग चार्जेस अगर हम Angel Broking का देखें तो अभी हमको कुछ भी रुपए नहीं देना है, तो पहले साल हमारा पूरा फ्री रहेगा। तो अगर अभी हम अकाउंट क्रिएट करते हैं तो हमको कोई भी पैसे नहीं देना, एक साल हम फ्री में अकाउंट चला सकते हैं। वहीं अगर आप Zerodha में जाते हैं तो आपको 200 से 300 रुपये अभी आप जब अकाउंट क्रिएट करेंगे तभी आपको देना है। इसी तरह ये तो पहले साल की बात हो गई, अब एक साल बाद आपको हर साल एनुअल मेंटेनेंस के पैसे देना है। अगर आप ट्रेडिंग करते हैं नहीं करते हैं तब भी आपको जो है Angel Broking में 450 प्लस जीएसटी आपको हर साल देना है एनुअल मेंटेनेंस का।
और Zerodha की बात करें तो तीन सौ रुपये प्लस जीएसटी आपको एनुअल मेंटेनेंस देना है। अब ब्रोकरेज की बात करें तो डिलीवरी की, जो शेयर मैं खरीदूंगा और उसकी डिलीवरी मेरे DMAT Account में लूंगा तो वहां पे डिलीवरी पे कोई भी ब्रोकरेज नहीं लगाता है Angel Broking. Zerodha पे भी जीरो रुपीज ही है, लेकिन ये एक पैसे एक कॉन्ट्रैक्ट नोट का देते हैं। दिन भर में जो जो चीज़ें करेंगे उसकी एक पर्टिकुलर रिपोर्ट बना के आपको रात में आएगी, तो उस पूरी एक रिपोर्ट को बनाने के ये लोग एक पैसे लेते हैं। तो अगर आप महीने में पंद्रह दिन भी ट्रेडिंग करते हैं तो आपके पंद्रह पैसे जाएंगे, जो कि एक तरह से बोल सकते हो नेग्लिजिबल ही है। तो दोनों में जीरो परसेंट ही ब्रोकरेज है, कोई भी पैसा ब्रोकरेज डिलीवरी वाले सेक्शन पे नहीं है। लेकिन अब भैया ब्रोकरेज आप आते हो इंट्राडे पे, एफएनओ पे, रोज खरीदोगे रोज बेचोगे तो ट्वेंटी रुपीज पर ऑर्डर आपको एंजल में भी देना है, ट्वेंटी रुपीज पर ऑर्डर आपको Zerodha में भी देना है। तो जैसे मैं अगर इंट्राडे में एक ऑर्डर बाय करूंगा तो उसी दिन मुझे सेल भी करना है, क्योंकि इंट्राडे का मतलब ही है कि आज खरीद के आज बेचना है। तो बाय ऑर्डर पे बीस रुपए लगेंगे, फिर सेल पे बीस रुपए लगेंगे। तो इस तरीके से आप देखोगे तो दिन के फोर्टी रुपीज तो आप इनको सिर्फ ब्रोकरेज दे दोगे इंट्राडे और एफएनओ के अगर ऑर्डर आप लगाते हो बाय और सेल के। और ये जो बीस रुपए है पर ऑर्डर है, एक ऑर्डर में एक शेयर भी हो सकता है, एक ऑर्डर में एक लाख शेयर भी हो सकते हैं, बट उसको एक ही ऑर्डर माना जाएगा। तो इस तरीके से आपको मतलब मिनिमम चालीस रुपए तो कमाना ही है अगर आप इंट्राडे कर रहे हैं। अब देखो यहाँ पे DP चार्ज भी होता है। DP चार्ज मतलब अगर मैंने डिलीवरी में कोई शेयर ले लिया तो अब मैं कभी ना कभी तो उसको बेचूंगा, सेल करूंगा, तो ये Depository Participant चार्ज लगाते हैं। यानी कि जब भी मैं कोई शेयर सेल करूंगा डिलीवरी वाला तो बीस रुपए प्लस जीएसटी मुझे एंजल को देना है, थर्टीन पॉइंट फाइव रुपीज पर जीएसटी मुझे Zerodha को देना है। तो इसमें से कुछ पार्ट जो है वो चला जाता है हमारे एक्सचेंज के पास और कुछ पार्ट इनकी इनकम हो जाती है। तो यहाँ पे ये इरिस्पेक्टिव ऑफ क्वांटिटी है, आप एक शेयर बेचो या एक लाख शेयर बेचो, आपको एक ऑर्डर के रुपए देना है बीस रुपए। तो ये एक तरह से बोल सकते हो डिलीवरी लेते हो तो बीस रुपए से ज्यादा की कमाई करोगे, तब जाके आप ये ब्रोकरेज हटा के, सारे चार्जेस हटा के आप एक तरह से कमाई कर पाओगे। अब यहाँ पे नोटिफिकेशन की बात करें तो ईमेल नोटिफिकेशन दोनों ही देते हैं, Zerodha भी देता है, Angel Broking भी देता है। तो जब भी आप जो भी चीजें करोगे, ट्रेडिंग करोगे, तो रात में आपके पास एक स्टेटमेंट आएगा कि भैया आपने कितने रुपए का क्या क्या चीजें खरीदी, क्या क्या चीजें बेची, वो सब भी आगे आपको वीडियो में पता चलेगा कि स्टेटमेंट दिखता कैसा है, उसमें क्या क्या चार्जेस लगते हैं। अब देखो आप फंड ऐड करोगे इनके वॉलेट में तब जाके आप शेयर खरीद पाओगे। तो अगर आप Angel Broking में नेट बैंकिंग से पैसे ऐड करते हो, यूपीआई या गूगल पे से पैसे ऐड करते हो, तो इसमें सब कुछ फ्री है, जितने भी रुपए आप ऐड करोगे उतने रुपए सीधे सीधे ऐड हो जाएंगे। लेकिन अगर आप Zerodha में नेट बैंकिंग यूज करते हो तो नौ रुपए आपको अलग से देना है नेट बैंकिंग का चार्जेस, उसमें जीएसटी अलग है। तो दोनों ही कंपनी में कुछ चीजें कॉमन है, कुछ चीजों में डिफरेंसेस है। तो ये लिंक है, इस लिंक के थ्रू आप अकाउंट बना सकते हो। अगर आपको एंजल में बनाना है तो SidTalk dot com slash angel open करना है, अगर आपको Zerodha में बनाना है तो SidTalk dot com slash Zerodha open करना है। लेकिन भैया अभी रुक जाओ, इतनी जल्दीबाजी मत करो, अभी तो सब हमने डिफरेंसेस देखे हैं, आगे हम इसकी वेबसाइट भी दिखाएंगे कैसी है, मोबाइल ऐप कैसी है, स्टेटमेंट कैसे बनता है, कब कहां पे चार्जेस लगते हैं। तो अभी पूरा वीडियो खत्म हो जान दो, उसके बाद डिसाइड कर लेना कि अकाउंट बनाना है नहीं बनाना है, बनाना है तो कहां बनाना है। सो गाइस ये तो बात हो गई इन दोनों कंपनी में क्या डिफरेंस है। तो ये अकेली कंपनी नहीं है, पंद्रह हजार से ज्यादा कंपनी।
जहाँ पे आपका मन चाहे वहाँ पे जाके आप अकाउंट खुला सकते हैं। बस वहाँ पे भी ये सारी चीज़ें देख लेना कि वो कंपनी आपको क्या क्या चीज़ें दे रही है, क्या क्या चीज़ें नहीं दे रही है। अगर आप मुझसे पूछो कि मैं कौन सी ऐप यूज़ करता हूँ तो मैं पर्सनली Angel Broking यूज़ करता हूँ। अब यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान रखना, किसी भी कंपनी के साथ अकाउंट खुलाते हो तो वो बाय डिफॉल्ट DMAT Account खोल के ही देते हैं। तो उनको ऐसे अलग से नहीं बोलना है कि भाई डीमेट मुझे अलग खुलवाना है, ये अलग खुलवाना है, क्योंकि ट्रेडिंग अकाउंट खुलवा भी लोगे तो डीमेट तो उसके साथ लिंक करना ही है। तो अगर आप इन कंपनी में जाके साइन अप करते हैं तो डीमेट बाय डिफॉल्ट खुलेगा ही खुलेगा, उसका नंबर भी आपके पास आएगा ही आएगा। लेकिन अगर पहले से आपका कहीं दूसरी कंपनी के साथ खुला हुआ है तो वो चाहो तो इस कंपनी में भी लिंक करवा सकते हो। तो उसकी प्रोसेस मैनुअल रहती है, उनको कॉल करके मेल करके करवाना पड़ता है। लेकिन ऑनलाइन खुलवा रहे हो तो बाय डिफॉल्ट जब नया अकाउंट खुलवाओगे तो डीमेट भी साथ में ही मिलेगा और ट्रेडिंग भी साथ में ही मिलेगा, और सेविंग अकाउंट तो आपके पास होना ही चाहिए। तो वो तीनों चीजें आपकी लिंक हो ही जाएंगी। तो भैया अब समझते हैं आगे जाके कि अब ये अकाउंट खुलवाना कैसे, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, क्या-क्या पूरी प्रोसेसेस रहेगी। तो पहले अपन समझ लेते हैं Angel Broking का कि Angel Broking में अकाउंट क्रिएट करना कैसे है। तो Angel Broking में अगर आपको अपना DMAT Account, ट्रेडिंग अकाउंट खोलना है तो नीचे आपको लिंक दिया गया है SidTalk dot com slash angel. इस जगह आएंगे तो यहाँ पे पूछेगा आपका नाम, मोबाइल नंबर, सिटी। ये लिखने के बाद ओटीपी आएगा। उसके बाद टेक मी अहेड पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे अंदर आने के बाद आपको ऐसा पैनल मिलेगा। यहाँ पे आपको लिखना है date of birth, PAN card number, email ID, account number, IFSC code. और नीचे आपको बता रहा है कि अभी आपका अकाउंट ओपनिंग फ़ी पूरा फ्री है, एक साल कोई भी एएमसी नहीं है, annual maintenance charge. Plan detail पे आप जाते हैं तो आपको बताएगा कि डिलीवरी पे आपको 0% की ब्रोकरेज है, इंट्राडे, एफएनओ, करेंसी या कमोडिटी करते हैं तो ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर लगेगा। तो अभी यहाँ पे अकाउंट क्रिएट करेंगे तो एक साल आपको पूरा फ्री रहेगा। यहाँ पे जो जो डिटेल्स ये मांग रहा है यहाँ पे आपको फिल करना है। पैन कार्ड और अकाउंट नंबर देने के बाद यहाँ पे सेकंड स्टेप आएगी जिसमें आपको आपकी पर्सनल डिटेल्स देना है। तो यहाँ पे आपको आधार कार्ड की डिटेल्स शेयर करना है। तो यहाँ पे तीन अलग-अलग ऑप्शंस हैं। पहला ऑप्शन तो है कि आधार कार्ड आप ऑफलाइन शेयर कर सकते हैं। दूसरा डिजी लॉकर के थ्रू है, अगर आपने डिजी लॉकर में अकाउंट बना के रखा है, उसके अंदर अगर आपने अपना आधार कार्ड ऐड करके रखा है तो वो यहाँ डायरेक्टली आप वहाँ से एक्सेस करके आपकी सारी डिटेल फैच कर सकते हैं, फिर आपको कुछ भी अपलोड नहीं करना है। तो अगर आपको डिजी लॉकर से शेयर करना है तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो नीचे आ जाएगा बटन आपके पास शेयर विथ डिजी लॉकर। अगर आपके पास डिजी लॉकर भी नहीं है, ऑफलाइन आधार भी नहीं है, तो आप मैनुअली भी चीज़ें एंटर कर सकते हैं, बट इसमें फिर आपको सारी चीज़ें खुद से मैनुअल अपलोड करनी पड़ेंगी, प्रोसेसिंग टाइम में भी टाइम लगेगा। अगर आप जाते हैं शेयर ऑफलाइन आधार में तो यहाँ पे एक मेथड है कि आप आधार कार्ड की डिटेल्स उन्हीं की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं जिप फाइल में, और वो जिप फाइल यहाँ पे अपलोड हो जाएगी। तो डाउनलोड आधार कार्ड डिटेल्स पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे आधार कार्ड की डिटेल डालने के बाद आपके फ़ोन पे ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको नीचे एंटर करना है और ऊपर ये बता रहा है create a share code for your paperless offline e KYC. तो यहाँ पे आपको एक कोड बनाना है, चार डिजिट का कोई भी कोड आप बना सकते हो। तो वो जो जिप फाइल डाउनलोड होने वाली है वो पर्टिकुलर फाइल उस चार कोड से ही खुलेगी। तो यहाँ पे जो भी आप चाहें वो चार डिजिट का कोड बना सकते हैं। उसके बाद इसको डाउनलोड पे क्लिक करना है। डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो नीचे एक फाइल डाउनलोड हुई है ऑफलाइन आधार नाम से। अब ये फाइल के अंदर आपकी सारी आधार कार्ड की डिटेल्स हैं।
जो कि आपको अपलोड करना है Angel Broking की साइट पे। और ये फाइल खुलने के पहले कोड मांगेगी, जो कोड आपने ऊपर बनाया है। तो आप वापस से आएंगे Angel Broking पे, यहाँ पे टिक करेंगे शेयर ऑफलाइन आधार। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आएगा अपलोड आधार डिटेल, इस पे आपको क्लिक करना है। वहां पे क्लिक करके जो फाइल डाउनलोड हुई है उसको आपको क्लिक करके ओपन करना है। तो जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो ऑटोमेटिकली नीचे ये पूछेगा कि भैया कोड बताओ जो आपने दिया था आधार की वेबसाइट पे। तो जो कोड आपने चार डिजिट का वहाँ पे दिया था जब ये फाइल डाउनलोड करना था, वो कोड आपको यहाँ पे इनको भी देना पड़ेगा ताकि Angel Broking उस पर्टिकुलर फाइल को ओपन कर पाए। कोड देने के बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। आधार की जिप फाइल अपलोड करने के बाद जब आप नेक्स्ट करेंगे तो आपके पास ये एंटर पर्सनल डिटेल की स्क्रीन आएगी। इसमें आपको एनुअल इनकम बताना है, ऑक्यूपेशन बताना है, फादर्स फर्स्ट नेम और लास्ट नेम बताना है। तो ये डिटेल फिर करने के बाद आपको कंटिन्यू करना है। पर्सनल डिटेल देने के बाद अब ऑप्शन आएगा आपको पैन कार्ड अपलोड करना है, बैंक स्टेटमेंट अपलोड करना है। अगर आप फ्यूचर एंड कम्युनिटी में जाना चाहते हैं तो आपको छः महीने का अपना बैंक स्टेटमेंट अपलोड करना है। अगर नहीं जाना चाहते तो ये इसमें स्टार नहीं है, मैंडेटरी नहीं है। और वैसे ये पूरी प्रोसेस आप अपने मोबाइल ऐप से भी कर सकते हैं। Angel Broking की मोबाइल ऐप डाउनलोड करके आपका फ़ोन नंबर वापस से साइन अप पे क्लिक करके फ़ोन नंबर नाम डालने के बाद जिस भी प्रोसेस पे आप रुके हुए हैं वो प्रोसेस उसके आगे आपकी मोबाइल ऐप से भी हो जाएगी। तो एक बार साइन अप आप लिंक से कर लीजिए, उसके बाद फिर आगे की जो जो प्रोसेसेस है वो सब मोबाइल ऐप के थ्रू भी हो जाएगी। ज़रूरी नहीं है आपको वेबसाइट से ही करना है। पैन कार्ड और बैंक स्टेटमेंट देने के बाद इसका एक ई वेरीफाई होगा, ई साइन होगा। तो जो इनने डॉक्यूमेंट्स बनाए हैं एनएसडीएल साइट से ई साइन होंगे, यानी कि आपके आधार कार्ड से एक टिक हो जाएगा कि आपने जो डॉक्यूमेंट सबमिट कर रहे हैं वो सब सही है। तो ये इस वेबसाइट पे लेके आएगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और नीचे आपको आपका आधार कार्ड का नंबर डालना है। नंबर डालने के बाद आधार कार्ड वाले में जो भी लिंक्ड मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी जाएगा। वो ओटीपी एंटर करने के बाद ये पर्टिकुलर सारे डॉक्यूमेंट्स ई साइन हो जाएंगे कि हाँ ये अथोराइज्ड हैं, आपने दिए हैं तो ये सारे सही हैं। ई साइन पे ओटीपी देने के बाद इस स्क्रीन पे आएंगे जिसमें लिखा है कि इन पर्सन वेरिफिकेशन। इसमें आपका कैमरा ऑन करके आपको वीडियो बनाना है दस पंद्रह सेकेंड के लिए। उसमें ये वेरीफाई करेंगे कि हाँ आप खुद मैनुअली वेरीफाइड हो जाते हो, जो आपने फोटो दिया है, पैन कार्ड डिटेल्स दिए हैं, उसमें ये एक इन पर्सन वेरिफिकेशन हो जाएगा। चाहे तो यहाँ पे स्टार्ट कैमरा क्लिक करके आपके लैपटॉप डेस्कटॉप से वेबकैम से इसको रिकॉर्ड कर सकते हैं। चाहे तो यहाँ पे लिखा आ रहा है कि सेंड मोबाइल लिंक, तो एक लिंक आपके फ़ोन पे आ जाएगा। वो फ़ोन के लिंक को आप ब्राउजर पे ओपन करके सारी एक्सेस दे दीजिए कैमरे की, और फिर आपके फ़ोन के थ्रू वो पूरा वीडियो रिकॉर्ड हो जाएगा और आपकी इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन में वो वीडियो सबमिट हो जाएगा। वीडियो सबमिट करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन आएगा कि आपको पीओए देना है। तो पीओए मतलब होता है पावर ऑफ अटर्नी। तो जब भी जो भी शेयर आप खरीदेंगे तो उसको बेचने के लिए आपको Angel Broking को पावर देनी पड़ेगी कि आपके डीमेट के अकाउंट से वो शेयर बेच सकें। तो उसके लिए पीओए आपको साइन करके कोरियर करना है। तो अभी आप कंटिन्यू कर दीजिए। वैसे आप अभी नया स्टेप आ गया है जिसमें आप मोबाइल ऐप से अगर शेयर बेचते हैं तो आपको पीओए देने की ज़रूरत नहीं है। बिना पीओए दिए भी आप जो है वो शेयर बेच सकते हैं, जो कि अपन आगे वीडियो में देखेंगे जब अपन शेयर बाय करेंगे, सेल करेंगे। तो अभी आपको सिर्फ कंटिन्यू करना है। तो यहाँ पे कंटिन्यू करने के बाद आपकी सारी प्रोसेस हो चुकी है। अब आपको कोई डॉक्यूमेंट नहीं देना है। पीओए भी आपको मेल पे आएगा। अब आपको एक से दो दिन वेट करना है। अपने आप आपके फ़ोन पे और ईमेल पे एक एक्टिवेशन लिंक आएगा जिसमें आपकी यूज़र आईडी पासवर्ड आ जाएगा। तो एक से दो दिन लगेंगे क्योंकि आपका DMAT Account भी खुलेगा, ट्रेडिंग अकाउंट भी खुलेगा, तो डायरेक्ट एक्सचेंज में भी खुलेगा। उसके बाद वो सारी इन्फॉर्मेशन भी आपके पास आ जाएगी। तो एक से दो दिन के अंदर आपके पास मेल आएगा और उसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, फिर आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा। तो अभी आपका पूरी प्रोसेस कंप्लीट हो गई है, बट अभी अकाउंट एक्टिवेट नहीं हुआ है। वो मैनुअली वेरीफाई होने के बाद डॉक्यूमेंट आपके पास मेल और मैसेज आ जाएगा। तो भैया दो से तीन दिन लग जाएंगे सब कुछ डॉक्यूमेंट सबमिट करने के बाद आपके पास मेल आएगा कि आपका अकाउंट एक्टिवेट कर दिया गया है। फिर आपके पास लॉगिन डिटेल पासवर्ड आ जाएंगी, जो कि आगे जाके अपन देखेंगे कि कहाँ पे जाके लॉगिन करना है। तो अब अपन समझ लेते हैं Zerodha में अगर आप अकाउंट खुलवा रहे हैं तो उसकी क्या प्रोसेस है। Zerodha में अगर आपको अकाउंट ओपन करना है तो नीचे आपको लिंक दिया है SidTalk dot com slash Zerodha. So guys, सबसे पहले आपको आपका मोबाइल फ़ोन एंटर करना है, उस पर ओटीपी आएगा, ओटीपी से मोबाइल फ़ोन को वेरीफाई करना है। उसके बाद आपकी ईमेल आईडी एंटर करने के बाद अपने मेल पे भी आप देखेंगे तो एक ओटीपी आएगा, तो आपको उससे मेल भी वेरीफाई करना है। जब आपका mobile phone email ID verify हो जाएगा उसके बाद आपको कंटिन्यू करना है। अब आपके पास स्क्रीन आएगी, तो यहाँ पे आपको अपना पैन कार्ड का नंबर एंटर करना है और उसके साथ आपका डेट ऑफ बर्थ जो भी है पैन कार्ड पे वही आपको यहाँ पे सबमिट करना है। उसके बाद आप कंटिन्यू करेंगे तो अब ये STEP वन स्टार्ट होगी। यहाँ पे ये आपसे मांगेगा कि आपको अकाउंट ओपनिंग चार्जेस देना है। तो यहाँ पे पहले साल भी फ्री नहीं है, पहली बार में जब भी आप अकाउंट बनाएंगे आपको पहले साल का भी पैसा देना है। तो इसमें दो सौ रुपये ये लेता है इक्विटी का, और उसके नीचे कम्युनिटी भी अगर आपको ओपन करना है तो हंड्रेड रुपीज़ उसका एक्स्ट्रा है। तो टोटल थ्री हंड्रेड रुपीज़ आपको चार्ज देना है इनके अकाउंट क्रिएशन के टाइम। Angel Broking में ये पहले साल फ्री था, बट यहाँ पे आपको चार्जेस देना है। अब आप यूपीआई से पेमेंट कर सकते हैं या तो आप नेट बैंकिंग से तीन सौ रुपये का पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद जब आप पेमेंट कर लेंगे उसके बाद आपके पास स्क्रीन आएगी कि आपके आधार कार्ड की आपको डिटेल्स जो है वो शेयर करना है। अब इसके अंदर सिर्फ एक ही मेथड है आधार कार्ड की डिटेल्स शेयर करने का, जो कि है डिजी लॉकर। तो सबसे पहले आपको जाना है डिजी लॉकर में, वहाँ पे आप अकाउंट क्रिएट करेंगे, वहाँ उसके बाद आपका आधार कार्ड उसमें ऐड करेंगे। उसके बाद वो पर्टिकुलर आईडी बनने के बाद डिजी लॉकर में आईडी बनेगी, फिर उस आईडी से आप यहाँ पे Zerodha में लॉगिन करेंगे। उसके बाद आपकी सारी डिटेल जो आधार कार्ड की डिटेल्स हैं वो सिक्योरली गवर्नमेंट की डिजी लॉकर से Zerodha के पास आ जाएगी। तो आपका सारा आधार कार्ड का सारा डेटा यहाँ पे दिख जाएगा। उसके बाद आपको I agree करना है। इसके बाद अब यहाँ पे आएगा इन पर्सन वेरिफिकेशन आईपीवी। जैसे हमने एंजल में देखा था, हमको एक वीडियो बनाना था, ऐसे यहाँ पे भी है। यहाँ पे एक ब्लैंक पेपर लेना है, एक ओटीपी आपको शो करेगा, वो ओटीपी उस ब्लैंक पेपर पे आपको बड़ा बड़ा लिख देना है और उसके बाद उसका एक वीडियो बना लेना है। तो यहाँ पे आपको पेपर दिखाते हुए आपका चेहरा इसमें दिखाना है और उसका वीडियो दिखाना है, तो इससे वो इन पर्सन वेरिफिकेशन हो जाएगा। उसके बाद वाले STEP पे जाएंगे तो अभी आपसे मांगेगा बैंक अकाउंट का प्रूफ, तो आपको बैंक अकाउंट की डिटेल्स देना है, पैन कार्ड को अपलोड करना है। उसके बाद ये बोलेगा एक पर्टिकुलर पेज पे आप साइन करिए, उस साइन की फ़ोटो खींचिए या उसको स्कैन करिए और उस साइन को भी यहाँ पे अपलोड करिए। तो ये सारे डॉक्यूमेंट देने के बाद आपको ओके क्लिक करना है। उसके बाद अब ये लेके जाएगा एनएसडीएल की साइट पे, जहाँ पे आपने जितने डॉक्यूमेंट दिए हैं, जो भी चीज़ें करी हैं, वो आप ई साइन करेंगे। मतलब एक तरह से आपका सिग्नेचर हो रहा है आपका आधार का यूज़ करके। तो सेम प्रोसेस एंजल में भी हमने देखा था। अब आप एनएसडीएल की साइट पे जाएंगे तो आपको I agree पे क्लिक करके नीचे आपका आधार कार्ड का नंबर एंटर करना है। उसके बाद ओटीपी आएगा आपके आधार के लिंक्ड नंबर पे। उसके बाद ओटीपी डालने के बाद आप सबमिट करेंगे तो आपका पूरा फॉर्म आ जाएगा, वो आप पढ़ सकते हैं और वहां पे आप क्लिक करेंगे I agree और ई साइन, तो आपका जो ई सिग्नेचर है वो पर्टिकुलर अकाउंट में हो जाएगा। तो अब आपका ये अकाउंट जो है इसके अंदर बन गया है। अब एक से दो दिन के अंदर आपके पास ईमेल या मैसेज आ जाएगा कि आपका अकाउंट एक्टिवेट हो गया है। तो भैया यहाँ तक आ गए, मन लगा के वीडियो देख रहे हैं, मजा आ रहा है, सीखने को मिल रहा है। तो अब मेरा तीसरा पॉइंट जो मैंने स्टार्टिंग में बताया था, भैया इस वीडियो को शेयर कर दो आपके सारे दोस्तों के साथ, ताकि सबको पता चले, मजे मजे में वो सारा नॉलेज भी ले लें और चीज़ें भी समझ लें। दूसरा पॉइंट, इस वीडियो को लाइक भी करो, चैनल को सब्सक्राइब भी करो। और तीसरा पॉइंट, अगर आपको डेडली अच्छा लग रहा है वीडियो, मतलब हार्ट से आपको खुशी हो रही है कि कुछ नई चीज़ आपको सीखने को मिली है, तो मेरे फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम तीनों के ये लिंक्स हैं, यहाँ पे जाके आप मुझे फॉलो करो। तो जितने ज़्यादा मेरे को नोटिफिकेशन आएंगे उतना मेरे पास भी एक रिस्पॉन्स आएगा आपका कि हाँ भैया इतने सारे लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है और उनके लाइफ में कुछ वो नया सीखना पसंद कर रहे हैं और Stock Market के बारे में उनको सीखने में मजा आ रहा है। तो जितने ज़्यादा फॉलो के नोटिफिकेशन आएंगे उतना मुझे भी लगेगा मेरी मेहनत जो है वो सफल हो रही है। तो भैया अब समझते हैं कि हमारे दोनों में अकाउंट हमने खोल लिया, Angel Broking में भी खोल लिया, Zerodha में भी खोल लिया। अब एक से दो से तीन दिन में मेरे अकाउंट एक्टिवेट हो जाएंगे। जब एक्टिवेट होंगे तो आपके पास मेल आएगा, मेल में होगा यूजर नेम, पासवर्ड, इनकी साइट पे लॉगिन करने के लिए, इनकी ऐप पे लॉगिन करने के लिए। तो सबसे पहले देखते हैं कि Angel Broking का जब मेरा अकाउंट क्रिएट हो गया तो मुझे कहां पे जाके लॉगिन करना है और इनकी वेबसाइट में क्या-क्या फंक्शंस मुझे मिलेंगे जो कि मैं कर सकता हूं लॉगिन करने के बाद। सो गाइस, आपको ओपन करना है Angel Broking डॉट कॉम। ये वेबसाइट पे आप आएंगे तो ऊपर आपको लॉगिन की बटन मिलेगी। तो जब आपके पास आईडी पासवर्ड आ जाएगा आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। यहाँ पे यूजर लॉगिन की बटन मिलेगी, इस पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास यूजर आईडी पासवर्ड आया होगा। जब आपका अकाउंट अप्रूव हो जाएगा वो यहाँ पे आपको टाइप करना है। तो जब आप लॉगिन करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके का एक पैनल मिलेगा। अब अपन एक एक करके सारी चीज़ें समझते हैं कि इस पैनल में क्या क्या चीज़ें आपको देखने को मिल रही है। तो सबसे ऊपर देखिए आपको इंडेसेस मिल रहे हैं कि सेंसेक्स का अभी क्या रेट चल रहा है कल के मुकाबले, मतलब कितना ये ऊपर गया है, 1.61% ऊपर है। निफ्टी जो है वो कितना ऊपर नीचे गया है वो आपको ऊपर मिल रहा है। तो जब मार्केट आवर स्टार्ट होते हैं तो अपने आप यहाँ पे आपको सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। अब सबसे पहले यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है पोर्टफोलियो का। अब भैया पोर्टफोलियो क्या होता है, तो आपने सुना होगा लोग बोलते हैं कि भाई मेरे पोर्टफोलियो में इतनी कंपनी है, मेरे पोर्टफोलियो में इतनी कंपनी है। तो पोर्टफोलियो का मतलब ये है कि उस सामने वाले ने किस किस कंपनी में इन्वेस्ट करके रखा है, यानी कि कौन कौन सी कंपनी के शेयर्स लेके रखें। जैसे अभी मेरे पोर्टफोलियो में देखें तो मैंने टेस्टिंग के लिए इक्विटी पोर्टफोलियो आप देखेंगे तो यहाँ पे दिखा रहा है कि 55,421 रुपीज़ के आसपास मेरे पोर्टफोलियो का वैल्यू है।
यानी कि मैंने अलग अलग कंपनीज के शेयर लिए हैं जिसकी कीमत आज की तारीख में इतनी है, जब मैंने खरीदी होगी तब वो कम हो सकती है। तो आप यहाँ पे नीचे आएंगे तो आपको तीन कंपनी की लिस्ट मिलेगी। ये मेरे पोर्टफोलियो में, आप जब नया अकाउंट क्रिएट करेंगे तो आपका पोर्टफोलियो अभी एम्प्टी होगा क्योंकि अभी आपने किसी भी कंपनी के शेयर नहीं खरीदे। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा मैंने एल एन टी के छः शेयर लिए हैं, अभी इसकी वैल्यू चल रही है eight twenty one point eight zero, मतलब एक शेयर की वैल्यू है आठ सौ इक्कीस रुपये। लेकिन जब मैंने लिया था तब इसकी मेरी एवरेज वैल्यू आई थी एट सिक्सटी सेवन। तो इस हिसाब से देखें तो मैंने इन्वेस्ट करे थे five thousand two hundred eight rupees, but आज की तारीख में ये शेयर नीचे है वन परसेंट, तो मेरी वैल्यू कम हो चुकी है। तो मुझे यहाँ पे दिखा रहे हैं प्रॉफिट एंड लॉस में कि भैया मेरे टू सेवेंटी सेवन रुपीज़ जो है मैं अभी लॉस में चल रहा हूँ इस पर्टिकुलर शेयर में। इसी तरह रिलायंस में देखेंगे तो रिलायंस की वैल्यू बता रहा है फिफ्टीन हंड्रेड सेवेंटी फाइव, तो मेरे पास इसके बीस शेयर हैं। तो मैंने जो शेयर खरीदा था वो खरीदा था फोर्टीन ट्वेंटी नाइन के रेट में, मतलब फोर्टीन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन के रेट में मैंने खरीदा, यानी कि मैंने इन्वेस्ट करे थे अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ के आसपास। तो अब जो उसकी करंट वैल्यू है वो है इकतीस हज़ार, यानी कि मैं अभी दो हज़ार नौ सौ रुपये प्लस में हूँ, मेरा अभी प्रॉफिट चल रहा है। अगर आज मैं इसको बेचता हूँ तो मुझे तीन हज़ार रुपये के आसपास मिल जाएंगे। इसी तरह टीसीएस में दिखा देगा कि आपके पास कितनी क्वांटिटी है, अभी क्या रेट चल रहा है, आपने कितने में खरीदा था एवरेज प्राइस और आपने टोटल कितना इन्वेस्ट किया था, आज की तारीख में वो कितने रुपए हो चुके हैं, तो आपको आज की तारीख में कितना प्रॉफिट हो रहा है, कितना लॉस हो रहा है। और ये डे पीएनएल मतलब आज के दिन, सिर्फ आज ही आज के दिन कितने रुपए मेरे बढ़े हैं। तो आज के आज मेरे टीसीएस में जो है सेवेंटी फोर रुपीज़ बढ़े हैं, रिलायंस का शेयर बहुत ऊपर चला गया है आज की तारीख में, तो तेरह सौ रुपये मेरे सिर्फ आज ही आज मैंने कमा लिए। अगर मैं बेचूंगा तो बोल सकते हैं कमा लिए, अगर मैं इसको रखे रहने दूंगा और थोड़े दिन तक तो ये अपने आप प्रॉफिट एंड लॉस जो भी रेट चल रहा होगा उस हिसाब से चेंज होता रहेगा। तो इसी तरह आपको यहाँ पे इक्विटी पोर्टफोलियो में आपके जितने शेयर्स आपने डिलीवरी के लिए लेके रखे वो यहाँ पे मिल जाएंगे। करंट होल्डिंग में आप देखेंगे तो वही चीज़ है कि आपके पास कितने शेयर अभी हैं, तो अभी ये रेट चल रहा है, आपको बेचना है तो यहाँ पे बाय क्लिक करके बेच सकते हैं, जो कि अभी अभी आगे समझेंगे, सारे स्टॉक खरीद के देखेंगे, बेच के देखेंगे, क्या क्या प्रोसेस होती है, अभी ओवरव्यू चल रहा है। इसी तरह ये इक्विटी का पोर्टफोलियो है, ऐसे ही फ्यूचर एंड ऑप्शन का पोर्टफोलियो है, उसमें मैंने कुछ भी नहीं किया है, कमोडिटी का पोर्टफोलियो है, ऐसे आपकी करेंसी का है, म्यूचुअल फंड का है। तो पोर्टफोलियो वाले सेक्शन का मतलब यह है कि अलग अलग सेक्शंस में इक्विटी मतलब आपके डिलीवरी शेयर हो गए, फ्यूचर ऑप्शन अलग चीज हो गई, कमोडिटी, म्यूचुअल फंड, तो किस किस में आपके कितने कितनी होल्डिंग है आज की तारीख में, मतलब कितने रुपए आपके बने हुए हैं वो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। अब देखिए इसके बाद सेकंड ऑप्शन आता है मार्केट का। मैंने इस पे मार्केट पे क्लिक करा तो अब जो मार्केट चल रहा है उस हिसाब से मुझे हर एक शेयर की वैल्यू यहाँ पे पता चलेगी और एक एक चीज़ें मैं देख सकता हूँ। अभी आपको यहाँ पे दिख रहा होगा बहुत सारी चीज़ें आ रही है, कुछ समझ नहीं आ रहा होगा, तो एक एक करके समझेंगे। सबसे पहले मार्केट के अंदर भी आता है वॉच लिस्ट। अब भैया वॉच लिस्ट क्या होता है? अब देखो शेयर तो होते हैं पाँच हज़ार, छः हज़ार, पता नहीं बहुत सारी कंपनीज हैं। अब सबके शेयर आपको लिस्ट में दिखाएंगे तो बहुत दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि उसको इन लोग को भी अपना मॉनिटरिंग करना है, अप डाउन करना है जैसे Share Market चल रहा है। तो ये लोग आपको वॉच लिस्ट का ऑप्शन देते हैं। वॉच लिस्ट का मतलब यह है कि आपको जो जो शेयर्स के प्राइसेस देखना है वो आप यहाँ पे बताते चलो, वो यहाँ पे ऐड हो जाएंगे। तो बस वो पर्टिकुलर शेयर्स के प्राइस आपको दिखेंगे। एक तरह से बोल सकते हो आप उसकी एक लिस्ट बना रहे हो कि भाई मेरे दस पंद्रह शेयर मैंने छांट के रखे थे, मुझे सिर्फ इनके बारे में ही देखना है।
तो यहाँ पे मैंने जो ऐड करके रखे हैं वहाँ पे देख सकते हो। तो अलग अलग आप वॉच लिस्ट बना सकते हो। वॉच लिस्ट थ्री में जो चाहो वो स्टॉक ऐड कर लो। कभी आपको सिर्फ बैंक से रिलेटेड देखना है तो आपने सारे बैंक के स्टॉक यहाँ पे ऐड कर लिए। उसके बाद वॉच लिस्ट टू में आपने दूसरे सेक्टर के कर लिए। इस तरीके से आप अपनी लिस्ट बना सकते हो। तो जब आप लिस्ट पे क्लिक करोगे तो जो जो शेयर्स आपने ऐड करके रखे वो पर्टिकुलर चीज़ें यहाँ पे दिखेंगी। जैसे अब मुझे यहाँ पे मान लो ऐड करना है रिलायंस का शेयर, तो मैं रिलायंस यहाँ ऊपर लिखूंगा तो अपने आप यहाँ पे आ जाएगा रिलायंस। इस पर मैं क्लिक करूंगा तो रिलायंस ऑटोमेटिकली देखिए अब मेरी वॉच लिस्ट टू में आ गया है। तो अब मैं जब भी वॉच लिस्ट टू पे दबाऊंगा तो मुझे ऊपर से नीचे तक सारे शेयर्स दिखेंगे। तो यहाँ पे देखिए रिलायंस है, डीमार्ट है, एचडीएफसी बैंक है, आईसीआईसीआई बैंक है। ऐसे आप जितने चाहें अलग अलग वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं। वॉच लिस्ट का घुमा फिरा के बोले तो एक सिर्फ लिस्ट है आपके लिए कि वन में आपने बैंक रख लिए, टू में आपने इंश्योरेंस कंपनी रख ली। ऐसे आप अलग अलग वॉच लिस्ट में अलग अलग शेयर्स रख सकते हैं। तो अपने आप जब भी मार्केट स्टार्ट होगा आप वॉच लिस्ट खोल के बैठिए, यहाँ पे आपको सारी चीज़ें दिखने लगेंगी। अब देखिए रिलायंस मैंने ऐड कर दिया, अब इसमें दिखा रहा है एलटीपी, मतलब ये अभी अभी का क्या रेट चल रहा है इस रिलायंस का वो यहाँ पे दिख रहा है। तो देखिए ऊपर नीचे हो रहा है, अभी 1579 के आसपास का रेट चल रहा है। तो अगर चेंज देखें तो आज के ही आज के दिन सत्तर पॉइंट्स का चेंज है, यानी कि सत्तर रुपये का इसमें चेंज आया है आज के दिन। अगर परसेंटेज में देखें तो ये बता रहा है फोर पॉइंट सेवन परसेंट का इंक्रीज है। अगर कल मैं इसका शेयर खरीदता और आज इसको बेचता तो मुझे चार परसेंट का जो है इंक्रीज मिल जाता एक ही दिन में। और यहाँ पे जब मैंने रिलायंस पे क्लिक किया तो यहाँ पे फिर देखिए यहाँ पे सारी डिटेल्स आ रही हैं कि अभी क्या रेट चल रहा है। तो जैसे मार्केट चल रहा है अपने आप ये रियल टाइम में चेंज होते रहते हैं। उसके नीचे आपको देखने को मिलेगा कि भैया कितने लोग इसकी बिड लगा रहे हैं, कितने लोग आस्क प्राइस मांग रहे हैं। इसका मतलब यह है कि यहाँ पे बिड क्वांटिटी में ये बता रहा है कि जो लोग खरीद रहे हैं वो क्या रेट पे कितने शेयर्स खरीद रहे हैं। तो रियल टाइम में ये बता रहा है कि चौदह लाख के आसपास लोग इसके शेयर खरीद रहे हैं और अट्ठाईस लाख के आसपास लोग इसके शेयर बेच रहे हैं। तो आस्क प्राइस ये बेचने वाला है, बिड प्राइस आपकी प्राइस है जो भी आप खरीदने के लिए ऑर्डर्स लगाओगे। तो ये सब कुछ ट्रांसपेरेंट होता है। आपने दस शेयर का ऑर्डर लगाया तो यहाँ पे दस दिख जाएगा और वो चला भी जाएगा, क्योंकि इतने सारे लोग ऑर्डर लगा रहे हैं, चौदह लाख के आसपास ऑर्डर्स लगे हुए हैं यहाँ पे। तो इस हिसाब से यहाँ पे दिखता है कि जब आपके खरीदने वाले ज़्यादा हो जाएं, बेचने वाले कम हो जाएं, तो अपने आप प्राइस इंक्रीज होता है। और जब बेचने वाले ज़्यादा हों, खरीदने वाले कम हों, तो वही डिमांड सप्लाई वाला रूल है। तो ये सब एल्गोरिथम से चलता है। तो यहाँ पे ये दिखा रहा है कि चौदह लाख लोग खरीदने के ऑर्डर लगा के बैठे हैं और यहाँ पे अट्ठाईस लाख लोग बेचने के लिए बैठे हैं। तो इनने भाई साहब ने तीन सौ साठ शेयर लगा दिए अभी अभी कि इतने रेट में मुझे बेचना है। तो ये अलग अलग तरीके से जैसे आप ऑर्डर लगाओगे तो यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी के साथ यहाँ टेबल में दिखाता है। तो यहाँ पे आपको सारी क्वांटिटी मिल जाएगी, कौन कितने ऑर्डर लगा रहा है, कौन कितने रेट पे खरीद रहा है, बेच रहा है। तो ये रियल टाइम में चलता रहता है जब मार्केट स्टेबल रहता है। अब उसके साइड में आपको फिर दो बटन दिखेंगी बाय सेल की, ये अभी अपन आगे समझेंगे। उसके बाद यहाँ पे दिखा रहा है ओपन। ओपन मतलब यह है कि आज के दिन ये किस रेट पे ओपन हुआ था। जब साढ़े नौ बजे नौ पंद्रह पे stock market ओपन हुआ तो क्या रेट पे रिलायंस का ओपन हुआ, तो वो यहाँ पे रेट मिल जाएगा। हाई मतलब है कि कितना हाई आज की तारीख में सबसे हाई कितना गया।
तो ये इतने रुपए गया। लो मतलब कम से कम ये कितना गया आज की तारीख में, तो वो यहाँ पे 37 के आसपास बता रहा है। क्लोज कल किस किस रेट पे ये क्लोज हुआ था, कल जब मार्केट क्लोज हुआ था तो ये 1506 पे था, आज ये है 1575 पे चला गया, तो 60-70 रुपए के आसपास ये इंक्रीज हो गया। इसी हिसाब से टोटल वॉल्यूम कितना था इसका, मतलब कितने सारे लोगों ने बिड और आस्क प्राइस लगा के कितनी ट्रेडिंग करी, तो यहाँ पे वो क्वांटिटी दिखाता है। और ऐसे ही परसेंटेज चेंज है, तो इस हिसाब से आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे नीचे ये भी दिखाता है कि 52 वीक में सबसे लो कितना था और सबसे हाई कितना था। तो 52 वीक आप बोल सकते हो एक साल के आसपास है, तो उसमें कितना सबसे ज्यादा हाई गया, कितना सबसे ज्यादा लो गया। तो एक साल के अंदर आप देखें तो ये सबसे कम जो गया था वो 875 रुपीज का गया था और मैक्सिमम एक साल में गया था 1617 रुपए के आसपास, और अभी 1500 के आसपास चल रहा है। तो कम से कम इतना गया था। उस समय अगर आप खरीद लेते तो आज उसकी वैल्यू देख लीजिए कितनी हो जाती। तो ये हिसाब से यहाँ पे ये चीज़ें आती है। नीचे फिर चार्ट आता है कि भाई क्या रेट पे जा रहा था, कौन से मंथ में कितना रेट चल रहा था, वो आपको नीचे मिल जाएगा। तो इस हिसाब से हर स्टॉक की चीज़ें यहाँ पे हैं। अब जैसे मैं HDFC पे क्लिक करूंगा तो अपने आप यहाँ पे साइड में जो राइट साइड में चीज़ें हैं वो चेंज हो जाएंगी। अब उसकी बिड क्वांटिटी दिखा देगा, आस्क क्वांटिटी कितने पे ओपन हुआ, हाई कितना गया आज, अभी क्या रेट चल रहा है। इस हिसाब से आप ये हर स्टॉक की चीज़ें यहाँ पे देख सकते हैं। तो सबसे पहली बात आपको आपकी वॉच लिस्ट बनाना है कि भाई कौन कौन से शेयर मैं रोज देखूंगा, तो आपको यहाँ पे पहले ऐड करना पड़ेगा आपकी वॉच लिस्ट में। फिर वो पर्टिकुलर वॉच लिस्ट में आप क्लिक कर करके उस पर्टिकुलर शेयर के बारे में रियल टाइम में चीज़ें देख सकते हैं। तो ये तो बात हो गई भैया मार्केट की। जब मार्केट स्टार्ट होगा तब ये सारी चीज़ें कर सकते हो। अब जब आपको खरीदना है तो आप बाय पे क्लिक करोगे, सेल पे क्लिक करोगे। बाय सेल अभी अपन आगे समझेंगे। मार्केट के बाद थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है ऑर्डर्स। ऑर्डर्स मतलब ये है कि जब भी आप कोई ऑर्डर लगाओगे तो वो सीधा एक्सचेंज में जाके लगता है। तो यहाँ पे जैसे आपने लगाया कि भाई पंद्रह सौ तीस रुपये का मुझे रिलायंस खरीदना है, मैंने ऑर्डर लगा दिया, तो यहाँ पे दिखाएगा कि अभी ये ऑर्डर पेंडिंग है क्योंकि अभी वो रेट आया नहीं है। जब भी वो रेट आएगा वो ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो ऑर्डर्स बुक में आपको वही चीज़ें मिलेंगी कि आपने कितने ऑर्डर्स लगाए, कितने सेल के लगाए, बाय के लगाए, सारे ऑर्डर्स यहाँ पे आपको देखने को मिलते रहेंगे। उसके बाद ट्रेड बुक में वही है कि कितनी आपने ट्रेडिंग करी नहीं करी, एक तरह से बोल सकते हो स्टेटमेंट हो गया आपका रियल टाइम वाला, जितने ऑर्डर आप रियल टाइम में लगाते जाओगे यहाँ पे दिखाते जाएगा। उसके बाद फोर्थ ऑप्शन आ रहा है एडवाइजरी। तो ये खुद से बताते हैं कि भाई इसमें ये खरीद लो वो खरीद लो, क्योंकि इन लोग का भी कहीं ना कहीं ब्रोकरेज मिलता रहता है, तो ये हमको अभी देखना नहीं है। फंड्स पे जाओगे तो अब भैया जो हम शेयर खरीदेंगे बेचेंगे तो हमको पहले पैसे ऐड करने पड़ेंगे ना। तो ये वॉलेट सिस्टम जैसा सिस्टम होता है, आपका जो सेविंग अकाउंट आपने ऐड करके रखा है उससे आप पैसे पहले इनके वॉलेट में डालोगे, वो वॉलेट से फिर आप खरीद सकते हो बेच सकते हो। फिर जब भी आप खरीदोगे तो आपके वॉलेट से कम हो जाएंगे, जब आप बेचोगे तो इन्हीं के वॉलेट में वापस आ जाएंगे। जिस दिन भी आपको उस वॉलेट का पैसा वापस से आपके बैंक में विड्रॉ करना है तो आप उसको विड्रॉ कर सकते हो। तो यहाँ पे जितना अमाउंट आपको ऐड करना है वो पर्टिकुलर अमाउंट आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो, यूपीआई से, नेट बैंकिंग से। तो जो भी आपने अकाउंट दिया होगा अकाउंट क्रिएशन के टाइम पे, उसी अकाउंट से आप पैसे इसमें ऐड कर पाओगे। तो यहाँ पे वही अकाउंट से आप पैसे ऐड कर सकते हो। यहाँ पे आप अमाउंट लिखोगे, ऐड फंड करोगे, तो जैसे हम वॉलेट्स में पैसे ऐड करते हैं वैसे इसके पर्टिकुलर वॉलेट में पैसे ऐड हो जाएंगे। अब मान लो भैया मेरे पास अभी वॉलेट में पड़े हुए हैं फिफ्टी वन के आसपास। तो अब ये पैसे मुझे निकालना है। अब मुझे, मैं चाहूँ तो इसका तो पहले शेयर्स खरीद सकता हूँ, तो वो वापस से इन्वेस्ट हो जाएंगे और मेरे पोर्टफोलियो में वो शेयर्स दिखने लगेंगे कि भैया मैंने इतना इन्वेस्टमेंट करके रखा है। लेकिन नहीं, अब भैया मैंने शेयर्स बेचे थे, उसकी वजह से मेरे पास वॉलेट में पैसे आ गए, अब मुझे ये पैसे वापस से निकालना है मेरे बैंक अकाउंट में। तो यहाँ पे ऐड फंड के बगल में आ रहा है विड्रॉ, मैं विड्रॉ पे जाऊँगा तो ये दिखा रहा है कि भैया इतने रुपये आप निकाल सकते हो विड्रॉ में, तो इतने रुपये आप चाहो तो अभी के अभी यहाँ पे नीचे आप सबमिट कर दोगे अमाउंट लिख के कितने रुपये आपको निकालना है, तो दो चार घंटे के अंदर ऑटोमेटिकली एनईएफटी हो जाएगा, आईएमपीएस आपके उस पर्टिकुलर बैंक अकाउंट में पैसे वापस से क्रेडिट हो जाएंगे। तो यहाँ पे निकालना और ऐड करना बहुत सिंपल है। जैसे आपको ऐड करना है रियल टाइम में पैसे ऐड हो जाएंगे। जब भी आप विड्रॉ के रिक्वेस्ट दोगे तो शाम को छः बजे तक भी आप देते हो तो आठ बजे तक आपके पास आपके अकाउंट में वो पैसे क्रेडिट हो जाएंगे। तो वो बात तो है ही नहीं कि यहाँ पे पैसे पड़े हैं वो विड्रॉ कैसे करूँ। तो वही है कि वॉलेट से आपको खेलना हो तो आप शेयर खरीदो बेचो खरीदो बेचो, जिस दिन लगे नहीं अब ठीक है बस बाहर निकलना है तो अपना पूरा पैसा वापस से अपन ने विड्रॉ कर लिया अपने बैंक अकाउंट में। तो ये फंड्स वाले सेक्शन में हो जाता है। अब रिपोर्ट वाले सेक्शन में आपको सारी रिपोर्ट्स देखने को मिलेंगी। अब रिपोर्ट्स भी बहुत सारी होती हैं कि आपके पास कितने शेयर्स पड़े हैं, कितना शेयर आपने बेचा खरीदा, उसमें ब्रोकरेज कितनी लगी, क्या उसमें टैक्सेस लगे, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलती हैं। तो रिपोर्ट वाले सेक्शन में आप सब कुछ देख सकते हो, लेजर देख सकते हो, फंड ट्रांजैक्शंस देख सकते हो, डीपी ट्रांजैक्शन देख सकते हो, यानी कि आपके जो Depository Participant जो आपका आपका जो DMAT Account है उसमें कितने क्रेडिट हुए हैं, कितने डेबिट हुए हैं। जैसे मैं डीपी पे क्लिक करता हूँ, अब ये पूछेगा डेट बताओ, मैंने डेट गो कर दिया। अब ये पर्टिकुलर रिपोर्ट निकाल के लाएगा कि भैया मेरे उसमें DMAT Account में कब कब कितने कितने शेयर्स ऐड हुए। तो देखो एचडीएफसी के शेयर ऐड हुए कि मैंने थर्टी शेयर पहले तो क्रेडिट करे, फिर मैंने उसको बेच दिया, तो उस हिसाब से ये दिखा रहा है क्रेडिट हुआ डेबिट हुआ। फिर उसके बाद मैंने एल एन टी का शेयर मैंने खरीदा, छः मैंने खरीदे और छः अभी रखे हुए हैं, मैंने इसको बेचा नहीं है, तो मेरे क्लोजिंग बैलेंस में सिक्स आ रहा है। लेकिन एचडीएफसी में अभी कुछ नहीं आ रहा क्योंकि मैंने तीस शेयर खरीदे थे, थोड़े दिन बाद उसको बेच दिया था। इसी तरह रिलायंस के मैंने कितने शेयर खरीदे, कौन सी डेट में वो क्रेडिट हुए डीमैट में, कब मैंने बेचे, और अभी मेरा क्लोजिंग बैलेंस रिलायंस का कितना चल रहा है वो दिखेगा। तो यहाँ पे आप सारी चीज़ें देख सकते हो। तो यहाँ पे अलग अलग ट्रांजेक्शन्स हैं, पीएनएल स्टेटमेंट है कि भैया आपने टोटल जो है वो कितना कमाया, कितना लॉस हुआ एक पर्टिकुलर साल में, एक पर्टिकुलर मंथ में, उसका ये पूरा स्टेटमेंट निकाल के ले आएंगे कि भैया मैंने इतने खरीदे थे, इतने बेचे, इतने का लॉस हुआ, इतने का प्रॉफिट हुआ, तो टोटल क्या रहा, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। तो मेन काम तो सिंपल ये होता है कि भाई पोर्टफोलियो में हमको देखना है कितनी हमने कंपनीज में शेयर लेके रखे हैं, क्या वैल्यू आज की चल रही है। मार्केट में हम देखेंगे कि भैया क्या मार्केट का रेट चल रहा है, किस रेट पे अभी शेयर चल रहा है, हमको खरीदना है कि बेचना है, वो सारी चीजें यहाँ पे मिल जाएंगी। तो ये तो बात हो गई थी Angel Broking की। अब बात करते हैं Zerodha की। Zerodha में अगर आपका अकाउंट एक्टिवेट हो गया है तो अब इनकी वेबसाइट कैसी दिखेगी, इनकी वेबसाइट पे क्या क्या फंक्शंस है, वो भी अपन फटाफट देख लेते हैं। सो गाइस, जब आपका Zerodha में अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा तो आपके पास एक मेल आ जाएगा, उसमें आपके पास लॉगिन डिटेल्स आ जाएंगी, यूजर नेम एंड पासवर्ड। अब या तो वो यूज़र नेम पासवर्ड आप लिख के Zerodha की मोबाइल ऐप डाउनलोड करके उसमें लॉगिन कर लीजिए, या आप वेबसाइट पे भी लॉगिन कर सकते हैं। तो अपन मोबाइल ऐप तो आगे समझेंगे, अभी वेबसाइट में देख लेते हैं हमको क्या क्या फीचर्स मिलते हैं। तो यहाँ पे आप जब वेबसाइट पे आएंगे तो यहाँ पे आपको मेन्यू मिलेगा, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको तीन चार अलग अलग चीज़ें मिलेंगी।
जिसमें एक है काइट। काइट का मतलब यह है ये इनका ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ से इन लोगों ने अलग अलग सेक्शंस डिवाइड करे हुए हैं। तो काइट के अंदर आप सेल कर पाएंगे, बाय कर पाएंगे और आप मिनिमल जो रिपोर्ट्स देख पाएंगे। लेकिन अगर आपको रिपोर्टिंग अच्छे से देखना है, एनालिटिक्स देखना है अच्छे से, तो उसके लिए इन लोगों ने कंसोल बनाया। तो दोनों के अलग अलग लॉगिन है एक तरह से देखें तो आपको जब ट्रेडिंग करना है तो आप काइट में लॉगिन करेंगे, जब आपको रिपोर्ट्स देखना है, फंड ऐड करना है, विड्रॉ करना है तो आप कंसोल में जाएंगे। तो अभी अपन काइट में जाते हैं। तो काइट में आने के बाद यहाँ पे ये बोलेगा लॉगिन टू काइट। तो काइट में लॉगिन करते समय हमसे ये पूछेगा यूजर आईडी और पासवर्ड। तो जब यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो इनका ये काइट पैनल ऐसा है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर ये दिखा रहा है कि भैया निफ्टी क्या चल रहा है, सेंसेक्स कितना चल रहा है। तो ये रियल टाइम में जैसे मार्केट अभी चल रहा है उस हिसाब से ये दिखा रहा है। इसी तरह इसके नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे इन लोगों ने लिस्ट दी है, जैसे वहां पे वॉच लिस्ट थी ऐसे यहाँ पे भी ये वॉच लिस्ट है। यहाँ पे आप नीचे जूम करेंगे तो देखिए आ रहा है वन टू थ्री फोर फाइव। तो ये जो है इनके अलग अलग पांच वॉच लिस्ट आप बना सकते हैं, जैसे आप वहां पे भी बना पा रहे थे। इस तरीके से ये शेयर्स आपको यहाँ पे दिखाता रहेगा क्या उसकी वैल्यू चल रही है क्या नहीं है। उसके बाद यहाँ पे इक्विटी के अंदर आपको दिखाएगा कि आपके पास मार्जिन कितना है। मार्जिन मतलब आपका अभी वॉलेट बैलेंस कितना है जितना आप यूज कर सकते हो। तो इसके अंदर अभी मैंने कोई भी शेयर नहीं खरीदा है, तो यहाँ पे ये दिखा रहा है नीचे कि आपके अभी डीमैट में कोई भी शेयर नहीं है। अगर कोई शेयर होता तो यहाँ पे मेरे पोर्टफोलियो बन जाता और पोर्टफोलियो के अंदर वो बताता कि भैया आपके पास इतने शेयर हैं, ये अभी वैल्यू चल रही है, इतनी क्वांटिटी है। तो इस तरीके से ये डैशबोर्ड वाला पेज है। यहाँ पे जैसे मुझे आईसीआईसीआई बैंक को बाय करना है तो यहाँ पे यहीं पे ऑप्शन दे रहा है बाय का, सेल का। उसके बाद यहाँ पे मार्केट डेप्थ, इस पे मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पे वही आ जाएगा कि बिड क्वांटिटी कितनी चल रही है, अभी आस्क क्वांटिटी कितनी चल रही है, ये ओपन कितने में हुआ था, हाई कितना गया था, क्लोज कितना हुआ था। तो जो जो सारी चीज़ें हमको किसी स्टॉक के बारे में देखना है वो सारी चीज़ें यहाँ पे हमको मार्केट डेप्थ में मिल जाएगी। इसी तरह चार्ट पे क्लिक करेंगे तो चार्ट आ जाएगा, चाहूँ तो मैं इसको यहाँ से डिलीट कर सकता हूँ। तो ये इनका डैशबोर्ड सेक्शन हो गया। जब मैं कोई बाय या सेल ऑर्डर लगाऊंगा तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे ऑर्डर्स वाले सेक्शन पे मिल जाएगी। उसके बाद जब भी हम कोई बाय कर लेंगे, जब हमारे पास वो आ जाएगी सारे शेयर्स, तो वो होल्डिंग में आपको दिखाने लगेगा कि मेरे पास मेरे DMAT Account में ये सारे शेयर्स हैं। होल्डिंग्स मतलब आप बोल सकते हो ये मेरा पोर्टफोलियो हो गया कि मेरे पास कितने शेयर कितनी क्वांटिटी के हैं और आज की तारीख में उस सारे शेयर्स के क्या प्राइस चल रहा है। उसके बाद पोजीशंस में वही दिखाएगा कि जो भी आपकी पोजीशंस है किसी शेयर्स के बारे में वो क्या है। तो यहाँ पे सिंप्लीफिकेशन के साथ है, सारी चीज़ें बिल्कुल सिंप्लीफाइड हैं, लाइट वेट हैं। उसके बाद फंड्स में आप जाओगे तो फंड्स में वही आपको दिखा देगा कि आपके पास कितना वॉलेट बैलेंस है, कितना पैसा आप निकाल सकते हो, लगा सकते हो, सारी चीज़ें। सो गाइस ये तो बात हो गई वेबसाइट्स की। अब देख लेते हैं मोबाइल ऐप इनकी कैसे काम करती है और मोबाइल ऐप पे आप अपना बाय कैसे करना है, सेल कैसे करना है वो भी देख लेते हैं। तो पहले अपन देखेंगे Angel Broking की मोबाइल ऐप, उसके बाद देखेंगे Zerodha की mobile app. So guys Angel Broking की ऐप को इंस्टॉल करने के लिए आपको प्ले स्टोर पे आना है, लिखना है Angel Broking. तो Angel Broking की ऐप आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल करना है। तो ये ऐप आपसे लॉगिन आईडी पासवर्ड मांगेगा, तो आपके पास जब एक्टिवेट हुआ होगा आपका अकाउंट तब आपके पास ये डिटेल्स आई होंगी, तो वो आप उसमें एंटर करेंगे। उसके बाद ये आपको पैनल मिलेगा। तो जैसा हमने देखा था कि वेबसाइट पे हमको पैनल मिला था वैसा ही ये पैनल है। यहाँ पे आपको वॉच लिस्ट मिलेगी जहाँ पे आपके शेयर्स आप ऐड कर सकते हो। कोई भी नया शेयर आपको ऐड करना है तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पे वो शेयर का नाम लिखना है, नाम लिख के ओके करेंगे तो वो पर्टिकुलर शेयर जो है वो ऐड हो जाएगा।
आपको जिस भी एक्सचेंज का स्टॉक यहाँ पे ऐड करना है उस पर आप क्लिक करेंगे तो वो पर्टिकुलर स्टॉक आपके वॉच लिस्ट में ऐड हो जाएगा। ऊपर आपको इंडाइसेस दिख रहे हैं, निफ्टी क्या चल रहा है, सेंसेक्स क्या चल रहा है। तो इस तरीके से यहाँ पे आप जितने चाहें वॉच लिस्ट बना सकते हैं। वॉच लिस्ट के बाद आपको नीचे मिलेगा पोर्टफोलियो। पोर्टफोलियो वही चीज़ है जो हमने वेबसाइट पर देखी थी कि भैया कौन से शेयर मेरे पास हैं, तो ये ऊपर दिखाता है टोटल आपकी इतनी वैल्यू है, टोटल आपका प्रॉफिट और लॉस जो है वो तीन हज़ार दो सौ के आसपास का है और आज ही आज तेरह सौ रुपये का आपका प्रॉफिट हुआ है। सो अब मुझे जैसे आई सी आई सी आई बैंक का शेयर खरीदना है तो यहाँ पे मैं वॉच लिस्ट में देख सकता हूँ कि भैया क्या रेट चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे वही टेबल आ गया, कितने लाख लोग इसको खरीद रहे हैं, कितने लाख लोग इसको बेच रहे हैं। तो यहाँ पे दिखा रहा है नीचे पंद्रह लाख ऑर्डर लगे हुए हैं खरीदने के और सत्तर लाख से ज़्यादा ऑर्डर लगे हैं इसको बेचने के। तो यहाँ पे क्वांटिटी दिख रही है, ये जो ऑर्डर है पंद्रह लाख ये टोटल ऑर्डर्स हैं, बट एक ऑर्डर के अंदर देखो एक हज़ार शेयर भी हैं, दो शेयर भी हैं, उन्नीस शेयर भी हैं, तो अलग अलग प्राइस पे अलग अलग शेयर हैं। तो इस तरीके से इतने लाख लोग इतने ऑर्डर लगे हुए हैं बेचने के और खरीदने के। इसके नीचे आएंगे तो देखो लिखा है ओ, ओ मतलब ये ओपन कितने पे हुआ था, ये 344 पे ओपन हुआ था, 345 का अभी रेट चल रहा है। ये हाई कितने पे गया तो 352 का हाई गया, मतलब आज 352 गया था। और लो कितना गया, 340 के आसपास ये लो गया है। और ये कल क्लोज कितने पे हुआ था, ये 336 पे कल क्लोज हुआ था। अगर कल मैं खरीदता आज बेचता तो दस रुपये एक शेयर पे मैं कमा सकता था, 100 शेयर भी खरीदता तो हज़ार रुपये के आसपास कमाई होती। लेकिन भैया ये लक है, कल आज आज अगर ये नीचे होता तो मेरा लॉस भी हो सकता था। तो ये लक पे भी डिपेंड करता है। तो इस हिसाब से आप ये हर शेयर के बारे में देख सकते हो। अब आपको जैसे ये शेयर खरीदना है तो सबसे पहले तो आपके पास वॉलेट में उतने पैसे होना चाहिए। तो फंड्स में जाके पहले तो पैसे ऐड करो, ऐड फंड में वॉलेट में पैसे ऐड करो, तो सेविंग अकाउंट से यहाँ पे पैसे ऐड हो जाएंगे, सेविंग अकाउंट का काम खत्म। अब यहाँ से हम खरीदना चालू करेंगे। तो वॉच लिस्ट पे आते हैं, शेयर पे जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आता है बाय सेल। बाय पे मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पे पूरी एक विंडो खुलेगी। ये पूछेगा भैया कितनी क्वांटिटी के खरीदना है, क्या प्राइस पे खरीदना है, कौन सा टाइप है। तो ये अगर क्विक बाय करना है, मुझे फटाफट जल्दी से जल्दी करना है, तो यहाँ पे मैं क्विक बाय दबा दूंगा तो जो भी ऊपर लिखा है वो हो जाएगा। अपन चलते हैं डिटेल्ड ऑर्डर पे। डिटेल्ड ऑर्डर पे गए तो यहाँ पे सारी चीज़ें दिखाई जाएंगी कि आईसीआईसीआई बैंक आप NSE में खरीद रहे हो, ये रेट चल रहा है, आपकी लिमिट्स कितनी है। तो देखो ऊपर लिखा हुआ है 51,000 मेरे वॉलेट का बैलेंस है, इतना मैं अभी खरीद सकता हूँ। उसके बाद यहाँ पे नीचे आओगे तो यहाँ पे अलग अलग ऑर्डर टाइप मिलेंगे। तो मैं आई पे क्लिक करता हूँ। तो अब यहाँ पे सबसे पहले पूछेगा भैया क्वांटिटी, कितनी क्वांटिटी का खरीदना चाह रहे हो बॉस। मैं बोलूँगा 100, मुझे 100 क्वांटिटी खरीदना है। तो ये 34,500 के आसपास का खेल हो गया। लेकिन नहीं भैया इतना तो पैसे ही नहीं है, लेकिन नहीं हमको तो सिर्फ एक ही खरीदना है। तो 345.75 का भी रेट जो चल रहा था वो उसमें आप ले सकते हो। अब इस हिसाब से यहाँ पे आप खुद से प्राइस सेट भी कर सकते हो कि भैया अभी प्राइस चल रहा है 345 का, लेकिन मुझे खरीदना है 340 में, तो मैं यहाँ पे 340 लिख सकता हूँ। ये मेरे ऊपर है, कोई मुझे नहीं रोक सकता। 345 का रेट चल रहा है, 340 में मुझे खरीदना है। अब यहाँ पे पूछ रहा है प्रोडक्ट टाइप, अब ये पूछ रहा है कि कौन से टाइप में खरीदना है। डिलीवरी मतलब ये शेयर मैं खरीदूंगा, इसकी मुझे डिलीवरी मिलेगी, मेरे DEMAT Account में ये जाके रखा जाएगा। लेकिन अगर मैं इंट्राडे करता हूँ तो मुझे कोई डिलीवरी नहीं मिल रही, मैं सिर्फ प्राइजेस में खेल रहा हूँ कि आज इतना प्राइस था तो मैंने सुबह 9 बजे खरीदा और साढ़े तीन, तीन बजे के आसपास जब भी मुझे उससे ज़्यादा प्राइस मिल गया मैं बेच दूंगा, अगर मुझे वो प्राइस नहीं मिला तो मुझे लॉस में बेचना ही पड़ेगा, और मैं बेचूंगा नहीं तो वो अपने आप बिक जाएगा जो भी रेट चल रहा होगा। वो भी अभी हम आगे करके देखेंगे। तो अभी हम डिलीवरी में चलते हैं कि हमको तो भैया डिलीवरी चाहिए। अभी पूछ रहा है ऑर्डर टाइप लिमिट है कि मार्केट है। लिमिट का मतलब हो गया कि मैं खुद बता रहा हूँ कि मुझे इतने में खरीदना है। अगर मैंने मार्केट दबा दिया तो अब मुझसे ये प्राइस नहीं पूछेगा, जो भी मार्केट का प्राइस चल रहा होगा उस प्राइस में ये अपने आप खरीद लेगा। तो मुझे तो भैया लिमिट देना है, मार्केट में थोड़ी खरीदना। तो यहाँ पर मैं लिमिट देता हूँ 340 लगा देता हूँ, इतने में मुझे खरीदना है। मुझे पता है 340 जाने नहीं वाला क्योंकि आज ये सबसे लो गया है, लेकिन हो सकता है चला जाए, एक घंटा भी बचा है मार्केट क्लोज होने में। अब वैलिडिटी है, वैलिडिटी में मुझे डे ही रखना है, मतलब आज के दिन भर का रखना है। अब ये डिस्क्लोज क्वांटिटी है, आप कितना वहाँ पे दिखाना चाहते हो, जो टेबल चल रहा है ना उस टेबल में कितना आप दिखाना चाहते हो। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे सारी चीज़ें सेट हो गई हैं। एक क्वांटिटी खरीदना है, 340 का मैं खरीदूंगा, डिलीवरी लूंगा, लिमिट ऑर्डर लगाया है क्योंकि मैंने खुद रेट बताया है, वैलिडिटी एक दिन की है, डिस्क्लोज क्वांटिटी में मुझे कुछ नहीं लिखना है, जितनी क्वांटिटी है उतनी जान दो। अब मैंने सबमिट करा, सबमिट करा तो देखो यहाँ पे बता रहा है वापस कंफर्मेशन कि भैया 345 का रेट चल रहा है, बाय कर रहे हो एक क्वांटिटी 340 में, डिलीवरी है, लिमिट ऑर्डर है और दिन भर के लिए लगा रहेगा। जैसे ही आप कंफर्म करेंगे तो अब ऑर्डर्स वाले सेक्शन में आपको वो पर्टिकुलर ऑर्डर मिल जाएगा। देखिए सबसे ऊपर ये आ रहा है, मेरा ऑर्डर पेंडिंग चल रहा है तीन सौ चालीस रुपये का। तो यहाँ पे ये ऑर्डर लग गया है कि तीन सौ चालीस रुपये का मैंने ऑर्डर लगा दिया है। अगर आई सी आई सी बैंक साढ़े तीन बजे तक तीन सौ चालीस पे जाता है तो मुझे इसकी डिलीवरी मिल जाएगी, मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा, और नहीं मिलती है तो ये ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा। तो मैं चाहूँ तो जितने ऑर्डर लगा दूं, भले ही वो रेट आए नहीं आए, अपने आप सब कैंसिल हो जाएंगे। तो यहाँ पे ऑर्डर लगाने का कोई पैसा नहीं है, कैंसिल होने का कोई पैसा नहीं है। जब तक ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होगा, जब तक वो पर्टिकुलर प्राइस हिट नहीं होगा, तब तक आपको कुछ मिलेंगे नहीं पैसे, मतलब आपके पैसे डेबिट भी नहीं होंगे और आपको उसकी डिलीवरी भी नहीं मिलेगी। अब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था बट वो एक रिकॉर्डिंग खराब हो गई, उसके चक्कर में मेरा एक ऑर्डर लग गया, यह मैं रिकॉर्ड कर चुका था, इसलिए ये सेकंड एग्जीक्यूट दिखा रहा है। अब जैसे मुझे इसका प्राइस इंक्रीज़ करना है, मुझे पता है 340 में तो ये क्या ही जाने वाला है आज, क्योंकि मिनिमम गया था, तो मैं कैंसिल कर सकता हूँ ये ऑर्डर। तो मैं कैंसिल कर दूंगा, तो मैंने खुद से इसको कैंसिल कर दिया। अब अगर ये जाएगा भी 340 तो मुझे नहीं मिलेगा। अगर मैं चाहूँ तो इसको मॉडिफाई कर सकता हूँ, तो मैं मॉडिफाई पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे अब मैं वापस से बता सकता हूँ कि भाई 344 का रेट चल रहा है, तो 344 का रेट चल रहा है, मैंने 340 लगाया, मैं बोलूँ नहीं अब चलो 343 लगा देते हैं, कभी आ गया तो ले लेंगे, तो मैं इसको सबमिट कर दूंगा तो वापस से ये सबमिट हो जाएगा और ये ऑर्डर मेरा मॉडिफाई हो जाएगा। तो अब 343 में वही पर्टिकुलर ऑर्डर मेरा मॉडिफाई हो जाएगा। यहाँ पे देखिए 343 का जो ऑर्डर है मेरा वो वापस मॉडिफाई हो गया, वही ऑर्डर मेरा चेंज हो गया। अब 343 अगर आता है तो मुझे मिल जाएगा, मैं इसको रिफ्रेश करके देखता रहूँगा। अगर ये रेट हिट हो गया तो ये एग्जीक्यूट हो जाएगा। जैसे नीचे देखो ये एग्जीक्यूट लिखा हुआ है। जब ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा तो नीचे देखो यहाँ पे ऐसा ऑर्डर आएगा कि आपका एग्जीक्यूट हो गया है ऑर्डर, मतलब इतने रुपये आपके अकाउंट से कट चुके हैं और ये ऑर्डर आपके एक्सचेंज में एग्जीक्यूट हो गया। अब आप इसको वापस नहीं ले सकते, कैंसिल नहीं कर सकते, मॉडिफाई नहीं कर सकते, आपका काम हो गया इसको खरीदने का। अब बाकी काम एक्सचेंज का बचा जो आपको दो दिन में लाके आपको उसकी डिलीवरी आपके DMAT Account में लाके रख देगा। अब आपको जब बेचना हो बेचो, चाहो तो कल बेचो, चाहो तो दस दिन बाद बेचो, चाहो तो दस साल बाद बेचो, ये आपके ऊपर है, क्योंकि आपने इसकी डिलीवरी ले ली, वो आपके DMAT Account में रखा हुआ है। ऑर्डर लगाने का पैसा नहीं है जब तक ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं हो, लेकिन जो भी आप ऑर्डर लगाओगे तो ये ट्रेडिंग अकाउंट वाला पहले ये देखेगा कि इतने रुपये आपके पास हैं भी कि नहीं। अब जैसे मैं दस क्वांटिटी लगा रहा हूँ सोलह सौ रुपये की, तो सोलह हज़ार रुपये पहले तो मेरे पास होना चाहिए, तभी ये ऑर्डर सबमिट होगा। अगर पैसे ही नहीं रहेंगे तो ये ऑर्डर ही कैंसिल हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको पहले इतने अमाउंट तो चाहिए, भले ही वो एग्जीक्यूट नहीं हुआ, बट ये तो चाहेगा ना कि कभी हो गया तो पैसे तो मिल जाएं। तो इतना रुपये पहले आपके पास अकाउंट में होना चाहिए तभी ऑर्डर लगेगा, भले ही वो एग्जीक्यूट हो या ना हो। नहीं होगा तो वो पैसे कहीं नहीं जा रहे, वो आपके पास ही हैं, वो आप दूसरे ऑर्डर में काम कर लो। तो भैया ये तो बात हो गई खरीदने की। अब बेचने का क्या सिस्टम है? बेचने का भी सेम सिस्टम है। जब आप यहाँ पे बाय दबा रहे थे, आपको यहाँ पे सेल दबाना है। तो पहली बात तो वो शेयर आपके पास होना चाहिए। अब देखो जैसे मेरे पास IRCTC का शेयर नहीं है, लेकिन अब मैं इसको बेचने जा रहा हूँ, है ही नहीं तो बेचूंगा कैसे। लेकिन अब ये ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है, इनकी जिम्मेदारी बनती है मुझे रोक दें, क्योंकि मेरे पास तो है ही नहीं। तो मैंने बोला एक शेयर मैं बेचने जा रहा हूँ, तो मैं गया IRCTC का जो ऑर्डर है इसको बेचने जा रहा हूँ, मैं एक शेयर मैं बेचूंगा, लेकिन मेरे पास ये शेयर है ही नहीं मेरे DMAT Account में, तो ये इसकी जिम्मेदारी है। मुझे बेचना है तो देखो यहाँ पे भी वही वही ऑप्शन है कि क्या क्वान्टिटी में बेचना है, क्या रेट पे बेचना है। अभी भैया ये रेट चल रहा है, क्या इसी पे बेचोगे? मैंने बोला नहीं भैया मैं तो तेरह सौ पे बेचूंगा। तो तेरह सौ जब भी जाएगा मेरा ऑर्डर लग जाए, मतलब मैं थोड़ा मैक्सिमम में बेचूंगा। अभी बारह सौ साठ के आसपास चल रहा है, मुझे थर्टीन हंड्रेड में बेचना है। तो मैंने यहाँ पे अमाउंट लिख दिया कि मैं ज़्यादा में बेचूंगा, एक क्वांटिटी बेचूंगा। वो पूछेगा कौन सा ऑर्डर टाइप है, डिलीवरी है, यानी कि मेरे DMAT Account से उठाओ और इसको बेच दो। और मैंने बता दिया कि भैया ये लिमिट ऑर्डर है, क्योंकि मुझे मार्केट रेट से नहीं बेचना है, मैं खुद इसकी लिमिट बता रहा हूँ, और वैलिडिटी मेरी दिन भर की है, और डिस्क्लोज क्वांटिटी में मुझे कुछ देना ही नहीं है कि जो भी है वो चला जाए। अब मैं इसको करूँगा सबमिट। अब ये ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म की जिम्मेदारी बनती है कि ये चेक करे मेरे पास है भी कि नहीं, क्योंकि इसने ये खोल के तो दे दिया कि भैया बेचो। अब मैंने करा सबमिट। अब ये आ गया कि भाई POA। अब देखो क्या होता है कि अगर कोई भी आपको आपके DMAT Account से शेयर बेचना है तो आपको एक POA देना पड़ता है, पावर ऑफ अटर्नी। तो ये पहले चलता था, आपको कोरियर से सबमिट करना ही पड़ता था, लेकिन आजकल क्या हो गया है, जब भी आप बेच रहे हो तो यहाँ पे बस आपको आई एक्सेप्ट करना है। तो यहाँ से आपका कंसेंट ले लिया कि आप बेचना चाह रहे हो, तो बिना POA, मैंने ये POA सबमिट नहीं किया है, लेकिन उसके बाद भी मैं इसको बेच पाऊंगा। तो आजकल अभी नई फैसिलिटी आ गई है एक्सचेंज की तरफ से कि आप हर बार जब भी बेचो बस आपको यहाँ पे आई एक्सेप्ट करना है, तो बिना POA भी ये ऑर्डर आगे निकल जाएगा। मैंने बोला ठीक है भैया आई एक्सेप्ट। तो ये तो यहाँ तक आ गया कि भाई ये कंफर्म स्क्रीन है, यहाँ पे बता रहा है IRCTC आप बेचना चाह रहे हो, आप डिलीवरी बेचना चाह रहे हो, प्राइस तेरह सौ को लगा दिया है, तेरह सौ आएगा तो बिक जाएगा। भाई बिक तो जाएगा, मेरे पास तो है ही नहीं। तो मैंने बोला चलो अच्छी बात है, बिक रहा है तो बिक जाए। मैंने किया कन्फर्म।
तो मैंने कंफर्म दबाया तो अब ये गए भैया चेक करने कि भाई इनके पास तो था ही नहीं, बेचने कैसे आ गए। तो अब इसने बता दिया कि भाई order rejected, insufficient fund for this transaction, shortfall amount है। ये नीचे तो कुछ भी बता रहे हैं बट कहीं ना कहीं इनको भी पता है कि मेरे पास वो शेयर था ही नहीं तो मैं बेचूंगा कैसे। तो देखो ऑर्डर्स में आओगे, ऑर्डर तो लगा, ये बाकायदा एक्सचेंज तक नहीं गया। देखो एक्सचेंज ऑर्डर नंबर 0 है, ये ब्रोकर ऑर्डर नंबर दिखा रहा है। तो ब्रोकर ने अपने लेवल में चेकिंग करी कि मेरे पास आईआरसीटीसी था भी कि नहीं DEMAT Account में, उसने बोला नहीं था। तो ब्रोकर ने अपने लेवल पे उसको रोक दिया, वो आगे नहीं जाने दिया, क्योंकि अगर वो एक्सचेंज पे लग जाता तो ब्रोकर को तो पैसे देने पड़ते, ऑर्डर देना पड़ता, बट मुझसे वो ले नहीं पाता। इस तरीके से आप ऑर्डर लगा सकते हैं। तो पहली बात तो शर्त यही है कि आपके पास वो पहले तो होना चाहिए, तब तो बेचोगे। अब मान लो आईआरसीटीसी नहीं था, लेकिन आईसीआईसी तो मैंने अभी अभी खरीदा है। अब ये खरीदा है, ये डिलीवरी में खरीदा है, आज खरीदा है, 2 दिन बाद मेरे DEMAT Account में आएगा। अगर मैं इसको कल बेचूंगा तो ये बोल सकते हो कि मैंने डिलीवरी ली थी कल और आज इसको बेच दिया, तो डीमेट तक नहीं आया लेकिन ये बिक जाएगा, क्योंकि ये इनको पता है ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म को कि इसने खरीदा था तो आएगा तो सही। एक्सचेंज पे भरोसा इनको पूरा पूरा है कि एक्सचेंज 2 दिन बाद वो शेयर देगा तो बाद में ये बेच सकता है। लेकिन अब मैं इसको कल भी बेच सकता हूँ, चाहूँ तो इसको आज अभी अभी भी बेच सकता हूँ। अगर मैं इसको अभी बेचने गया तो ये इंट्राडे का ऑर्डर बन जाएगा। इंट्राडे क्या होता है, आज ही खरीदो आज ही बेचो। तो जब हम यहाँ पे खरीद रहे थे तब यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा था कि आपको ये डिलीवरी लेना है कि इंट्राडे वाला ऑर्डर करना है। तो देखो इंट्राडे का ऑप्शन आ रहा था, जब मैंने इंट्राडे पे क्लिक करा तो अब ये यहाँ पे बोलता है all intraday positions are squared off 15 minutes before market closure. मतलब ये है कि जो भी आप खरीदोगे अगर आप उसको आज के आज नहीं बेचते हो तो वो अपने आप 15 मिनट जब भी एक्सचेंज बंद होता है उसके 15 मिनट में जो भी रेट चल रहा होगा ये ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म अपने आप वो ऑर्डर लगा देगा। तो मैंने इसको ट्राई करके देखा था, तो मैंने 10 बजे ऑर्डर लगाया और मैंने उसको बेचा ही नहीं, और ऑर्डर मैंने इंट्राडे लगाया। तो जब भी इंट्राडे आपको करना है, खेलना है, तो यहाँ पे ऑर्डर टाइप में इंट्राडे आपको लगाना है पहली बात तो। तो आप यहाँ पे क्वांटिटी लिखोगे 1, बोलोगे मुझे इतने में खरीदना है, मैंने इंट्राडे लगा दिया, अब मैंने खरीद लिया, अब इसकी डिलीवरी नहीं मिलेगी, लेकिन जब भी मार्केट क्लोज होगा अपने आप ये ऑर्डर मुझे बेचना है, आपको खरीदना भी है बेचना भी है। अगर आप नहीं बेचते हो तो अपने आप वो बिक जाएगा जो भी मार्केट रेट चल रहा होगा 3:30 बजे से 15 मिनट पहले। तो ये ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म वाला खुद से ऑटोमेटिकली एक ऑर्डर लगा देगा कि भाई जो भी रेट चल रहा है इसको बेचो, क्योंकि इसने खुद ऑर्डर बेचने का नहीं लगाया। इंट्राडे का मतलब ही है कि आज ही खरीदो आज ही बेचो, नहीं बेचोगे तो ये खुद ही बिकवा देंगे जो भी रेट चल रहा होगा। तो अब मैं चाहूँ तो 345 के रेट पे मैंने खरीदा था, इसको बेचूंगा, लेकिन अगर मैं इसको आज ही बेचूंगा तो ये इंट्राडे माना जाएगा और 40 रुपये मेरे फालतू के ब्रोकरेज लग जाएगी, क्योंकि मैंने इसको पहले ही दिन बेच दिया। इसको कल बेचता तो 40 रुपये नहीं लगते, क्योंकि डिलीवरी पे ब्रोकरेज ज़ीरो है। तो डिलीवरी बोल के तो ले लिया और डिलीवरी बोल के वापस बेच भी रहा हूँ, लेकिन इसको पता है कि ये तो इंट्राडे हो गया, तो 40 रुपये की ब्रोकरेज फालतू की चली जाएगी क्योंकि मैं इसको आज ही बेच रहा हूँ। तो चलो बेच लेते हैं, और ये कल बेचता तो ब्रोकरेज बिल्कुल भी नहीं लगती और कल भी बेच सकता था मैं।
अब मैं जाता हूँ, मैं बोलूँगा भैया आई सी आई सी बेचना है, क्या रेट चल रहा है, थ्री फोर्टी थ्री का रेट चल रहा है। तो पहली बात तो वो बीस रुपये तो गए, ऊपर से दो रुपये और कम हो गए यहाँ पे, तो मेरे तो ज़्यादा मतलब पच्चीस तीस रुपये का नुकसान हो जाएगा इसको बेचने का। लेकिन आपको दिखाना है तो लोग बेचते हैं। तो अब देखो बेचते समय भी यहाँ पे ना और ऑप्शंस आते हैं, यहाँ पे स्टॉप लॉस भी आता है। यहाँ पे आप खुद से लगा सकते हो कि इतने प्राइस पे ही मुझे बेचना है, तो जब भी वो प्राइस जाएगा उसी प्राइस पे वो बिकेगा, नहीं जाएगा तो नहीं बिकेगा, क्योंकि डिलीवरी है तो ज़रूरी नहीं है बेचना ही है। लेकिन हम डिलीवरी को इंट्राडे बनाना चाह रहे हैं, तो हमने आज ही खरीदा डिलीवरी के नाम पे, आज ही हम बेच रहे हैं। तो यहाँ पे हम गए, हमने बोला चलो अब जो भी रेट चल रहा है अब छोड़ो, मार्केट रेट पे ही बेचेंगे, अब खुद से रेट लगाएंगे और वो मिला ही नहीं तो फिर बिकेगा ही नहीं। मैंने बोला एक क्वांटिटी थी मेरे पास, डिलीवरी में ही थी, डिलीवरी से ढूंढ लेना, मिल जाए तो मिल जाएगी तो बेच देगा, नहीं मिलेगी तो वो रिजेक्ट कर देगा, अपना क्या जा रहा है, आखिरी में ऑर्डर तो दिखाएगा वो। तो जो भी मार्केट रेट चल रहा हो बेच देना। मैंने बोला सबमिट। इसने फिर पूछा पी ओ ए है नहीं है तो आई एक्सेप्ट कर दिया भैया। अब ये बोल रहा है थ्री फोर्टी थ्री पॉइंट इतना जो भी रेट चल रहा हो मार्केट के रेट पे आपको बेचना है। मैंने बोला ठीक है बेचो। तो ये भैया बिक गया मार्केट रेट पे, जो भी मार्केट रेट चल रहा था उस रेट पे बिक गया। ट्रेड बुक पे मैं जाऊंगा तो मार्केट रेट कितना चल रहा था भैया, three forty three point eight five का चल रहा था, उस पर ये बिक गया। तो इस तरीके से आप आज खरीद के आज भी बेच सकते हो डिलीवरी के नाम पे। अगर आप आज नहीं बेचोगे तो उसकी डिलीवरी हो जाएगी, अगर आज बेच दोगे तो वो इंट्राडे माना जाएगा। इंट्राडे माना जाएगा तो चालीस रुपये लगेंगे, बीस रुपये हर ऑर्डर के। और अगर आप इसमें इस तरह से बेचते हो डिलीवरी के नाम पे तो आप डिलीवरी ले सकते हो और डिलीवरी लेने पे कोई ब्रोकरेज नहीं है। तो इस तरीके से आप बेच सकते हो, खरीद सकते हो, आपके ऊपर है। जब आपको खरीदना हो बाय पे जाके आप खरीदो, जब आपको बेचना हो आप बेचो। अब इसमें इंट्राडे खेलना है तो आप इंट्राडे भी खेल सकते हो, सुबह आके खरीद लो फिर शाम को बेच दो, या सुबह पहले बेच दो उसके बाद खरीद लो, ये भी हो जाएगा। मतलब घूम फिर के दिन भर में आपको करना है जो भी करना है, तो पहले बेचो पहले खरीदो, पहले खरीदो बाद में बेचो, आपके ऊपर है करना आपको दिन भर में। और चालीस रुपये का फ्री फोकट का ब्रोकरेज इनको दे दो। तो जितना भी बेचो खरीदो, मतलब ये सोचो कि पचास रुपये से ज़्यादा ही कमाना है हमको, क्योंकि अगर उससे कम में अगर आपने बेचा खरीदा इंट्राडे किया तो वो तो आपका नुकसान है, क्योंकि पचास रुपये तो इन लोगों को ही देना है, क्योंकि इसमें बहुत सारे टैक्सेस भी लगते हैं। अभी अपन आगे समझेंगे कि ये हमने जो खरीदा जो बेचा उसका जब हमको स्टेटमेंट आएगा उसमें पता चलेगा कि हमने खरीदा तो तीन सौ पैंतालीस का था, लेकिन यहाँ पे दो तीन रुपये और ऐड हो गए, क्योंकि इसमें भैया टैक्स भी लगता है, ब्रोकरेज नहीं लगी लेकिन टैक्स भी तो लगेंगे। तो वो सब अभी हम आगे देखते हैं। अब भैया Zerodha की मोबाइल ऐप देखना है तो काइट ऐप नाम से मिलेगी, कंसोल ऐप से उनके कंसोल वाली चीज़ें मिलेंगी। तो काइट ऐप पे जाते हो तो यहाँ पे आपको इसको इंस्टॉल करना है, ओपन करना है। ओपन करोगे तो लॉगिन डिटेल आपके पास होगी, वो लॉगिन डिटेल आप लगाओगे तो ऐप खुल जाएगी। तो इनकी ऐप इस तरीके से लाइट वेट है, ज़्यादा कोई कलर नहीं है, सिंपल जो जो चीज़ें चाहिए वो चीज़ें यहाँ पे मिल जाएंगी। यहाँ पे सबसे ऊपर वॉच लिस्ट मिल जाएगी, अपनी वॉच लिस्ट बना लो, कौन से शेयर रखना है कौन से नहीं रखना है यहाँ पे आप रख लो। ये दिखाता रहेगा कितना ऊपर जा रहा है कितना नीचे जा रहा है। इस पर क्लिक करोगे तो वही बाय सेल वाली चीज़ें हैं। ऑर्डर्स में जाते हो तो जो ऑर्डर आपको एंजल में मिल रहे थे वो ऑर्डर यहाँ पे आप देख सकते हो, पेंडिंग है, एग्जीक्यूट हो गए, क्या हो गए। पोर्टफोलियो में जाओगे तो ये बता देगा आपके पास क्या होल्डिंग है क्या नहीं है।
ऐप्स में इनकी दूसरी ऐप्स के बारे में प्रमोशन है। अब जैसे आईसीआईसीआई बैंक पे क्लिक किया तो यहाँ पे वही चीज़ आ गई, कितने लोग खरीद रहे हैं, कितने लोग बेच रहे हैं, वो चीज़ें यहाँ दिख रही हैं। सत्तर लाख ऑर्डर्स लगे हुए हैं बेचने के, चौदह लाख ऑर्डर लगे हुए हैं खरीदने के, हाई कितना गया, ओपन कितना गया, सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दिख जाएंगी। अब अपन एस बी आई खरीद के देख लेते हैं, वन सिक्सटी सिक्स का रेट चल रहा है। यहाँ पे खरीदते कैसे हैं, तो यहाँ पे वही बाय पे जाओ, बाय पे जाके यहाँ पे आपके सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। तो यहाँ पे आपको पहले बताना है क्वांटिटी, कितनी क्वांटिटी में ख़रीदना है। मैंने बोला एक क्वांटिटी ख़रीदूंगा मैं। ये पूछ रहा है क्या रेट पे ख़रीदना है, मैं बोलता हूँ कि भाई वन सिक्सटी पे ख़रीदूंगा मैं, वन सिक्सटी सिक्स पे नहीं ख़रीद रहा। अब इसमें प्रोडक्ट आ गया C N C M I S. C N C मतलब आपका डिलीवरी हो गया, एम आई एस आपका इंट्राडे हो गया। तो मुझे डिलीवरी करना है क्योंकि इस पर भी इंट्राडे में पैसे तो इतने ही लगना है, बीस रुपये एक ऑर्डर के लेते हैं ये लोग। तो अगर इंट्राडे खेलोगे तो चालीस रुपये तो इनका हो गया, उसके ऊपर जी एस टी अलग हो गया, तो फोर्टी सेवन पता नहीं कितने आसपास हो गया। तो अपन डिलीवरी करते हैं। अब ऑर्डर टाइप में पूछ रहा है मार्केट लगाना है, तो मार्केट का जो भी ऑर्डर चल रहा होगा वो लग जाएगा। लिमिट लगाना है तो यहाँ पे मुझे लिमिट सेट करना है कि भाई मुझे वन सिक्सटी में ख़रीदना है। उसके बाद स्टॉप लॉस वाली चीज़ है, उसके बाद इसमें और भी चीज़ें हैं एडवांस में, तो वो ज़्यादातर इंट्राडे में काम करती हैं। अपन को तो डिलीवरी लेना है तो अपन को C N C limit regular, उसके बाद वैलिडिटी डे, डिस्क्लोज क्वांटिटी हम कुछ नहीं बता रहे। अब हम इसको लगा देंगे बाय, इसको मैंने स्क्रॉल कर दिया तो ये ऑर्डर लग गया प्लेस्ड वन। अब मैं ऑर्डर्स पे जाऊंगा तो यहाँ पे ये पेंडिंग दिखा रहा है क्योंकि वन सिक्सटी का तो अभी रेट ही नहीं है एस बी आई का, तो ये पेंडिंग चल रहा है, वन सिक्सटी सिक्स का रेट चल रहा है। अब अगर वन सिक्सटी आता है तो ये मुझे मिल जाएगा और वो एग्जीक्यूट वाले में आ जाएगा। अभी ये पेंडिंग चल रहा है, मैं चाहूँ तो इसको मॉडिफाई कर सकता हूँ या कैंसिल कर सकता हूँ। तो मैं कैंसिल करूँगा तो ये कैंसिल हो जाएगा, मॉडिफाई करूँगा तो ये वापस से मैं इसमें रेट चेंज कर सकता हूँ। तो इस तरीके से सेम वही चीज़ें हैं, चीज़ें सब कुछ सेम है क्योंकि ये जो ऑर्डर्स हैं लग तो घूम फिर के रहे हैं एक्सचेंज में, बट ये ट्रेडिंग के प्लेटफॉर्म, मोबाइल ऐप, फीचर्स, ये सारी चीज़ें ये ट्रेडिंग वाले अकाउंट वाले ले रहे हैं, तो उसके नाम पे वो ब्रोकरेज लेते हैं। तो ब्रोकरेज Zerodha में, एंजल में, किसी में भी आजकल डिलीवरी पे तो फ्री है, लेकिन इंट्राडे पे लगते हैं बीस बीस रुपये, तो चालीस रुपये एक दिन के तो आपके सिर्फ इंट्राडे खेलने में लग जाएंगे। अब आप कमाते कितना हो, लॉस कितना करते हो इंट्राडे में, वो अलग बात है। अभी ऑर्डर हम इसको कैंसिल कर देते हैं, यस। तो यहाँ पे भी ऑर्डर लगाने के पहले उतना फंड होना चाहिए। तो यहाँ पे देखो एग्जीक्यूटेड में दिखा रहा है ये कैंसिल हो गया है ऑर्डर। तो इस तरीके से आप यहाँ पे भी खरीद सकते हो, बेच सकते हो। बेचना है तो सेल पे जाओ, सेल पे वही सारी चीज़ें आ गई कि मेरे को डिलीवरी वाला बेचना है कि इंट्राडे बेचना है। मैंने बोला डिलीवरी बेचना है। मार्केट पे बेचना है कि खुद से बताओगे, मैंने बोला हम तो खुद से बताएंगे। इसमें ए एम ओ ऑर्डर भी है, वैसे ए एम ओ ऑर्डर एंजल में भी है। तो दोनों में होता क्या है, ए एम ओ मतलब होता है आफ्टर मार्केट ऑर्डर। साढ़े तीन बजे मार्केट क्लोज हो गया, लेकिन अब कल खुलेगा साढ़े नौ बजे। अब मान लो साढ़े नौ बजे आपकी मीटिंग है, आप मार्केट नहीं देख पाओगे, लेकिन आपको ट्रेडिंग करना है, तो अब आफ्टर मार्केट ऑर्डर, जब मार्केट क्लोज हो गया है उसके बाद भी आप ऑर्डर लगा सकते हो, और ये ऑर्डर लगेगा डायरेक्टली जाके आपके एक्सचेंज में।
तो जब भी कल मार्केट खुलेगा तो वो ऑर्डर आपके ऑर्डर में पेंडिंग वाले स्टेट में आ जाएगा। तो आपको सुबह साढ़े नौ बजे लगाने की ज़रूरत नहीं है, आप उसके पहले भी रात में भी लगा के रख सकते हो। तो आप जब मार्केट बंद होता है तब भी लगा सकते हो। तो एंजल में ये ऑप्शन डायरेक्ट नहीं मिलता, क्योंकि अभी मैं लगाऊंगा भी तो ये लगेगा नहीं। ये मैं लगाऊंगा तो ये बोल देगा A M O can only be placed after trading hours, try using regular order. तो ये लगाने नहीं देगा। तो एंजल में क्या होता है, Angel Broking के अंदर जब मार्केट बंद हो जाता है उसके बाद अगर ऑर्डर लगाओगे तो वो सारे ऑर्डर बाय डिफॉल्ट एएमओ में जाके लग जाते हैं। ऐसा नहीं है कि कल आपको कुछ खरीदना है तो आपको कल ही बैठना है, आप एक दिन पहले लगा लोगों के सो जाओ या कहीं जा रहे हो तो चले जाओ, अपने आप जब आओगे एक दिन बाद तो आपको पता चलेगा कि वो जो ऑर्डर लगाया था एक दिन पहले वो एग्जीक्यूट हुआ कि नहीं हुआ। तो वो आफ्टर मार्केट ऑर्डर है। तो यहाँ पर अभी मैं लगा रहा हूँ तो ये मना कर रहा है क्योंकि ट्रेडिंग आवर के बाद ही लगता है, और एंजल में ये ऑप्शन मिलता नहीं है। ये बाय डिफॉल्ट साढ़े तीन बजे के बाद जितने ऑर्डर लगाओगे वो एएमओ में जाके लगेंगे, क्योंकि सेंस है कि साढ़े तीन के बाद लगा रहे हो तो एएमओ ही है, साढ़े तीन के पहले लगा रहे हो तो कहीं ना कहीं आप अभी ही करना चाह रहे हो। तो हमको अभी रेगुलर करना है। अब हम इसको जाके ऐसे करके बेच सकते हैं। तो चीज़ें सब कुछ सेम है, Zerodha ले लो, एंजल ले लो, कोई भी वेंडर ले लो, घूम फिर के ये एक्सचेंज का प्राइस सब में सेम आने वाला है। ऑर्डर लगना सब एक्सचेंज में जाके है, पैसा निकलना वहीं से है, डिलीवरी भी वहीं से मिलना है। बस ये आपको प्लेटफॉर्म देते हैं कि यहाँ से आप सारी चीज़ें कर लो और ये लोग अपने ब्रोकरेज के नाम पे कमाते हैं। अब भैया मैंने बाय भी कर लिए, सेल भी कर लिए, अब मुझे स्टेटमेंट्स आएंगे तो तीन अलग अलग जगह से आपको स्टेटमेंट्स मिलेंगे आपके बाय के, सेल के। सबसे पहला तो ये आपको कंपनी देंगी जो DP है, Angel Broking हो गया, Zerodha हो गई, ये कंपनी अपने लेवल पे आपको एक स्टेटमेंट जनरेट करके देंगी। एक जो है एक्सचेंज, एक्सचेंज भी अपने लेवल पे आपको मेल करेगा स्टेटमेंट का, मैसेजेस आएंगे आपको डायरेक्ट एक्सचेंज के लेवल पे, ताकि आप उसको मैच कर सकें कि अगर Angel Broking Zerodha बोल रहे हैं आपने इतने बेचे तो एक्सचेंज पे भी ऑर्डर्स लगे हैं कि नहीं। तो एक्सचेंज अपने लेवल पे स्टेटमेंट्स भेजेगा, ये कंपनी भी अपने लेवल पे स्टेटमेंट्स भेजेंगी। जब भी DEMAT Account में कोई शेयर क्रेडिट होगा, डेबिट होगा, तब DEMAT Account वाले भी आपको जो है वो अलग से मेल भेजेंगे। तो चलिए अब अपन देख लेते हैं कि जो Angel Broking Zerodha स्टेटमेंट्स देंगे उसमें क्या क्या चीजें रहेंगी, और आप भी शॉक हो जाएंगे कि इसमें बहुत सारे टैक्सेस लगते हैं। हमको लगता है हमने शेयर इतने का खरीदा, इतने का बेचा, लेकिन बहुत सारे लोगों को यहाँ पे जो मैंने सबसे पहले बताया था वीडियो के स्टार्टिंग में कि किसकी कितनी इनकम होती है, वो सब इनकम भी हमारे ही पैसे से हो रही है। तो चलिए आप फटाफट देख लेते हैं स्टेटमेंट्स जो है वो दिखते कैसे हैं। सो गाइस, इस तरीके के आपको मेल्स आएंगे जिस दिन भी आप ट्रेडिंग करेंगे, चाहे आप बेचते हैं, खरीदते हैं, कुछ भी करते हैं, तो आपको उस दिन रात में शाम को छः बजे से सुबह छः बजे के बीच में कभी भी ये मेल आ सकता है, जिसका नाम होगा कॉन्ट्रैक्ट नोट। इसमें यह बताया जाएगा कि आज दिन भर में आपने क्या क्या चीज़ें करी हैं, कितने बेचे हैं, कितने आपने सेल करे हैं, कितने आपने बाय करे हैं, कितना उस पर टैक्स लगाए, सारा एक स्टेटमेंट आपको नीचे पीडीएफ फॉर्म में आएगा। तो ये Angel Broking का स्टेटमेंट है, ये रात को एक बजे आया था जिस दिन मैंने ट्रेडिंग करी थी उस दिन। तो आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको पीडीएफ फाइल मिलेगी। इस स्टेटमेंट में आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे दिखाया जाएगा कि एक्सचेंज के लेवल पे एक्सचेंज को तो 356.20 मिले जितने का रेट चल रहा था वो। अदर चार्जेस यहाँ पे आपको नीचे देखने को मिलेगा कि इसमें सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स अभी नहीं लगा है क्योंकि तीन सौ रुपये ही था, लेकिन ये भी लगता है। उसके बाद टैक्सेबल वैल्यू ऑफ सप्लाई लगा है, उसके बाद C G S T, S G S T लगा है, उसके बाद एक्सचेंज ट्रांजैक्शन चार्ज एक पैसे का लगा है, SEBI टर्नओवर फी अभी जीरो है, यहाँ पे स्टैम्प ड्यूटी लगी है वन रुपीज़ की, तो ये स्टैम्प ड्यूटी जो है वो स्टेट को जाती है। तो यहाँ पे ऐसे मिला के वन पॉइंट जीरो वन मेरा कटा है, तो ये मेरा एक्स्ट्रा लग गया जितने का भी शेयर था उस हिसाब से। तो अभी तक जो हम स्टेटमेंट देख रहे थे वो तीन सौ चार सौ रुपये का था, इसलिए हमको ज़्यादा अदर चार्जेस नहीं दिख रहे थे। अब जैसे ये रिलायंस का है, मैंने बीस शेयर खरीदे रिलायंस के डिलीवरी में, तो एक शेयर का रेट था फोर्टीन हंड्रेड ट्वेंटी एट, तो इसमें अभी मैंने सेल कुछ नहीं किया, ब्रोकरेज तो अभी भी मेरा जीरो है, तो टोटल अमाउंट मेरा यहाँ पे अट्ठाईस हज़ार का खेल हो गया। लेकिन यहाँ पे देखेंगे तो उनतीस रुपये मेरा एस टी टी लगा और अदर चार्जेस चार रुपये लगे। अब भैया ये उनतीस रुपये और चार रुपये किस बात के लगे, उसके लिए मैं नीचे जाऊंगा तो यहाँ पे स्टेटमेंट में मिल जाएगा कि भैया मैंने फोर्टीन ट्वेंटी एट के रेट के हिसाब से ट्वेंटी शेयर खरीदे तो मेरे कटना थे टू एट फाइव सिक्सटी, तो ये तो चलेगा एक्सचेंज के पास। लेकिन इसके अलावा जो अलग अलग टैक्सेस होते हैं वो क्या क्या लग गए, तो आप नीचे आओगे तो पता चलेगा सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन चार्जेस लगे ट्वेंटी नाइन रुपीज़ के, उसके बाद उसके ऊपर टैक्सेबल वैल्यू ऑफ सप्लाई लगी नाइन्टी थ्री पैसे के आसपास, फिर इस जो नाइन्टी थ्री पैसे है इसके ऊपर C G S T S G S T लगा, एक्सचेंज का ट्रांजैक्शन चार्ज लगा नब्बे पैसे का, SEBI टर्नओवर ट्रांजैक्शन फी लगी तीन पैसे की, स्टैम्प ड्यूटी लग गई तीन रुपए की। तो ऐसे करके मेरे अदर चार्जेस बीस शेयर तो मैंने खरीदे थे, जिस रेट से खरीदे वो तो ठीक है, उसके अलावा मेरे इकतीस तैंतीस रुपए के आसपास लग गए, ट्वेंटी नाइन तो एस टी टी लग गया, अदर चार्जेस में चार रुपए दस पैसे और आ गए, तो ऐड करेंगे तो बीस शेयर खरीदने पे तैंतीस रुपए तो मेरे ये अलग ही चले गए। अब मैं जब ये शेयर बेचूंगा तो वहां पे एक DP चार्ज लगेगा, तो DP चार्ज बीस रुपए का लगेगा। जब भी मैं कोई शेयर बेचूंगा तो बीस रुपए ये हमारी कंपनी खाएगी, यानी कि Angel Broking या Zerodha जो भी होगा वो बेचने का एक तरह से ब्रोकरेज बोल सकते हो, वो उनको देना है, उसमें से कुछ पार्ट एक्सचेंज के पास जाएगा। तो जब मैं बेचूंगा तो बीस रुपए तो लगेंगे ही लगेंगे, उसके साथ ये तैंतीस रुपए वापस से लगेंगे। तो इन शॉर्ट देखें तो बीस शेयर खरीदने और बेचने में थर्टी थ्री और पचास रुपए मिला लो, तो इस हिसाब से बोल सकते हो साठ सत्तर रुपए मेरे तो लगना ही है, मतलब उससे ज़्यादा मैं कमाऊंगा तब मुझे प्रॉफिट होगा, क्योंकि यहाँ पे मैं टैक्सेस दे रहा हूँ, बहुत सारे चार्जेस दे रहा हूँ। तो यहाँ पे ब्रोकरेज तो सब बोलते हैं भैया जीरो है, ब्रोकरेज तो जीरो ही है, लेकिन ये जो टैक्सेस हैं ये सब में कॉमन है। तो भैया घुमा फिरा के बोले तो ये तो कहने की बात है कि ब्रोकरेज जीरो है, ब्रोकरेज के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अब हम चाहे शेयर खरीदें बेचें, हमारा लॉस हो हमारा प्रॉफिट हो, ये चार्जेस तो हर बार हर ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे लगना ही है। तो एक तरह से बोल सकते हो कि हर किसी की कमाई हो रही है, यहाँ स्टेट गवर्नमेंट की कमाई हो रही है, SEBI की कमाई हो रही है, एक्सचेंज की कमाई हो रही है, ब्रोकरेज की कमाई हो रही है, ब्रोकर की कमाई हो रही है, सबकी कमाई हो रही है। उसके बाद जो हमको लॉस हो रहा है वो तो हमारा है, और जो प्रॉफिट होगा उस प्रॉफिट पे भी फिर इनकम टैक्स लग जाएगा। तो यहाँ पे घूम फिर के पैसे तो हमारे ही कम हो रहे हैं। ऐसे मैंने कैलकुलेट किया था तो एक लाख के आसपास अगर आप ट्रेडिंग करते हो तो सौ से डेढ़ सौ रुपए आपके लगेंगे ही लगेंगे एक बार के, बाय करने के सौ से डेढ़ सौ, फिर बेचने के सौ से डेढ़ सौ वापस। तो अगर आप एक लाख रुपए के शेयर खरीदते हो और बेचते हो तो तीन सौ रुपए तो आपको इन टैक्सेस में दे देना है, उसके बाद जो आपकी कमाई होगी वो होगी।
तो यहाँ पे आपको टारगेट लेके चलना है कि एक लाख रुपए का कुछ भी आप खेल खेल रहे हो तो तीन सौ चार सौ रुपये तो मिनिमम उसमें कमाओ, क्योंकि अगर लॉस हो गया तो लॉस तो हो गया, ये टैक्सेस तो फिर भी आपको देना ही है। लॉस तो आपको दिखेगा कि भाई पाँच सौ रुपये का हुआ, बट ये टैक्सेस के तीन सौ रुपये और जोड़ लो अगर आप एक लाख रुपए के शेयर खरीद रहे हो और बेच रहे हो। इस हिसाब से ये जो ट्रांजेक्शन फीस है ये सब में कॉमन है, ये सब बोलते नहीं है, कोई दिखाता नहीं है, लेकिन सबके आप पेज पे जाओगे, Zerodha में भी सब कॉमन है, Angel Broking में भी कॉमन है, किसी भी जगह चले जाओ, क्योंकि ये डायरेक्टली रूल्स बने हुए हैं। तो यहाँ पे दिखाएंगे कि जीरो पॉइंट इतने परसेंट आपके टर्नओवर वैल्यू का ट्रांजैक्शन चार्ज लग जाएगा, फिर स्टैम्प ड्यूटी लग जाएगा, फिर आपका 18% ब्रोकरेज पे लगेगा, ब्रोकरेज तो जीरो है तो ये नहीं लगता है, लेकिन फिर ये टर्नओवर टैक्स और जो SEBI फी है उसके ऊपर जीएसटी लग जाएगा, फिर ये एसटीटी लगेगा, सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स, ये कितना लगेगा, डिलीवरी ले रहे हो तो 0.1% लगेगा, तो जितने भी वैल्यू की डिलीवरी लोगे उसमें इतने परसेंट का एसटीटी लग जाएगा। फिर SEBI का टैक्स लगेगा, SEBI का टैक्स इस हिसाब से लगेगा। इस हिसाब से ये सारे चार्जेस यहाँ पे आपको दिख जाएंगे और ये चार्जेस कॉमन होते हैं। अब भैया Zerodha की बात करें तो Zerodha में भी आप जो भी ट्रांजैक्शन करोगे तो आपके पास कॉन्ट्रैक्ट नोट आएगा, जो भी आप बाय और सेल करोगे। तो यहाँ पे नीचे आप आओगे तो यहाँ पे आपको फाइल मिलेगी, उसी फाइल के अंदर आपको सारा स्टेटमेंट मिलेगा। तो ये है भैया Zerodha का कॉन्ट्रैक्ट नोट। तो यहाँ पे वही दिखा रहा है कि आईसीआईसीआई बैंक मैंने खरीदा है, तीन सौ अस्सी रुपये का खरीदा है, तो यहाँ पे 380 तो चले गए। उसके बाद टैक्सेबल वैल्यू ऑफ सप्लाई, तो ये ब्रोकरेज के नाम पे एक पैसे लेते हैं। यहाँ पे मैंने सर्च किया तो ये बोल रहे हैं कि ब्रोकरेज हर एक कॉन्ट्रैक्ट नोट का एक पैसा लेंगे, लेकिन अब ये बोलते तो जीरो हैं, बट पता नहीं एक पैसे हर कॉन्ट्रैक्ट नोट, चाहे आप लाखों के शेयर खरीदो करोड़ों के खरीदो, एक पैसा हर एक कॉन्ट्रैक्ट स्टेटमेंट बनाने का ये ब्रोकरेज का यहाँ पे लेंगे। उसके बाद एक्सचेंज ट्रांजेक्शन चार्ज इनने एक पैसा लगाया है, उस पर C G S T S G S T ये सब ऐसा है। उसके नीचे सिक्योरिटी ट्रांजेक्शन टैक्स STT इसमें जीरो है क्योंकि ये तीन सौ अस्सी रुपये का ही शेयर है, इसलिए अभी इतना वैल्यू नहीं गई। SEBI का टर्नओवर फी भी अभी जीरो है और स्टैम्प ड्यूटी जो है वो चार पैसे, तो ऐसे करके छः पैसे एक्स्ट्रा मेरे गए तीन सौ अस्सी के बाद। तो इस पर्टिकुलर इसमें अब मैं ज़्यादा का ट्रांजेक्शन करता तो ये सब भी बढ़ जाता, एसटीटी भी बढ़ जाता, टर्नओवर फी भी बढ़ जाता, स्टैम्प ड्यूटी भी बढ़ जाता। तो ये सबके लिए कॉमन ही है, तो आप कहीं से भी लोगे तो ये चीज़ें तो लगना ही है, बस आपका जो पैसा बच रहा है वो ब्रोकरेज का बच रहा है। ये तो बात हो गई भैया स्टेटमेंट और इन सब की। अब भैया DMAT Account जो है उसकी एक अलग लॉगिन डिटेल आप बना सकते हो। तो जब भी आप अकाउंट क्रिएट कराओगे तो आपको एक से दो दिन बाद DMAT Account वाले आपको डायरेक्टली मेल करेंगे। सीडीएसएल जो ये DMAT Account बनाता है, खोलता है, जो गवर्नमेंट की एजेंसी है, वो आपको मेल करेगी कि भैया हमारे अंदर भी आके आप जो है वो एक तरह से अकाउंट बना लो, ताकि ये जो कंपनी है, Angel Broking हो गई, Zerodha हो गई, ऐसी जितनी कंपनी है, कल को ये भाग गई, बंद हो गई, तो आपकी जो लाखों करोड़ों के इन्वेस्टमेंट है वो रखे तो DMAT Account में, तो आप DMAT Account डायरेक्टली भी एक्सेस कर सकते हैं। तो आपको एक मेल आएगा सीडीएसएल के थ्रू जो ये DMAT Account जो है पूरा मैनेज करता है। तो अब अपन ये समझते हैं कि आप DMAT Account में अपना लॉगिन डिटेल पासवर्ड कैसे बना सकते हैं, ताकि आप वो आप मैच कर पाओ कि जो पोर्टफोलियो में यहाँ पे दिख रहा है वो आपके DMAT Account में है भी कि नहीं। तो दोनों आप अलग अलग लॉगिन डिटेल्स बना सकते हो। तो चलिए आप समझते हैं कि डीमैट के अंदर अपनी लॉगिन डिटेल्स कैसे बनाना है। सो गाइस, इस तरीके का मेल आपको आएगा जब आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा किसी भी एक ब्रोकर के साथ, Angel Broking के साथ, Zerodha के साथ, या कहीं पे भी आपने अकाउंट खुलवाया होगा एक नया DMAT Account, तो वो DMAT Account जाके खुला है सीडीएसएल में।
Central depository services India limited. तो ये गवर्नमेंट की एक तरह से बोल सकते हो, गवर्नमेंट के अंडर में आपका वो DMAT Account खुला है। अब चाहो तो आपका पोर्टफोलियो, आपकी होल्डिंग्स आप इनकी ऐप में देख लो, Angel Broking की, Zerodha की या और किसी के उसमें। चाहे तो वो जो भी एक्सेस कर रहे हैं वो कर तो डीमैट के अकाउंट से ही रहे हैं, तो आप डायरेक्टली डीमैट के अकाउंट में भी जाके लॉगिन डिटेल्स बना सकते हो। तो इस तरीके का आपको मेल आएगा सीडीएसएल की तरफ से, सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विसेज की तरफ से। यहाँ पे लिखा रहेगा कि आपका DMAT Account ओपन हो गया है। तो यहाँ पे आपको चीज़ें बताएंगे कि आप भी हमारे सीडीएसएल में एक लॉगिन डिटेल्स बना सकते हो। वो बनाते हो तो आपको सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी कि क्या क्या सिक्योरिटी आपके DMAT Account में होल्डेड है, आपका क्या पोर्टफोलियो है। कल को Angel Broking, Zerodha की ऐप बंद हो गई तो आपके DMAT Account के अंदर क्या क्या रखा है वो आप यहाँ पे लॉगिन करके देख सकते हो। तो सबके DMAT Account यहीं पे जाके खुले होंगे, तो सबके पास अपनी लॉगिन डिटेल भी है। तो DMAT Account एक अलग चीज़ हो गई जो कि गवर्नमेंट के अंडर है, और ये ट्रेडिंग अकाउंट जैसे हम समझ रहे हैं कि इसके थ्रू हम ट्रेडिंग करते हैं। तो यहाँ पे नीचे लिंक आता है, अब अपन फटाफट देख लेते हैं इसमें हमको लॉगिन आईडी पासवर्ड कैसे बनाना है। तो यहाँ पे इतने मेथड बताई है कि इस लिंक पे जाना है, उसके बाद आपका 16 डिजिट का DMAT Account नंबर आपको एंटर करना है। अब भैया ये DMAT Account नंबर कहाँ से लाओगे, तो जहाँ भी आपका ट्रेडिंग अकाउंट आपने खोला Angel Broking में, Zerodha में, तो वहाँ पे मेल चेक करिए, मेल पे आपका DMAT Account का नंबर दिया होगा, नहीं दिया है तो ऐप के अंदर रिपोर्ट्स में जाके आप वहाँ पे देख सकते हैं DP के ट्रांजेक्शन्स के अंदर जाके कि आपका DMAT Account नंबर क्या है। तो वो 16 डिजिट का एक नंबर होगा जो कि आपका DMAT Account खुला होगा, और ट्रेडिंग अकाउंट की लॉगिन डिटेल्स आपको आई ही होगी उनकी ऐप में लॉगिन करने के लिए। तो ये लिंक ओपन हो गया है central depository services India private limited के अंदर। अब ये यहाँ पे मांग रहा है कि भैया 16 डिजिट का आपका DMAT Account नंबर लिखो। तो यहाँ आपका नंबर लेके आइए, उसके नीचे बोल रहा है कि पासवर्ड देना है आपको। पासवर्ड ऐसा है कि पैन कार्ड प्लस DDMM। तो यहाँ पे जो पासवर्ड है वो आपका पूरा पैन कार्ड है, आप कैपिटल लेटर में पूरे पैन कार्ड का नंबर लिखें और उसके आगे 4 डिजिट आपको DDMM लिखना है। तो जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ होगी वो 2 डिजिट और उसके आगे 2 मंथ। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 4 जनवरी तो आप लिखोगे 0401। तो ये डिटेल भरने के बाद यहाँ पे कैप्चा फिल आउट करना है, I agree पे क्लिक करना है, फिर इसको कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद ये वाली स्क्रीन आएगी, इसमें आपको एक ओटीपी भेजा जाएगा सीडीएसएल के द्वारा। तो एक तरह से आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे ये ओटीपी आ सकता है। तो ये दोनों आपकी डिटेल आपके ट्रेडिंग अकाउंट वाले ने दी है जब आपका अकाउंट क्रिएट हो रहा था डीमैट के अंदर। तो आप अपना मोबाइल फोन चेक करिए, जो नंबर आपने Angel Broking या Zerodha में दिया है उस पर आपको ओटीपी आएगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अकाउंट डिटेल्स आ जाएंगी, यहाँ पे आपका DMAT Account का नंबर आ जाएगा, ईमेल आईडी आ जाएगी और फोन नंबर आ जाएगा। अब आपसे ये पूछ रहा है भैया आपको यूजर नेम क्या बनाना है, क्या पासवर्ड बनाना है और सिक्योरिटी क्वेश्चंस दे दो। तो एक तरह से आपके यूजर आईडी बन रही है सीडीएसएल की वेबसाइट पे, तो आपका जो DMAT Account है अब आप यहाँ से मैनेज कर पाओगे। यहाँ पे अब आपके पास स्क्रीन आएगी ग्रुपिंग की। अगर आपके मल्टीपल DMAT Account हैं अलग अलग ट्रेडिंग कंपनी के साथ तो आप उसको ग्रुप कर सकते हैं। तो यहाँ पे अभी आपको कुछ नहीं करना है, आप सिंपल कंटिन्यू पे क्लिक करिए। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिखा जाएगा congratulation you have successfully registered for EASI।
Click here to log in. तो यहाँ पे क्लिक here करेंगे तो जो आपने यूजर आईडी पासवर्ड बनाया है उससे आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पे लॉगिन करने के बाद आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, जितने share आप खरीदोगे बेचोगे वो, और उसके बाद जितना अभी आपका होल्डिंग होगा, आपका पोर्टफोलियो में जो जो अभी होल्ड पे होगा वो सब यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि कौन कौन से share के कितने आपके पास हैं अकाउंट्स, कितने शेयर्स आपने खरीद के रखे हैं, क्या रेट चल रहा है, कितना आज वैल्यूएशन है। तो जो पोर्टफोलियो ट्रेडिंग अकाउंट आपको उनके पैनल पे दिखाता है, वेबसाइट पे दिखाता है, वो लाता आपके DMAT Account से, और ये है वो डायरेक्टली DMAT Account. तो यहाँ पे भी आप एक लॉगिन आईडी बना के रख लो, कल को कुछ होता है तो आप यहाँ अपने DMAT Account में चीज़ें चेक कर सकते हो, क्योंकि आपकी हार्ड कोर इनकम जो है वो आप कहीं ना कहीं share में इन्वेस्ट करोगे तो आपके पास ये भी चीज़ होना चाहिए कि आपके पास DMAT Account की लॉगिन डिटेल्स हो, तो कल को अगर वो ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म भाग जाती है तो आपके पास DMAT Account तो होगा, तो उसके पास आपके शेयर्स आपको दिख जाएंगे कि हाँ ये मेरे पास रखें और गवर्नमेंट के अंडर में रखें, तो कोई यहाँ पे कुछ नहीं कर सकता। तो यहाँ पे भी सारी चीज़ें आप कर सकते हो, ट्रांजेक्शन डिटेल्स देख सकते हो, कब डेबिट हुआ कब क्रेडिट हुआ। तो आपको बेचना खरीदना तो आपको वहीं से है, उसी ऐप से। यहाँ पे सिर्फ जो शेयर्स रखे हुए हैं, जो ऐड होंगे जो डेबिट होंगे, उसका बस आप स्टेटमेंट देख पाओगे। ये तो सब बात हो गई भाई शेयर्स के बारे में। अब भैया मुझे ये तो बता दो कौन सा share अच्छा है, कैसे मैं पता लगाऊं कि ये share सही से आगे जाएगा कि नहीं जाएगा, थोड़े टाइम बाद ये इंक्रीज होगा कि डिक्रीज होगा। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो चलिए अब हम ये भी एक चीज़ें समझ लेते हैं कि कौन सी कंपनी का कैसे हम देखें कि कितना प्रॉफिट हुआ पिछले साल, इस साल कितना प्रॉफिट हुआ, क्या ये कंपनी लॉस में जा रही है कि प्रॉफिट में जा रही है। तो चलिए फटाफट वो भी समझ लेते हैं। भैया गूगल भी हमारी बहुत जगह हेल्प कर सकता है। अब गूगल पे ही आके मैं लिखता हूँ रिलायंस share, तो रिलायंस share लिखने के बाद यहाँ पे गूगल बता देगा कि आखिरी बार जब भी खुला होगा मार्केट तो क्या रेट था रिलायंस का, और उसका ग्राफ आप देख सकते हो कि एक दिन में कितना बढ़ा, पाँच दिन में वो कितना बढ़ा, छः महीने में कितना बढ़ा, एक साल में कितना बढ़ा। अब मैं एक साल का अगर देखता हूँ तो देखो कितना नीचे गिरा था बीच में ग्राफ, आठ सौ रुपये के आसपास, 884 तक रिलायंस का share आ गया था, आज पंद्रह सौ रुपये का है। और जब ये लॉकडाउन नहीं हुआ था उसके पहले भी ये पंद्रह सौ के आसपास चलता था, तो अभी लॉकडाउन में ही पंद्रह सौ के आसपास ये वापस से चला गया है। पाँच साल का मैं ग्राफ देखता हूँ तो मैं देखूंगा 2016 में ये 500 का था, अब ये 1500 का मिल रहा है। मैक्सिमम ग्राफ भी मैं देख सकता हूँ। तो गूगल में जिस भी आपको share के बारे में ग्राफ्स देखना है तो आपको उस share का नाम लिखना है, उसके आगे share लिख दीजिए, तो अपने आप ये गूगल आपको नीचे दिखा देगा सारी चीज़ें। अब ये भी बता देगा कि ओपन कितने पे हुआ, हाई कितना गया, लो कितना गया उस दिन। तो ये सारी चीज़ें आप गूगल से भी सर्च कर सकते हो, नहीं तो जहाँ पे आपने अकाउंट खुला है ट्रेडिंग अकाउंट, वो भी आपको चार्ट्स देते हैं, वहाँ पे भी जाके आप देख सकते हो। अब यहाँ पे भैया मुझे पता लगाना है कि इतनी सारी कंपनीज के स्टॉक हैं तो कौन सी कंपनी ने कितना प्रॉफिट किया पिछले साल, या इस साल क्या उनका ज़्यादा प्रॉफिट हुआ है, यानी कि आने वाले सालों में और प्रॉफिट कमाएगी तो share का प्राइस शायद अप जा सकता है। तो ये सारी चीज़ें पता लगाने के लिए एक वेबसाइट है मनी कंट्रोल डॉट कॉम। ऐसा नहीं है कि एक इकलौती वेबसाइट है, ओपन सोर्स है, आप चाहो तो खुद भी ऐसी वेबसाइट बना सकते हो डेटा के साथ। ये भी अपने एड से ही पैसे कमा रही है और प्रीमियम सर्विसेज के नाम पे ये प्रीमियम अकाउंट्स भी देती है कि एड्स हट जाएंगे और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देंगे। तो अब किसी भी कंपनी के बारे में कुछ भी चीज़ पता करना है तो आपको यहाँ पे ऊपर उस कंपनी का नाम लिख देना है। जैसे रिलायंस का देख रहा हूँ मैं, तो मैंने रिलायंस लिखा तो नीचे अपने आप रिलायंस के कौन कौन सी कंपनीज हैं सब आ गई। तो रिलायंस इंडस्ट्री के बारे में हमको देखना है, तो यहाँ पे आप देखोगे तो रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड का शेयर है। अब मैंने उसके ऊपर क्लिक किया तो अपने आप रिलायंस के बारे में हर एक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आ गई। अब जैसे ये आ गई कि अभी ये BSE में क्या रेट चल रहा है, NSE में इसका क्या रेट चल रहा है, दोनों में हाई कितना गया, ओपन कितना हुआ, तो ये सब तो हमारे ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म भी बता देता है। यहाँ पे आप देखो बहुत सारी चीज़ें, चार्ट्स हैं, टेक्निकल डिटेल हैं, वैल्यूएशन है। यहाँ पे एक आता है एनुअल रिपोर्ट, यहाँ पे आप जाते हो तो ये एक एनुअल रिपोर्ट खोल के आपको बताएगा कि ये भैया कितना क्या प्रॉफिट हुआ है। अभी आपको समझ आता है तो आप पढ़ सकते हो, नहीं तो यहाँ पे एक फाइनेंशियल आता है। तो यहाँ पे फाइनेंशियल पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे भी बहुत सारी चीज़ें आ जाएंगी, उसका profit loss statement, balance sheet, तो सब कुछ पब्लिकली है, तो आपको जो देखना हो यहाँ पे देख सकते हो। अब यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे एक चीज़ तो पता चल जाएगी, अगर आपको कुछ भी ये समझ नहीं आ रहा है, धीरे धीरे आप रिसर्च करोगे तो पता चलेगा कैसे उसकी बैलेंस शीट देखना है कंपनी की, क्योंकि कंपनी जितनी स्ट्रांग होगी, कंपनी जितनी आगे जा पाएगी, तभी तो आपको भरोसा भी बढ़ेगा कि मैं उस कंपनी में पैसे लगाऊं, मतलब उस कंपनी के स्टॉक्स खरीदूं। तो यहाँ पे सिंपल लैंग्वेज में अगर समझें तो यहाँ पे ये दिखा रहा है कि इनकी टोटल सेल कितनी हुई थी रिलायंस की, तो मार्च 2019 में इतने करोड़ के आसपास हुई थी और यहाँ पे इतने करोड़ के आसपास हुई है, यानी कि इनकी सेल कम हो गई है इस साल, क्योंकि इस बार लॉकडाउन भी हुआ है। अब ऐसे देखें तो नेट प्रॉफिट कितना है, पिछले साल उनका इतना था, इस साल उनका इतना हो गया है, तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट भी कम हुआ है। तो इस तरीके से आप एक एक कंपनी को सर्च करके ये देख सकते हो कि भैया उसकी बैलेंस शीट में वो कंपनी प्रॉफिट कर रही है कि लॉस कर रही है, उसकी सेल्स इंक्रीज हो रही है कि डिक्रीज हो रही है। तो ये चीजें आप इस वेबसाइट पे आके देख सकते हो। घुमा फिरा के बोले तो ये जो कंपनी है ये एक डिविडेंड भी देती है। डिविडेंड मतलब ये है अगर आपके पास इनके शेयर्स पड़े हैं तो ये हर साल जो इनका प्रॉफिट होता है उसमें से थोड़ा थोड़ा शेयर 6, 7, 10, 15 रुपए के हिसाब से पर शेयर के हिसाब से आपको देते हैं। तो अब ये पता कैसे चलेगा कौन सी कंपनी कितना डिविडेंड देती है और वो डिविडेंड देती ही क्यों है, उसके बारे में भी आपको पता चलेगा। तो चलिए अब अपन यही देखते हैं। अब अगर आपको देखना है कोई एक पर्टिकुलर कंपनी कितना डिविडेंड देती है तो उसके लिए यहीं पे एक ऑप्शन आएगा आपका कॉर्प एक्शन। तो अभी हम फाइनेंशियल देख रहे थे, अब हम कॉर्प एक्शन पे जाएंगे। इस पे जाने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आता है डिविडेंड। डिविडेंड पे क्लिक करने के बाद मैं नीचे आता हूँ तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि रुपीज सिक्स पॉइंट फाइव पर शेयर वो देता है रिलायंस। तो रिलायंस का शेयर आप खरीदते हो तो कब कब किसको कितना कौन सी डेट को डिविडेंड मिला है, यानी कि इस तारीख के पास, इस तारीख को आपके पास उतने शेयर होना चाहिए तो अपने आप आपको डिविडेंड मिल जाएगा, चाहे आपने 5 दिन पहले ही खरीदे हो। उस तारीख जिस दिन भी ये डिसाइड होता है उससे एक, एक से दो दिन के आसपास आपके पास अगर शेयर रखे हुए हैं तो अपने आप आपके DMAT Account में अकाउंट नंबर भी मैप है सेविंग अकाउंट, तो अपने आप रिलायंस पैसा निकाल के सीधे आपके सेविंग अकाउंट में छोड़ देगा लाके। तो अगर आपके पास एक शेयर है तो साढ़े छह रुपये आपके सेविंग अकाउंट में अपने आप क्रेडिट हो जाएंगे। तो क्योंकि ये सब कुछ आपस में लिंक्ड है तो ये आपके ट्रेडिंग अकाउंट से लेना देना नहीं है, यहाँ पे Angel Broking Zerodha का कोई लेना देना नहीं है। सीधे रिलायंस के अगर आपके DMAT Account में शेयर रखे हुए हैं तो रिलायंस आपको साढ़े छह रुपये आपके सीधे सेविंग अकाउंट में क्रेडिट कर देगा और रिलायंस आपको बाकायदा एक मेल भी भेजेगा कि भैया हमने इतने शेयर आपके पास हमारे थे तो हमने इतने रुपए आपके सेविंग अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए। तो अपने आप आपको कुछ नहीं करना है, जितना डिविडेंड सामने वाली कंपनी देती है उतने पैसे आपको पर शेयर के हिसाब से आपके सेविंग अकाउंट में जो है वो क्रेडिट हो जाएंगे। तभी तो बोला जाता है सेविंग अकाउंट भी लिंक्ड है डीमैट से, डीमैट भी लिंक है ट्रेडिंग से, तो आपस में तीनों लिंक्ड हैं। तो यहाँ पे आके आप देख सकते हो कि कब किसको कितना डिविडेंड मिला है, कौन सी कंपनी कितना डिविडेंड देती है, कोई कंपनी डिविडेंड देती भी है कि नहीं। अब यहाँ पे एक डाउट आ रहा होगा कि अरे साढ़े छः क्यों दे रहे हैं, ज़्यादा दे देते, ये कर देते, वो कर देते। तो भैया साढ़े छः जो आपको ये दे रहे हैं, ये एक तरह से आप बोल तो सकते हो आपको मिल रहा है, लेकिन ये आपके लिए नहीं है। वैसे आप इसको यूज़ तो कर सकते हो, बट ये दिया किस लिए जाता है उसके बारे में समझते हैं। अब देखो रिलायंस जो है ये कंपनी किसी ना किसी ने बनाई होगी, सबको पता है किसने बनाई है। तो यहाँ पे शेयर होल्डिंग्स पे जाते हैं, तो उसी कंपनी के ऊपर लिखा हुआ है शेयर होल्डिंग। शेयर होल्डिंग पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दिखा देगा कि इसके प्रमोटर यानी कि जिसने कंपनी स्टार्ट करी थी उसके पास पूरी कंपनी का कितना परसेंट शेयर है। तो 50% से ज़्यादा शेयर उनके प्रमोटर्स के पास है। उसके बाद एफआईआई फॉरेन इन्वेस्टमेंट के पास कितना शेयर है, ये इंडियन इन्वेस्टमेंट के पास, डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट के पास कितने परसेंट का शेयर है। उसके बाद आप नीचे आएंगे तो म्यूचुअल फंड में कितने परसेंट का शेयर लगा हुआ है। तो ऐसे करके यहाँ पे आपको सारी चीज़ें मिलेंगी। फिर अदर्स में इतने परसेंट आएगा। तो हम जो Share Market में पैसे लगा रहे हैं, दे रहे हैं, वो कहीं ना कहीं इसमें से आठ दस परसेंट ही हमारे पास है। उस आठ दस परसेंट के ही शेयर आपस में बटे हुए हैं। बाकी तो भैया ये आधे से ज़्यादा फिफ्टी सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा शेयर उन कंपनी वालों के पास है। तो अगर आज स्टॉक का प्राइस इंक्रीज होगा तो जिसके पास ज़्यादा शेयर होंगे उसी का तो प्रॉफिट बढ़ा। तो अब यहाँ पे ऊपर आता है प्रमोटर एच, तो शेयर होल्डिंग के अंदर प्रमोटर एच करके आएगा। इस पर आप क्लिक करेंगे तो लिंक खुलेगा कि इस पर्टिकुलर कंपनी में कितने एग्जैक्ट शेयर किसके पास हैं। अब आप नीचे आइए, अब आपको दुनियादारी समझ आएगी कि भैया मुकेश अंबानी के पास कितने शेयर हैं। चलो गिनते हैं, one ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh. तो भैया 72 लाख शेयर मुकेश अंबानी के पास है। हम तो 10-20 शेयर में इतने रो रहे हैं। अगर आज इसकी वैल्यूएशन निकाली जाए तो अपन इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं आज के रेट से। आज का रेट कितना है, पंद्रह सौ रुपये का है। तो इतने शेयर इनके पास हैं, इसलिए बोला जाता है कि इनकी वेल्थ कितनी है, क्योंकि इतना माल इनके पास रखा हुआ है। इसको मल्टीप्लाई किया तो अब इसको गिन लो भैया, इतने रुपए के शेयर जो हैं वो मुकेश अंबानी के पास हैं। कितने हो गए वैसे, one ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore ten crore ten crore hundred crore फिर थाउजेंड करोड़। तो पता नहीं कितने लाखों करोड़ों के जो शेयर्स हैं वो मुकेश अंबानी के पास हैं। ऐसे ही इनके नीता अंबानी के पास भी 67 लाख शेयर हैं। उसके बाद ईशा अंबानी के पास भी 67 लाख शेयर हैं। आकाश अंबानी के पास भी इतने शेयर हैं। तो ऐसे आप देखोगे तो सबके पास यहाँ पे परसेंटेज लिखा है किसके पास कितने शेयर हैं। अब यहाँ पे दिखा रहा है कोई एलएलपी कंपनी है, इसके पास भी 11% के शेयर है। अब ये कंपनी किसके नाम है उसके लिए इसको भी सर्च करो तो इसमें पता चलेगा इस कंपनी के डायरेक्टर कौन है। तो हम यहाँ पे देखने आए कि इस कंपनी के डायरेक्टर्स कौन लोग हैं। तो यहाँ पे हमको पता चलेगा कि यहाँ पे नीता मुकेश अंबानी ही डायरेक्टर है, उसके बाद आकाश मुकेश अंबानी ही डायरेक्टर हैं। तो अपने घर ही घर के बच्चों के पास एक कंपनी है, उस कंपनी के पास इतने शेयर इसके हैं। तो ऐसे करके आप यहाँ एक एक चीज़ देख सकते हो कि किसके पास कितने शेयर्स हैं। तो अभी तो जब शेयर्स के प्राइस अप डाउन होते हैं तो कहीं ना कहीं हम लोग ही उसके प्राइस अप डाउन कर रहे हैं, लेकिन इनको बैठे बिठाए इनने कंपनी खोली, इतना दिमाग लगाया, तो इनके पास जब इनने कंपनी खोली तब तो इनके फ्री के शेयर थे। आज मैं कंपनी खोलूंगा तो सौ परसेंट मेरे पास है, कल मैं बोलूँ चलो दस परसेंट मैं अपना आईपीओ लॉन्च कर देता हूँ तो नब्बे तो फिर भी मेरे पास है। तो जब लोग खरीदेंगे बेचेंगे तो अभी तो आपस में शेयर्स घूम रहे हैं, लेकिन इनकी वैल्यूएशन बढ़ती जाती है क्योंकि इन लोगों के पास भी तो वही कंपनी के शेयर हैं। तो घुमा फिरा के बोलें तो ये कहना गलत नहीं है कि अगर आज शेयर का प्राइस अप डाउन हो रहा है तो ये पैसे कंपनी के पास नहीं जा रहे, लेकिन कंपनी के अंदर जो लोग काम कर रहे हैं उनके पास इतने शेयर हैं। अब जो वो साढ़े छः रुपये की बात आई थी कि एक शेयर पे साढ़े छः रुपये मिलेंगे, अब चलो ईशा अंबानी की बात करते हैं। अब ये पॉकेट मनी तो लेते नहीं होंगे, अगर ये इतने शेयर इनके पास हैं तो साढ़े छः रुपये जो हैं इनको मिलने वाले हैं एक शेयर के, तो इंटू सिक्स पॉइंट फाइव कर दो तो इतने रुपए इनको एक साल के सिर्फ डिविडेंड के नाम पे मिल जाते हैं। शेयर तो इनने बेचे ही नहीं, तो कितने हो गए, one ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore, तो चार करोड़ के आसपास जो है वो ईशा अंबानी के पास अकाउंट में आ जाते हैं, क्योंकि ये कंपनी डिविडेंड देती है एक शेयर पे साढ़े छः रुपये। तो डिविडेंड का मेन फंडा ही ये है कि जो उनके प्रमोटर्स हैं वो लोग सैलरी लेते हैं नहीं लेते हैं वो एक अलग बात है, फिक्स्ड है, लेकिन उनका जितना प्रॉफिट होता है तो जिसके पास जितने शेयर हैं उस हिसाब से वो डिविडेंड सप्लाई हो जाती है। तो जिसके पास सत्तर लाख शेयर हैं वो साढ़े छः से मल्टीप्लाई करेगा तो कितना अमाउंट हो गया करोड़ों में, तो वो इन लोग को डिविडेंड के नाम पे कंपनी से निकाल लेते हैं ये पैसा। अब हमको क्यों प्रॉफिट हो जाता है, क्योंकि हम सौ दो सौ पाँच सौ हज़ार शेयर खरीद के बैठे हैं, तो वो जो साढ़े छः है वो तो सबको मिलना है, तो हमारे पास भी तो सौ दो सौ शेयर है, तो छः सौ सात सौ रुपये हमको भी डिविडेंड के नाम पे सौ शेयर पे मिल जाता है। तो डिविडेंड का फंडा इन कंपनियों वालों के पास जो इतने सारे लाखों में शेयर्स हैं इनके लिए होता है कि इनको जो है हर साल कुछ पैसा दिया जाए कंपनी की तरफ से, तो ये डिविडेंड के नाम पे वो पैसा शेयर्स के हिसाब से निकाल लेते हैं। तो भैया घुमा फिरा के बोलें तो हमने सब कुछ समझ लिया, शेयर खरीदना कैसे है, बेचना कैसे है, DMAT Account में कहाँ से आएंगे, डिविडेंड कौन देगा, शेयर कैसे पता लगाएं कि ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, और जो हम पैसे देते हैं हर पैसे के ऊपर कहीं ना कहीं टैक्सेस भरे पड़े हैं, एसटीटी लगेगा, जीएसटी लगेगा, ब्रोकरेज लगेगा, SEBI का चार्ज लगेगा, दुनिया भर के चार्जेस लग जाएंगे। अब मान लो बाय लक सारे चार्जेस काट कूटने के बाद मैंने थोड़े से पैसे कमा लिए, Share Market से मैंने दो तीन हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार कमा लिए, ये मैंने कमा लिए पैसे, लेकिन अब भैया इनकम टैक्स लगेगा क्योंकि आपकी इनकम हो गई। आपने इतने सारे टैक्सेस भरने के बाद, ब्रोकरेज भरने के बाद, सब करने के बाद आपने अगर पैसे कमा लिए तो उस कमाए हुए पैसे पे टैक्स लगेगा, उसको बोला जाता है इनकम टैक्स। अब यहाँ पे ये दो तरीके से लगता है। पहला होता है शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, इसका मतलब है आपने कोई भी शेयर खरीदा, डिलीवरी वाला, डिलीवरी वाला अगर आपने शेयर खरीदा और एक साल के पहले ही उसको बेच दिया तो जितने भी रुपए में बेचा उसमें अगर आपको प्रॉफिट हुआ है तो उस प्रॉफिट के ऊपर पंद्रह परसेंट का फ्लैट टैक्स लगेगा।
अब मान लो एक हज़ार रुपये मैंने कमाए और मैंने एक डिलीवरी का शेयर खरीदा और 10 15 20 दिन बाद उसको बेच दिया और उस पूरी प्रोसेस में एक हज़ार रुपये मैंने कमा लिए, तो अब उस एक हज़ार रुपये के ऊपर पंद्रह परसेंट का इनकम टैक्स लगेगा। तो जहां से भी आप इनकम टैक्स भरवाते होगे उनको आपको बताना पड़ेगा कि भैया मैंने शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन कमाया, मैंने शेयर्स एक साल के पहले ही बेच दिए तो मुझे इतना रुपये जो है कमाई हुई है। तो वो उसका एक पर्टिकुलर फॉर्मेट होता है, उसमें जाके वो टैक्स आपको भरना पड़ेगा, तो गवर्नमेंट उसके ऊपर भी टैक्स लेगी। अब यहाँ पे दूसरा होता है लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। इसका मतलब है आपने जो भी स्टॉक खरीदा डिलीवरी वाला, वो अगर एक साल बाद बेचते हो, एक साल मतलब बाद बेचते हो, तब उसको बोला जाता है लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। एक साल के पहले बेच दिया तो शॉर्ट टर्म पंद्रह परसेंट फ्लैट। अगर लॉन्ग टर्म में आते हो, एक साल के बाद बेचते हो, तो उसके ऊपर अगर एक लाख से ज्यादा कमाई कर लेते हो आप एक साल के बाद वो आपके स्टॉक्स पे, तो उस पर फ्लैट दस परसेंट का टैक्स लगेगा। तो एक लाख तक कमाओगे, एक साल के बाद अगर बेचा और एक लाख तक कमाया तो कोई उस पर टैक्स नहीं है। एक लाख के ऊपर कमाया तो दस परसेंट का फ्लैट लगेगा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। तो short term capital gain, long term capital gain, सब कुछ करने के बाद अब हम इनकम टैक्स भी भरेंगे इस पैसे पे। अब यहाँ पे अगर आप इंट्राडे करते हो, रोज कमाते हो रोज बेचते हो, या एफ एन ओ करते हो, फ्यूचर एंड ऑप्शंस में जाते हो, तो जो भी आपका टैक्स का स्लैब लगता है, अगर पांच लाख के ऊपर है तो इतने परसेंट होगा, दस लाख के ऊपर है तो इतने परसेंट, तो किसी ना किसी स्लैब में आप आते होगे इनकम टैक्स के स्लैब में, तो वो पर्टिकुलर स्लैब के हिसाब से उसके ऊपर जो आप कमाई करोगे उस पर टैक्स लगेगा। तो ये आसान है हमारे लिए कहना कि भाई हम पैसे कमाने जा रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं देखें तो हम पैसे चलो कमाए नहीं कमाए ये तो अलग बात है, लॉस भी होगा, लेकिन ये सब लोग तो पैसे कमाएंगे ही कमाएंगे। गवर्नमेंट इनकम टैक्स कमा लेगी, इस एक्सचेंज जो है एसटीटी कमा लेगा, SEBI पैसे कमा लेगा, ब्रोकरेज पैसे कमा लेगी, तो दुनियादारी मेरा लॉस हो प्रॉफिट हो ये सब पैसे कमाएंगे। और जब प्रॉफिट होगा तो गवर्नमेंट फिर आ जाएगी इनकम टैक्स लेने। तो ये भी ध्यान रख रही है कि जो भी आप पैसे कमाने वाले हो उसका पीएनएल देख लें, प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट। तो ये जो कंपनी है Angel Broking, Zerodha या जहां भी अकाउंट खोलोगे तो ये लोग आपको पीएनएल निकाल के देंगे। इनकी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में जाना, वहां पे पीएनएल सिलेक्ट करके स्टेटमेंट जनरेट करना, तो ये सब कुछ मैच करके आपको बता देंगे कि आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन कितने रुपए का है और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कितने रुपए का है। फिर वो स्टेटमेंट आप शेयर करोगे आपके सीए के पास, तो वो सीए उस पर्टिकुलर अमाउंट पे जो है वो कहीं ना कहीं टैक्स निकाल के आपको बोलेगा इतना टैक्स हमको भरना है। तो ये भी याद रखिए, टैक्स भी भरना पड़ेगा, टैक्स नहीं भरोगे तो गवर्नमेंट के नीचे ही हो, गवर्नमेंट के ऊपर नहीं हो। Share Market में लाखों करोड़ों तो कमा दिए, टैक्स नहीं भरा तो गवर्नमेंट उठा के ले जाएगी। घुमा फिरा के अब अगर आप मुझसे पूछो इतनी मगजमारी करने के बाद जो पैसा आएगा वो किस काम का, तो भैया काम का नहीं है तभी तो आप नहीं थे Stock Market में। लेकिन अब आपको लग रहा है कि मैं पैसे कमा लूंगा, ये सब मैनेज कर लूंगा, तो आप आ सकते हैं Stock Market में। तो अब बात आती है मैं इन्वेस्ट करूं ही क्यों। तो भैया मेरा सीधा साधा लॉजिक है, अगर आपको इन्वेस्ट ही करना है तो आपके पास एफडी होती है, गोल्ड होता है, लेकिन अगर आपको उससे ज्यादा रिटर्न चाहिए तो Stock Market में तो आइए, लेकिन इक्विटी में डिलीवरी लीजिए।
आप आज अगर आपको लगता है कि एक लाख रुपए मेरे पास अभी फालतू रखे हैं, फालतू इन द सेंस एक दो पाँच साल तक मुझे उसका यूज़ नहीं है, तो आप किसी अच्छी कंपनी, बड़ी कंपनी के शेयर्स खरीद के अपने DMAT Account में रख लीजिए, एक साल बाद उसको बेच देना, तो एक साल बाद उसका कभी ना कभी तो प्रॉफिट इंक्रीज होगा, होगा ही होगा, तो वो उसको आप बेच सकते हो। लेकिन अब अगर आप मुझे बोलो कि चलो इससे अच्छा तो मैं म्यूचुअल फंड में डालूंगा, तो म्यूचुअल फंड का कॉन्सेप्ट पता है, म्यूचुअल फंड क्या करता है, आपसे पैसे लेता है, उस पर एक दो परसेंट काट के म्यूचुअल फंड वाला बैठा रहता है, वो उसकी फीस हो गई। अब वो पैसा घूम फिर के लगाएगा Stock Market में, इन जो टॉप थर्टी कंपनी है, टॉप हंड्रेड कंपनी है, इस पे ही पैसे लगेंगे आपके म्यूचुअल फंड। अब उसमें आप एस आई पी कर देते हो तो आपको Share Market से लेना देना नहीं है, ये आप सोचते हो। लेकिन अगर आज की तारीख में आप देखो तो हर महीने जो आप एस आई पी करा के बैठे हो वो पैसा जा Stock Market में ही रहा है, लेकिन वो क्या करते हैं तीस पैंतीस कंपनी में उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, दस बीस कंपनी लॉस में जाएगी, बाकी तो प्रॉफिट में आएगी। तो ऐसे घूम फिर के आपका प्रॉफिट का थोड़ा परसेंटेज बढ़ जाता है। लेकिन घूम फिर के अगर आप ये खुद से मैनेज कर सको तो आप डायरेक्टली तीस कंपनी में पैसे लगा दो, डिलीवरी ले लो। बात एक ही है, एक रास्ता वो है जिसको कुछ नहीं करना, अपने एक साइन करके दे दिया, अकाउंट में सैलरी आ रही है, एस आई पी कटते जा रही है, वो घूम फिर के लग Stock Market में ही रही है। लेकिन आप चाहो तो खुद से अगर नॉलेज है, अगर आप चाहते हो कि मैं कर सकता हूं, तो आप Stock Market में डायरेक्ट आ सकते हो। तो म्यूचुअल फंड को आपने बाईपास कर दिया। तो म्यूचुअल फंड कोई मसीहा नहीं है कि पैसा लाके ही देगा, वो लगाता है Stock Market में ही है, लेकिन आपको बताता भी नहीं है कौन कौन सी कंपनी में कितने कितने रुपए आपके लगे। लेकिन अगर आप Stock Market में आते हो तो आपको पता है कि कौन सी कंपनी में कितने रुपए लगा के बैठा हूं, DMAT Account में पोर्टफोलियो दिख रहा है, इनकेस में पोर्टफोलियो दिख रहा है, जिस दिन लगेगा बीस तीस परसेंट का रिटर्न आ रहा है, पैसे बाहर निकाल लेंगे, पैसे बाहर निकाल के टैक्स भर के अपना एंजॉय करेंगे। तो भैया अब अगर आप मुझसे पूछें कि भाई इतना सब बता दिया तो अब ये भी बता दो कौन कौन से स्टॉक्स में मैं डिलीवरी ले लूं ताकि एक दो पाँच साल बाद मुझे थोड़ा बहुत प्रॉफिट हो जाए। तो भैया मैं तो कोई नहीं होता ये सब बताने वाला, मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हो रहा। एक्सपर्ट भी कभी मत जाइएगा किसी के पास टिप्स लेने, क्योंकि जो टिप्स वो दे रहे हैं वो उनकी ब्रोकरेज, उनके वो जो पैसे हैं वो उसको कमाने के लिए दे रहे हैं। आपका प्रॉफिट हो लॉस हो उसको गवर्नमेंट को कोई लेना देना नहीं है, इन कंपनी वालों को लेना देना नहीं है। तो वो जो बेचारा स्टॉक टिप्स दे रहा है उसको क्या लेना देना, आपको लॉस हो कि प्रॉफिट हो। तो देखो यहाँ पे मैंने थोड़े स्टॉक्स जो है खुद की रिसर्च करके निकाले हैं, जो कि अगर लॉन्ग टर्म देखोगे तो बढ़ेंगे। अब ये सोचोगे आज खरीद के दो महीने बाद बेचूंगा तो हो सकता है लॉस भी हो जाए, और मैं कोई भी नहीं होता ये बताने वाला, ये सिर्फ मेरा रिकमेंडेशन है, मैं सजेशन नहीं दे रहा हूँ कि भाई इसमें ही डालो ये करो लॉस हो जाएगा, तो मेरी जिम्मेदारी नहीं है, इसमें आपकी ही जिम्मेदारी है। तो मैं तो यही सजेस्ट करूंगा थोड़ा सा पैसा निकालो, पहले तो एक हज़ार दो हज़ार रुपये आप निकालो, अकाउंट खुलाओ, इसमें डालो। अब एक दो हज़ार के अंदर ही थोड़े दिन तक खेलो, एक महीने तक खरीदो बेचो खरीदो बेचो, वो एक हज़ार रुपये खत्म कर दो, मैं तो बोल रहा हूँ। लेकिन इससे आपको एक्सपीरियंस आएगा। अब एक साथ बहुत सारा पैसा लगा के लॉस करोगे तो दिक्कत है, यहाँ पे लॉस होगा तो एक दो हज़ार का ही होगा। जब आपको कॉन्फिडेंस आ जाए कि हाँ मैं एक हज़ार के ग्यारह सौ रुपये कर सकता हूँ, तब फिर थोड़ा सा और पैसे डालना। लेकिन कभी भी लालच मत रखना कि यहाँ पे प्रॉफिट आ रहा है तो और डाल दो और डाल दो और डाल दो, क्योंकि ये स्टेज आपकी लाइफ में आएगी, मेरी लाइफ में भी आई थी, मुझे अच्छा लगने लगा था एक तरह से, लत लग गई थी कि हाँ भाई यहाँ तो रोज बढ़ रहा है, रोज डालो रोज निकालो, लेकिन घूम फिर के जो पैसा यहाँ कमाओगे वो गवा के भी जाओगे, क्योंकि अगर आपकी कमाई हो रही है तो किसी ना किसी की तो लॉस हो ही रही होगी। तो आज अगर आपकी कमाई हो रही है तो हो सकता है कल वो लॉस आपका होके और किसी की कमाई में कन्वर्ट हो जाए। पैसा कट ही तो रहा है, पैसा नया आ थोड़ी रहा है। आप जितना पैसा भी लगाओगे वो कम ही हो रहा है। इन सबको टैक्सेस देने के बाद जो पैसा कम हुआ उसी पे आपने कमाया, और आपने अगर कमाया तो किसी का तो लॉस हुआ होगा। तो ऐसे घूम फिर के पूरी चेन चल रही है, साइकिल चल रही है। आज अगर आपका प्रॉफिट है तो हो सकता है कल आपका लॉस भी हो। तो यहाँ पे कुछ शेयर्स हैं जो आप अगर लॉन्ग टर्म के लिए लगाते हो तो मेरे हिसाब से ठीक ठाक शेयर जो है आपको रिटर्न्स दे देंगे। पहला रिलायंस है, क्योंकि रिलायंस में बहुत सारी चीजें एक ही शेयर में आ जाती है। टेलीकॉम भी आ गया, क्रूड ऑयल भी आ गया, इनका रिटेल बिजनेस भी आ गया, तो एक तरह से ये डाइवर्सिफाई हो गया सारी चीजें। तो रिलायंस के शेयर आप खरीद सकते हो, टीसीएस के शेयर खरीद सकते हो। तो ये जो मैं शेयर्स बता रहा हूँ ये टॉप में ही आते हैं, मैं नीचे तक गया ही नहीं कि छोटी कंपनी हो या मीडियम कंपनी हो। हम बड़ी कंपनी में ही पैसे लगाएंगे क्योंकि हमको पता है पांच साल बाद ये बड़ी कंपनी रहेंगी, तो छोटी कंपनी दो साल बाद ही बंद हो जाए क्या कर लोगे। आपके शेयर रखे रह गए, कंपनी बंद हो गई, कंपनी भग गई तो बेचोगे किसको, लोग जब लेंगे नहीं तो आप बेच नहीं पाओगे। तो यहाँ पे आप रिलायंस में लगा सकते हो, टीसीएस में लगा सकते हो। आप बैंक्स में लगाना चाहो तो मैं आईसीआईसीआई को प्रेफर करता हूँ, क्योंकि मेरे सारे बैंक्स के अकाउंट जो है वो आईसीआईसीआई में। तो मैं पैसे मेरे अकाउंट में रखूँ या वो पैसे के मैं इसी बैंक के स्टॉक्स ले लूँ, मेरे लिए बात तो एक ही है। तो मैं भरोसा करता हूँ तो मैं आईसीआईसीआई पे लगाता हूँ। इसी के हिसाब से आप एचडीएफसी पे लगा सकते हो। इसके अलावा आप आईआरसीटीसी पे भी लगा सकते हो। रेलवे है, अब रेलवे गवर्नमेंट की हो गई, लेकिन हाँ बोल सकते हो अब लॉस में है, प्रॉफिट में, लेकिन अभी अभी आईपीओ आया था तो आप चाहो तो इस पर भी लगा सकते हो। तो ऐसी कंपनी में लगाओ। तो जो कंपनी आप सिलेक्ट करो तो ये समझो कि पांच साल बाद भी क्या ये कंपनी चलेगी, चलेगी तो जो भी ये सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है कंपनी, क्या वो पांच साल बाद भी वो दे पाएगी, मतलब चीजें चेंज तो नहीं हो जाएगी। जैसे अब मैं कल को बोलूं कि आप किसी टायर वाली कंपनी पे लगा दो या किसी ऑटोमोबाइल वाली कंपनी पे लगा दो, कल को लोग गाड़ी खरीदना बंद कर दें, टायर्स बंद हो जाएं, तो फिर क्या करोगे। तो वो चीजें आपको समझना, इलेक्ट्रिक जमाना आ रहा है, तो बहुत सारी चीजें हैं। तो आपको एक बार अगर लॉन्ग टर्म सोच रहे हो तो ये समझो कि जिस कंपनी में लगा रहे हो पहले तो उस पर भरोसा रखो कि वो पांच साल तक चलेगी, चलेगी तो जो भी वो चीजें चलाती है क्या वो चीजें तब भी चलेंगी पांच साल तक, तब वो कंपनी सिलेक्ट करो और अपना पैसा उसमें लगा के इन्वेस्ट करके भूल जाओ। अब रोज मत देखो कि भाई ये तो लॉस में हो गया, ये तो प्रॉफिट में हो गया, निकाल लो निकाल लो। अब एक दिमाग रखना कि अगर मैंने पैसे लगाए हैं इन्वेस्टमेंट के नाम पे तो मिनिमम एक साल तो रखना बॉस, एक साल के बाद ही निकालना, तो मैं बोल सकता हूं आपको प्रॉफिट होगा। लेकिन एक साल के पहले निकाल लिए, रोज महीने में ही देखते रह रहे हैं यार आज तो लॉस हो गया, वो आज तो प्रॉफिट हो गया, तो फिर वो आपके लिए ये इन्वेस्टमेंट है ही नहीं। आप एफडी में रख दो, आपको चुपचाप बैठे बैठाए छह परसेंट सात परसेंट मिल जाएगा, वो उसके लिए अच्छा है। लेकिन यहाँ पे लगा रहे हो तो ये थोड़ा सा पेशेंस यहाँ पे चाहिए कि अगर पैसा लगा रहे हो तो आपको रुकना है एक दो साल तक, उसके बाद ही ये डिलीवरी वाली चीजें देखोगे। अब आपको ट्रेडिंग ही करना है, रोज ही पैसा कमाना है, तो ये सब भूल जाओ कंपनी, फिर तो बस इंट्राडे में घुस जाओ। जो फर्जी कंपनी मिले जिसके शेयर ऊपर नीचे हो रहे हो उस पर इंट्राडे लगाओ, क्योंकि उसको फिर डिलीवरी का लेना देना नहीं है, आपको हर दिन ही पैसा कमाना है, तो आप ट्रेडिंग कर सकते हो। लेकिन मैं वो सजेस्ट नहीं करता हूं, उसमें पीस ऑफ माइंड चला जाता है, दिमाग खराब होता है, लॉस होता है। लॉस तो होगा ही ना बॉस, अगर किसी का प्रॉफिट हो रहा है तो किसी के लॉस की वजह से ही तो प्रॉफिट हो रहा है। अगर आप आज को प्रॉफिट हुआ है तो कल किसी को आप लॉस दोगे तब तो उस सामने वाले का प्रॉफिट होगा। तो मेरे हिसाब से तो बस आप इक्विटी डिलीवरी में खेलोगे तो सुकून भरी जिंदगी में रहोगे, बाकी ऑप्शंस तो खुले ही हैं।
जो चाहो मन में कर सकते हो। घुमा फिरा के बोले तो चाहे मेरा प्रॉफिट हो लॉस हो, एक चीज़ मुझे समझ आई, बहुत सारे लोगों का प्रॉफिट ही हो रहा है। पहला तो ये DP वाली कंपनी Angel Broking Zerodha, उनको प्रॉफिट लॉस से क्या लेना ना, अपना ब्रोकरेज निकाल के भाग रही है। एक्सचेंज, उसको फालतू का प्रॉफिट हो रहा है, चाहे लॉस हो किसी को भी उसका तो प्रॉफिट होगा, SEBI का प्रॉफिट होगा, गवर्नमेंट का प्रॉफिट होगा। तो एक चीज़ मेरे दिमाग में ये भी आई कि क्यों ना मैं भी Angel Broking Zerodha जैसी कोई वेबसाइट ही खोल लूँ, कोई एक रजिस्ट्रेशन ही करा लूँ, तो इसमें तो और अच्छी बात है, लोग पैसा लगाएंगे, मेरा बैठे बैठाए सिर्फ प्रॉफिट ही होगा, इसमें मेरा लॉस कहाँ है। तो मैंने बहुत सारी रिसर्च करी, तो हम भी ऐसी कंपनी खोल सकते हैं, हम खुद Depository Participant बन सकते हैं। बाकायदा आपको हर एक्सचेंज में जाके अप्लाई करना है, वो आपको अप्रूवल देंगे, फिर वो आपको लीज लाइन कनेक्शन देंगे, आप फिर सारे स्टॉक्स के जितने ट्रेड होते हैं वो आप जैसे ये लोग इनकी ऐप से लगाते हैं वैसे आपकी ऐप बना के लोगों को दे के आप उनके ऑर्डर्स लेके आप सीधे एक्सचेंज में लगा सकते हो, सब कुछ आप कर सकते हो, ऐसी कंपनी आप बना सकते हो। तभी तो पंद्रह हज़ार से ज़्यादा कंपनी है, कुछ इतना डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन टेक्निकली देखें तो बहुत थोड़ी दिक्कत है। पहली बात तो उसमें इन्वेस्टमेंट चाहिए, वहाँ पे सिक्योरिटी डिपॉजिट होता है, बहुत सारे अप्रूवल्स लगते हैं, तो दस पंद्रह करोड़ रुपए मिनिमम लगते हैं जो मैंने रिसर्च करें ऐसी कंपनी को रजिस्ट्रेशन कराने में। एक बार रजिस्टर्ड हो गई, चलो मैंने मोबाइल ऐप भी बना ली, वेबसाइट भी बना ली, अब बात आएगी प्रमोशन की। अब मैं वापस जाऊंगा लोगों के पास कि मेरे अंदर आके आप DMAT Account खोलिए। अब आप जब इन दो कंपनी Angel Broking Zerodha पे भरोसा नहीं कर रहे, पंद्रह हज़ार कंपनी पहले से हैं उन पे भरोसा नहीं कर रहे, तो आपको क्या लगता है कोई मेरी कंपनी पे भरोसा करेगा? तो ये भी एक अपॉर्चुनिटी है। तो ये जो कंपनीज हैं ये भगवान नहीं है, ये भी हम जैसे लोगों ने ही बनाई है, तो हम भी चाहें तो ऐसी कंपनी बना सकते हैं। तो मैं थोड़ा रिसर्च कर रहा हूँ कि क्या ये कंपनी बनाए, क्योंकि ये तो और अच्छी चीज़ हो जाएगी ना, बैठे बैठाए ब्रोकरेज आएगा और कॉम्पिटिशन आएगा। कोई बीस रुपये ले रहा है इंट्राडे में, मैं दस रुपये दे दूंगा, तो लोग आएंगे कि नहीं आएंगे? तो बहुत सारे इनोवेशन भी किए जा सकते हैं, तभी तो इतनी सारी कंपनी रजिस्टर्ड हो रही है और इतने सारे हर कोई बोल रहा है कि हमारे अंडर में आके DMAT Account खोलो। तो ये भी एक तरीका है। तो आपको वही समझना है, हर चीज़ एक कॉन्सेप्ट गेम वाइज समझो कि एक्सचेंज इतना काम कर रहा है उसको क्या मिल रहा है भाई, उसको एसटीटी मिल रहा है, उसको टैक्सेस मिल रहे हैं, ये लोग इतनी मेहनत कर रहे हैं, इतना एम्प्लॉय कर रहे हैं, इनको क्या मिल रहा है, इनको ब्रोकरेज मिल रहा है, तो क्यों ना मैं भी ऐसी कंपनी खोल लूँ। तो आपका दिमाग जितना ओपन रखोगे उतना मजा आएगा। कोई भी यहाँ पे भगवान नहीं है, कल को चाहो तो गवर्नमेंट में भी आप जा सकते हो, आप पीएम भी बन सकते हो, रास्ता सब है, लेकिन जाना है कि नहीं उसके लिए दिमाग चाहिए, मोटिवेशन चाहिए और आपकी मेहनत चाहिए। अब Stock Market में आते हो तो मेहनत मेहनत तो नहीं है यहाँ पे, चलो मेहनत थोड़ी सी बोल सकते हो कि है, क्योंकि इतना लंबा वीडियो देखा है तो मेहनत तो आपने करी है, लेकिन आप कल को ट्रेडिंग करोगे तो उसमें क्या मेहनत है, ऊपर नीचे अपने आप हो रहा है, आपको क्लिक करना है, क्लिक करना है, क्लिक करना है, मिला तो मिला, नहीं तो नहीं, तो यहाँ पे लक भी आता है। तो Stock Market ठीक है, अच्छा है, एक तरीका है, आप जा सकते हो, समझा दिया। डिलीवरी में जाओगे तो सुकून भरी जिंदगी है, इंट्राडे एफएनओ कमोडिटी में जाओगे तो लॉस भी होगा, लॉस होगा तो मेरे पास मत आना कि मैंने सिखाया था लॉस हो गया, ये सब आपके ऊपर है। मैं था, मेरा सिर्फ काम जो है वो नॉलेज देने का है, तो जितना नॉलेज हो सकता था मैं आपको दे दूं एक वीडियो में, इसलिए ये पूरा वीडियो बनाया। अब यहाँ पे देखो थोड़े फ्रॉड्स भी होते हैं, आपको लोग आएंगे बोलेंगे दो तीन हज़ार रुपये की मेंबरशिप ले लो, मैं आपको स्टॉक टिप्स दूंगा। तो भाई टिप्स किसी से नहीं लेना अपन को, अपने पास दिमाग है, अपन जब ऐसी कंपनी बनाने का सोच सकते हैं, बना सकते हैं, तो वो कौन होता है बताने वाला कि वो कंपनी ऊपर जाएगी कि नीचे जाएगी। हम हमारे लेवल की रिसर्च करेंगे कि कौन सी कंपनी ऊपर जाएगी कौन सी नीचे जाएगी। उनका तो कैसा रहता है, वो कंपनी वाले उनको पैसा दे देंगे कि भाई आज सबको बोल दो ये ऊपर जाएगा, तो वो बोलेंगे उनके पूरे नेटवर्क में पच्चीस तीस पचास लाख लोगों को कि भाई ये कंपनी ऊपर जाने वाली खरीद लो, सब खरीदेंगे, डिमांड बढ़ जाएगी, तो एक तरह से वो एल्गोरिथम मैनिपुलेट हो जाएगा, तो अपने आप प्राइस इंक्रीज हो जाएगा, फिर प्राइस डिक्रीज हो जाएगा। तो स्टॉक टिप्स वाले जितने लोग हैं इनसे भाई दूर रहो, ब्रोकर लोगों से दूर रहो। जिंदगी अपनी है, अपनी मोबाइल ऐप है, अपने पास अपना पैसा है, अपन अपना दिमाग लगाएंगे, अपने दिमाग से खेलेंगे। नॉलेज हर जगह से लो, लेकिन डिसीजन खुद का होना चाहिए। उसने बोल दिया ये खरीद लो ऊपर जाएगा तो नहीं खरीदना है, दिमाग तो लगाओ, ऊपर जाएगा तो क्यों जाएगा भाई। तो ऐसे करके आप इन लोगों से तो पहले आप दूर ही रहिए। इसके अलावा भी बहुत सारे आपके डाउट्स हो सकते हैं, जैसे कि अगर मैंने एक Angel Broking में अकाउंट खोल लिया, DMAT Account खोल लिया, तो क्या मैं Zerodha में वापस खोल सकता हूँ? तो भैया आप खोल सकते हो, आप किसी भी एक कंपनी में एक अकाउंट खोल सकते हो। अब पंद्रह हज़ार कंपनी है तो सब में भी आप एक एक अकाउंट खोल सकते हो, तो आपके पंद्रह हज़ार DMAT Account खुलेंगे, पंद्रह हज़ार ट्रेडिंग अकाउंट खुलेंगे। लेकिन शर्त यही है कि एंजल में अगर खोला है तो एंजल में एक ही होना चाहिए, Zerodha में खोला है तो Zerodha में एक ही होना चाहिए, लेकिन अलग अलग वेंडर में आप अलग अलग अकाउंट खोल सकते हो। लेकिन अगर आप घूम फिर के देखो तो इसमें आपको प्रॉफिट कुछ नहीं है, यहाँ पे भी अकाउंट खुलेगा, यहाँ पे भी अकाउंट खुलेगा, इसका भी आपको हर साल के पैसे देना है, इसके भी हर साल के पैसे देना है। बस ये है कि आपको ट्रेडिंग करना है तो इससे कर लो, इन्वेस्टमेंट करना है तो इससे कर लो, लेकिन फिर ध्यान रखो जितना पैसा कमाओगे इनकम टैक्स में देना है, फिर वो उसकी पूरी आपको अकाउंटिंग भी करना है कि इससे कितना कमाया, इससे कितना कमाया, फिर उस पर भरना। तो मेरा सजेशन रहेगा एक ही खुलाओ, एक खुला के उसमें ही सारी चीज़ें करो। जितना उसको डाइवर्सिफाई करोगे तो उसमें कुछ प्रॉफिट थोड़ी है। जो रिलायंस का शेयर यहाँ पे मिल रहा है वही तो वहां पे भी मिल रहा है, बस वो अलग वेबसाइट हो गई, अलग ऐप हो गई, घूम फिर के गए तो सब एक्सचेंज में है। तो ये आपके ऊपर एक खुला सकते हो, उसमें कोई रूल नहीं है कि मल्टीपल खुलाऊंगा तो क्या हो जाएगा। और यहाँ पे एक डीआईएस बुक भी आती है, तो जो DMAT Account आपका है, आप इन लोगों को बोल के, ट्रेडिंग अकाउंट वालों को बोल के आप एक डीआईएस बुक मंगा सकते हो। चेकबुक की तरह रहेगी। कल को अगर आपको किसी को शेयर बेचना है आपके डायरेक्ट DMAT Account से, तो आप उसको साइन करके आप उसके सामने वाले का DMAT Account नंबर लिख दोगे और वो उनको सबमिट कर दोगे, तो अपने आप वो शेयर आपके DMAT Account से उठ के दूसरे के पास चले जाएंगे। तो ये ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म एक्सचेंज तक वो बात ही नहीं गई, वो वहां से बाईपास हो गया। कल मेरे पास मान लो रिलायंस के सौ शेयर है, मुझे मेरे किसी रिलेटिव को देना है, तो मैं उस डीआईएस बुक में उस रिलेटिव का DMAT Account लिखूंगा और इनको दे दूंगा, तो मेरे DMAT Account से उठ के वो शेयर उनके पास चले जाएंगे। तो हमने आपस में ही मतलब वो एक तरह से मैंने शेयर जो है वो बेच दिए, मैं इनके प्लेटफॉर्म एक्सचेंज तक आया ही नहीं। तो ये भी आप कर सकते हो। तो डीआईएस बुक लेने के लोग पैसे लेते हैं और हर एक डीआईएस के चेक लगाने का भी ये पैसा लेते हैं। तो एक बार सारे पैसे भी आप पूछ लें, समझ लें, और ऐसा मत समझे कि ये वीडियो देख लिए तो सब कुछ आ गया आपको, आपको बहुत मतलब महारथी हो गए।
ये समझो कि ये एक बेसिक वीडियो है, समझ आया नहीं आया वापस से एक बार पूरा वीडियो देख लो। अब एक एक चीज़ें उठा उठा के सर्च करो गूगल में, यूट्यूब पे बहुत सारे चैनल्स हैं जो डेडिकेटेड स्टॉक के ऊपर ही बात करती हैं, उनके वीडियोस भी आप देख सकते हो। इक्विटी डिलीवरी उठा के सर्च करो, इंट्राडे उठा के सर्च करो, एफ एन ओ उठा के सर्च करो, क्या होता है, कितना इनकम टैक्स लगता है, कहाँ पे क्या होता है, क्या नहीं होता है। तो अभी आपके लेवल की चीज़ें हैं, कितनी मेहनत करोगे, जितनी मेहनत करोगे, जितना दिमाग लगाओगे, उतना आपके पास नॉलेज आएगा, फिर उस नॉलेज को यूज करके आप पैसा कमा सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज आप इसको लाइक करिए, वीडियो अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक करिए। अगर अभी भी आपका कोई डाउट है Stock Market से रिलेटेड तो नीचे कमेंट करिए, और बाकी यूजर अगर किसी के क्वेश्चंस मिले तो रिप्लाई भी करिए। और अगर आपने अभी तक SidTalk को सब्सक्राइब नहीं करा तो जिंदगी में क्या करा। So I hope you like this video, thank you.